कितने पाकिस्तान कमलेश्वर एक भूली हुई दास्तान उसे याद आती है वो तो एक बंजर जमीन से आया था खामोश आकरशनों की दुनिया से जहां कहा कुछ भी नहीं जाता मन ही मन बस कुछ अर्मान करवटें लेते हैं अनबुजी इच्छाएं आती हैं और चली जाती हैं और कस्वाई सपने छटों पर फैले कपड़ों की तरह धूप उतरते ही बटोर लिये जाते हैं कुछ अनकहे दुन्दले से अक्स स्मरतियों में उलजे रह जाते हैं जो न घटते हैं न बढ़ते हैं पस पानी के दाग की तरह वजूद के लिबास पर नक्ष हो जाते हैं उसका पूरा कस्वा उसके कस्वे का अपना महला महले की कई खेड़कियां भी उसे मौन हसरत से देखती दिखाई दी थी कभी-कभी बरसात के दिनों में लोटते हुए पाउं के निशान दिखाई पड़ जाते थे ज्यादा बारिश हुई तो निशान पहले तो भरी आँख की तरह डबडबाते फिर देखते ही देखते मिट जाते वापस गए पैर फिर नजर नहीं आते कुछ आखें थी जो कहना तो बहुत कुछ चाहती थी पर उन्होंने कभी कुछ कहा नहीं कहीं कोई काजल लगी आँख उल्ची थी किसी खिड़की में हलकी सी कोई परचाई किसी में इशारा करती कोई उंगली कहीं शर्मा के लोटते हुए अधूरे अर्मान और कहीं किसी मजबूरी की कोई दास्तान अजीब दिन थे नीम के ज़रते हुए फूलों के दिन कनेर में आती पेली कलियों के दिन न बीतने वाली दो पहरियों के दिन और फिर एक के बाद एक लगातार बीतते हुए दिशाहीन दिन उन दिनों भविश्य कहीं था ही नहीं एक व्यर्थ वर्तमान साथ था जो बस चलता जाता था ये आजादी से ठीक पहले का दौर था रेल गाडियों में आरक्षन की सुविधा और सिस्टम नहीं था अब उसे याद नहीं विधा शायद साइन्स में थी पर छुट्टियां साथ साथ होती थी इसलिए वो इलाबाद स्टेशन पर मिल ही जाते थे विधा फतैकड की थी तीज, त्योहार और फिर गर्मी की छुटियां अपने अपने घर जाने के लिए एकाद बार तो उससे ऐसे ही मुलाकात हुई फिर जब भी कोई छुट्टी आती तो स्टेशन पर दोनों एक दूसरे का इंतजार करने लगे नमालूम ये कैसा लगाव था कि प्लेटफॉर्म पर एक तब तक रुका रहता जब तक की दूसरा आ नहीं जाता अनकहे तरीके से ये तैब हो गया था कि छुट्टी होने वाले दिन की सुभ़ पहले पैसेंजर गाड़ी से ही सफर किया जाएगा उन दिनों भी कुछ तेज एकस्प्रेस गाड़ियां चलती थी पर उन्हें पैसेंजर ही पसंद थी वो धीरे धीरे चलती और हर स्टेशन पर रुकती थी उन दोनों को साथ साथ सफर करते छोटे छोटे स्टेशनों के नाम रट गए थे स्टेशनों के नाम वो साथ साथ पढ़ते और किस स्टेशन पर कितनी जलक शमता वाली टंकी विशाल को कुर मुत्ते की तरह खड़ी है ये भी उन्हें याद हो गया था इंजन किस स्टेशन पर पानी लेगा ये उन्हें पता था कुछ ऐसा भी था जो दोनों को एक साथ साथ व्यापता था उनके मन की अनकही इच्छाओं के पल एक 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 साथ चुड़ जाते अब यही जैसे भरवारी स्टेशन के समों से अभी विदा कहने को ही होती कि वो बोल पड़ता खटी चटनी या फिर फतैपुर की दही की पकोडियों पर मीथी चटनी कभी कभी वो भागते पेडों में से किसी एक को सहसा एक साथ देखते फिर कुछ स्टेशनों का साथ और चाहते तो दोनों नहीं थे पर कानपुर आ ही जाता विधा वहीं उतर कर फतैगड़ वाली गाड़ी बदलती थी कानपुर से उसे चोटी लाइन पकड़नी होती थी जिसका प्लेटफॉर्म आखिरी था बीच में बड़ी लाइन के कई प्लेटफॉर्म थे उन दिनों टाटा और बायबाय नहीं होता था फ्लाइंग किस तो था ही नहीं खामोशी की गहराई ही शायद लगाओ का पैमाना थी विधा चुक्चाप उतर दी वो उसका जोला या टिन का छोटा बकसा या किताबों का बस्ता उठा कर थमा देने में मदद करता उन दिनों लेट होने पर गाड़ियां भी एक दूसरे का इंतिसार कर लेती थी विधा अच्छा कहकर पुल पर चड़कर अपनी गाड़ी वाले प्लेटफॉर्म पर चली जाती वो उसे छोड़ने या विधा देने नहीं जा पाता था क्योंकि तब तक उसकी में लाइन की गाड़ी छूट सकती थी कानपुर से उसका सफर शिकोहाबाद जंक्शन तक चारी रहता था जहां से वो ब्रांच लाइन की गाड़ी पकड़कर अपने मेंपुरी पहुचता था मा के पास शिकोहाबाद से मेनपुरी तक के तीन स्टेशनों के नाम तो उसे याद थे पर कहां किस स्टेशन पर पानी की टंकी थी और छोटे से सफर में कौन से पेड साथ दोड़ते थे वो उसे याद नहीं था विधा भी सफर में साथ होती तो शायद उसे वो पेड याद रहती छोटियों से लोटने का दिन और इलाहबाद तक जाने वाली पैसंजर गाड़ी भी अनकहे तरीके से तै हो गई थी वो लोटते समय कानपुर तक में लाइन की गाड़ी से आता था लेकिन कानपुर से पैसंजर ही पकड़ता था छोटी लाइन से आकर विधा उसे प्रतीक्षा करती मिलती मिलना, प्रतीक्षा और साथ साथ सपर करना ये दो साल तक चड़ता रहा फिर ये वर्ष भी आ गया गर्मी की लंबी छुटियां हुई वही इलाबाद स्टेशन वही पैसंजर गाड़ी लेकिन इस बार स्टेशनों का नजारा कुछ पतला हुआ था गाड़ी में चड़ने वाले मुसाफिर ओसत से ज्यादा खामोश थे साइद सरावा स्टेशन पर सब स्टेशनों से ज्यादा भीड मिली सफर में ज्यादा तर मर्द ही मिलते थे पर इस बार उनके साथ औरतें और बच्चे भी थे टीन के बकसों, बोरों, गठरियों, पोटलियों वाला सामान भी जरूरत से ज्यादा था गाड़ी छूटी तो प्लेट फॉर्म पर रुक कर कोई खुदा हाफिस कहकर विदा करने वाला नहीं था मुसाफिरों में चलती आपसी बाचीत के दौरान ये पता चला कि वो किसान, खांदान, पहले अलीगर जा रहे थे वहां से पाकिस्तान चले जाएंगे आखिर कानपुर स्टेशन का याड गुजरने लगा गाड़ी की रफतार धीमी पढ़ने लगी विधा को तो यहीं उतरना था प्लेटफॉर्म आया, विधा उतरी हमेशा की ही तरह उतर कर उसने विधा को सामान थमाया तब विधा ने सिर्फ इतना ही कहा शायद आगे की पढ़ाई के लिए मैं अगले वर्ष न आ सकूँ क्यों? घर वाले यही चाहते हैं यह सहज एक सूचना थी जिससे दोनों ने ही कुछ असहज महसूस किया उनके बीच अलिखित और अव्यक्त भावनाओं का रिष्टा तो शायद बहुत गहरा था परन्तु कहीं कुछ ऐसा नहीं था जो उन्हें कोई उत्तर मांगने के लिए विवश करे आखिर छोटी लाइन की अपनी गाड़ी पकड़ने के लिए वो पुल चड़ने लगी विध्या की गाड़ी छूटने का समय हो रहा था उसकी खुद की गाड़ी भी छूटने को थी और बस तब इस दास्तान में इतना ही हुआ के पुल पर पहुँचकर अपने प्लेटफॉर्म तक मुड़ने से पहले विध्या ने अपना रुमाल उपर से गिराया था उसकी गाड़ी उसी समय आखिरी सीटी दे कर खिसकने लगी उसका डिबबा भी काफी आगे था उसने रुमाल को गिरते हुए देखा था उसके लिए वो अटका भी था पर प्लेटफॉर्म छोड़ती गाड़ी को वो छोड़ नहीं पाया सफर तो सफर था और फिर डिबबे में उसका जोला लावरिस पड़ा था जिसमें उसकी किताबें, कौपियां और कल में थी विध्या का रुमाल तो वो नहीं उठा पाया पर अपने सफर को भी वो तोड़ नहीं पाया चलती गाड़ी में वो चड़ा और अपनी जगा आकर बैठ गया आगे का सफर जारी था उसका भी और उन मुसाफिरों का भी जो अलिगड होते हुए पाकिस्तान जा रहे थे विध्या का भी जो गाड़ी बदलकर फत्यगड की ओर चली जा रही होगी बैठे बैठे वो यही सोचता रहा कि अगले साल अप विध्या नहीं आएगी इसका सीधा मतलब यही था कि उसके घरवालों ने कहीं उसका रिष्टा तैय कर दिया होगा और इन्ही गर्मियों में उसकी शादी हो जाएगी शिकोहा बाद जंक्शन आया तो वो उतर पड़ा उसे मेनपुरी वाली गाड़ी पकरनी थी पाकिस्तान जाने वाले मसाफिरों का सफर अलीगड़ की तरफ जारी था उन गर्मियों के बाद विध्या उससे नहीं मिली पता नहीं वो कहां किस सफर पर निकल गई बस इतना जरूर हुआ कि जिन्दगी के इस लंबे सफर में जब भी वो कानपूर स्टेशन से गुजरा तो वो रुमाल उसे हमेशा गिरता हुआ दिखाई देता रहा दिखाई ही नहीं देता रहा बलकि वो रुमाल सचमुच गिरता रहा वो रुमाल आज भी गिरता है फिर कई बरसों के बाद जब वो कई नौकरियां और कई शहरों को छोड़ता हुआ शहर बंबई में टिक कर काम करने लगा तो उसे एक अजीब सा रहसे भरा खत मिला उसका लिफाफा खुद अपने सफर की कहानी बता रहा था वो उसके पिछले कई पतों से री डायरेक्ट होकर उस तक पहुँचा था उसने कई बार कटे हुए पतों को देखा था सिर्फ उसका नाम जियोंकातियों था महरबान हाथों ने अलग-अलग लिखावट में उसका नया पता दर्ज किया था तब उसे लगा कि खत अगर मन से भेजा जाए तो कई जन्मों के बाद भी पहुचने वाले तक पहुच ही जाता है पांच पतों से लोटे हुए लिफाफे को उसने बहुत एहतियात से खुला मजमून पढ़ा तो रहस से बहुत गहरा गया था लिखा था अदीब आलिया किसी को दे के दिल कोई नवा संजे फुगां क्यों हो नहो जब दिल ही सीने में तो फिर मूमें जुबां क्यों हो किया गम खारने रुस्वा लगे आगिस मुहबत को नलाए ताप जो गम की वो मेरा रासदां क्यों हो वफा कैसी कहा का इश्क जब सर फोड़ ना ठहरा तो फिर ए संगे दिल तेरा ही संगे आसतां क्यों हो खुदा हाफिज खत में कोई नाम नहीं था पता नहीं था उसे खत के संबोधन ने भी चौकाया था एका एक उसका ध्यान विध्या की ओर गया मजमून में बात की जो अनुगूंज थी वो उसकी ही हो सकती थी और फिर अधीबे आलिया वाला संबोधन शायद वो उसकी जिंदगी की खोज खबर लेती रही हो अंदाज से उसने पहला पता लिखा हो कि शायद खत पहुँच जाए और फिर तो पते महरबानों ने बदले थे लेकिन सबसे ज्यादा हैरत में डालने वाली बात तो ये थी कि विध्या तो साइंस की विध्यारती थी हिंदी तो उसे फिर भी आती थी लेकिन उर्दू का तो एक हर्फ भी नहीं आता था और फिर अंत में ये खुदाहाफिज नहीं नहीं ये विध्या तो हो ही नहीं सकती थी, ये और कोई भी हो, विध्या नहीं हो सकती थी और तब, तब ये दास्तान और ज्यादा रहस्यमाई बन गई, आश्चरजनक और अजीबो गरीब हुआ ये था कि, हुआ ये था नहीं सर, पहले ये सुनिये कि हुआ क्या है उसने चौंक कर आवास की तरफ देखा उसका एक में तीन सहायक, स्टेनो और अर्दली महमूद उसके सामने खड़ा था उसके हाथ में टेली प्रिंटर से आई खबरों के कुछ खुरदरी कागजों के टुकड़े थे क्या हुआ है? उसने पूछा महमूद ने खबरें उसके सामने रग दी खबरों पर नज़र डालते ही उसने शीशे की दीवार से बाहर देखा हॉल में लंबे डेस्क के इर्द गिर्द शाम की शिफ्ट के सारे पत्रकार तेज तर्रार बातों में उलचे थे और दोनों समाचार संपादक तेजी से उसके केबिन की ओर चले आ रहे थे पहला सिटी एडिशन मशीन पर जाने वाला था बेस्मेंट में मशीनों के चलने की हलकी थर्थराहाट वो महसूस कर रहा था तब तक दोनों न्यूज एडिटर उसके केबिन में आ गए सर इस वक्त तो आपके फ्रंट पेज एडिटोरियल की जरूरत है अभी आप डिक्टेट कर दे सर तो पहले एडिशन में चला जाएगा जरूरी भी है ठीक है कम्पिटर रूम में बोल दो तैयार रहें और एक प्याला कॉफी ले आओ उसने कहा तो महमूद हुक्म बजाने चला गया उसने बजर दे कर उसे वापिस गुलाया फिर उसने जल्दी जल्दी अपने डिस्पैचिस पढ़े वही फिर हुआ था सन 1948, 1965 और 1972 की तरह कारगिल के इलाके में घुसपैथियों के नाम पर फिर पाकिस्तानी फौजियों ने अगोशित आकरमन कर दिया है लद्दाख में कारगिल, बटालिक, द्रास, मशको, तुर्तक, जोजीला, काकसर, चिल्डियाल, घोग, होतापाल, क्षेतर की नियंतरन रेखाओं को तोड़ कर पाकिस्तानी फौजियों ने कई कई मील अंदर तक अपने अड़े और बंकर बना लिये हैं वैसे पाकिस्तान के फौजी अफसरों का कहना है कि वे घुस पैठी हे इसलामी मुझाहध दीन के हैं लेकिन असलियत यही है कि मुझाहध दीनों के भेश में वो पाकिस्तादी फौजी हैं इतना ही नहीं सर, समाचार संपादक ने कहा पाकिस्तानियों ने सन 1972 के संधी पत्र का उलंगन भी किया है इसी साल मित्रता, भाई चारे और व्यापार के लिए की गई लाहोर घोशना की पीठ में छुरा भोग दिया है फोजों का मूवमेंट तो प्रधान मंत्री की लाहोर यात्रा से बहुत पहले शुरू हो चुका है लेकिन दुश्मन उची पहाडियों पर काबिस हो चुका है इसलिए अपनी जान माल का बहुत नुकसान हुआ है तुम ऐसा करो, नजम सेथी को फोन मिलाओ नजम सेथी? हाँ हाँ नजम सेथी एडिटर फ्राइडे टाइम्स लाहोर पाकिस्तान मू क्या देख रहे हो? क्या तुम्हें इतना भी नहीं पता कि लाहोर पाकिस्तान में है? जी वो तो है सर लेकिन नजम सेथी इसमें क्या करेंगे? अरे वो पाकिस्तान के प्रधान मंत्री नवाश शरीफ से पूछेंगे कि ये क्या हो रहा है और ये क्यों हो रहा है सर पाकिस्तानी प्रधान मंत्री और उनके विदेश मंत्री ने कहा है कि हमारी फौज का घुसपैटियों से कोई लेना देना नहीं इसमस्या भारत की है ठीक है अगर यह मान भी लिया जाए तो भी वे आए तो पाकिस्तान की धर्ती से हैं यही तो सर अगर पाकिस्तान लाहोर घोशना पत्र में दी गई दोस्ती की शर्त से सहमत है तब तो उसका फर्ज बनता है कि वो घुसपैठियों को अपने इलाके में से गुजर कर भारत की सीमाओं में पहुचने से रोके सर अगर यह हमला युद्ध में बदल गया तो बड़ा नुकसान होगा दोनों मुलकों में नुकसान सिर्फ अवाम का होगा इसलिए तो मैं फॉरन नजम सेथी साहब से बात करना चाहता हूँ क्योंकि पाकिस्तान में उन जैसे दानिशमंद और आवाम परस्त पत्रकारों की आवाजे ही इस खून खराबे को रोकने का माहौल बना सकती है तब तक दूसरा न्यूज एडिटर कारगिल में मारे गए सैनिकों की लिस्ट ले आया सर ये हैं हमारे अब तक के शहीद सिपाहियों और वायू सैनिकों की लिस्ट जिन्होंने आज की तारीख तक अपनी कुर्बानी दी है नागालेंड की सिपाही से लेकर कोटा, राजस्थान, बिहार, करनाटक, कन्या कुमारी, महराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आंदर प्रदेश, पंजाब, हरियाना के जामबास, सिपाहियों और हवाबास, शहीदों के नाम इसमें दर्ज हैं अर्दली, उसने आवाज लगाई, ये सर, महमूद ने हाजरी दी, डिक्टेशन लो, लिखो, प्रिया प्रदान मंत्री और रक्षा मंत्री जी, आप दोनों के नाम हम ये खुला खत बहुत भारी दिल और अफसोस के साथ लिख रहे हैं, हमने पिछले सबता, अपने पाठक हुई है, भाजपा और उसकी मित्र पार्टियां अपने निजी कारेकरमों में व्यस्त हैं, काम चलाओ प्रदान मंत्री अटल बिहारी बाचपई, जंगजीत गुलजार के कैसित मरासिम का लोकारपन कर रहे हैं, अखबार वर्ड कप की खबरों से भरे हैं, और जो सूचना देश को ततकाल मिलनी चाहिए, उसके सूत्रों को संभालने वाले सूचना प्रसारन मंत्री प्रमोद महाजन प्रसार भारती को समाप्त करने की मुहीम में मश्गूल हैं, विदेश मंत्री जस्वंत सिंग कारगिल सीमा पर चल रही विदेशी गोली बारी से बेखबर मध्य एशिया के देशों से मैत्री संबंद बनाने में व्यस्त हैं, और हमारे रक्षा मंत्री जॉर्ज फर्नांडिस युगसलाविया पर हो रहे नेटो अमरीकी हमलों पर अंतरराश्ट्रिय सम्मेलन कर रहे हैं, कोई भी पार्टी, नेता या राजनेता, देश की उत्तरी सीमा पर चल रहे, इस विस्फोटक युद्ध पर न तो चिंता व्यक्त कर रहा है, न कोई भयान दे रहा है, जबकि उत्तरी सीमान्त पर कारगिल द्रास के इलाके में पाकिस्तानी तोपें पिछले पखवाडे से अपने बारूदी भयान लगा तार दर्ज कर रही है, गुस्प चहरा स्टार न्यूज में पहली बार दिखाई दिया, और बातों के अलावा उसके बयान में भी यही निहित था कि कारगिल द्रास बटालिक शेत्र में आतंकी घुसपेठियों की मौजूदगी को लेकर सरकार का खूफिया सूचना तंत्र निश्क्रिय था, इतना ही नहीं मिश्र जी ने सेना की सूचना तंत्र को भी इशारतन दोशी ठहरा दिया और इसके बाद फिर देश को विश्वास में लेने के लिए ओफेंसिव ऑपरेशन्स के निदेशक एयर कमाडोर, सुभाश भोजवानी और आर्मी ऑपरेशन्स के उप महा निदेशक प्रिगेडिय के लिए कारगिल क्षेत्र में हवाई हमला किया गया, साथी भारत ने ये चेतावनी दी कि इस कारेवाई में यदि पाकिस्तान ने हस्क्षेव किया तो भारतीय सेना उचित उत्तर देगी, दोनों सेनिक अधिकारियों ने ये भी बताया कि हवाई अभियान के परिणाम घुसपैठियों को चारों तरफ से घेर लिया गया है, पाकिस्तान से किसी भी तरह हासिल होने वाली राशन, गोला, बारूद, खायलों के लिए दवाएं आदी, इनकी आपूर्ती रोग दी गई है, भागने के उनके तमाम रास्ते भी बंद कर दिये गए हैं, ये सब जान देश देने के लिए दूर दर्शन पर मौजूद थे, लेकिन जब उत्तरी सीमान्त पर स्कौर्डन लीडर अजय कुमार आहूजा मारा गया, फ्लाइट लेफटिनन नचिकेता अपनी जान को खत्रे में डालकर क्षतिक्रस्त जहास से खूदा, तब कारगिल क्षेत्र में ह वायू सेना का हेलिकॉप्टर शतिग्रस्त हुआ और चालक दल की चार सदस से मारे गए, साथ ही सरकारी आकणों की विश्वसनियता संदिक्द होने के बावजूद, ये बताया गया कि हमारी सेना के 29 जवान मारे गए हैं, 128 घायल हैं और 12 लापता हैं, तब इस देश को वि जोर्ज फर्नांडिस तो उल जलूल बयान देने के विशिशंगे बन चुके हैं, पोखरन परमानू इस फोटों को ओचित ठहराते हुए, उन्होंने चीन को दुश्मन नंबर एक घोशित करने में देरी नहीं की थी, और अपनी गुप्तचर सूचनाओं का हवाला देते कि चीन ने भारत के विरुद्ध तिब्बत में परमानू मिसाईलें तैनात कर रखी हैं, लेकिन इस बार उनकी गुप्तचर एजिंसी उन्हें कारगिल क्षेतर में घुस कर जम जाने वाले पाकिस्तान समर्थित गुसपैठियों की जानकारी नहीं दे सकी, जो तब से वहा चर संगठन आई-एस-आई का हाथ नहीं है, ये घुसपैठ पाकिस्तानी सेना की कर्दूत है, भारत के रक्षा मंतरी को ये मालूम होना चाहिए कि ये एक हास्यादपत बयान है, बलकि लगता तो ये है कि मानन ये रक्षा मंतरी की आउसत चेतना और समझ कुंध हो चुकी आज जबकि दोनों देश परमानू शक्ती से संपन्य है, तो क्या हमारे बीमार, दमाग, रक्षा मंत्री हमें ये संकेट दे रहे हैं, कि आज ये धी भारत पाक युद्ध हो जाता है जिसके की खिलाफ दोनों देशों की जनता है, तो उसका फैसला पाकिस्तान की सरकार के हाथों में नहीं, बलकि पाकिस्तानी फौज के हाथों में होगा। या अल्ला ही बचा सकता है रक्षा मंत्री के इस बयान से पाकिस्तान के अमन पसंद लोग तंत्रवादी तत्वों की बेचारगी उध्गाटित होती है और भारत के लोग तंत्रवादी तत्वों को ये बयान दिखभ्रमित करता है दोनों तरह से दोनों देशों के लोग तंत द्वारा ही किया जा सकता है क्योंकि पाकिस्तान की मौझूदा सरकार का कोई अंकुष अपनी सेना पर नहीं है। जान दाव पर लगाकर देश की रक्षा के लिए कटिबद्ध हैं, उन्हें आपकी लापरवाही की कीमत अपनी कुर्बानियों से न चुकानी पड़े। और फिर रक्षा मंत्री तो इस अंदाज में कारगिल का दौरा करने चले गए, जैसे कि वो सेनने संचालन के विशिशग्य हैं, उन्हें वापस बुलाईए और आप दोनों कोटा जाकर शहीद अजय आहूजा के शोप संतप्त परिवार को संतवना दीजिए। वैसे किसी संदिक दिया अपराधी चरित्र के नेता राजनेता के यहां कोई मौत हो जाती है, तो वहां समवेदना प्रकट करने के लिए आपकी बिरादरी के लोग पहुँची जाते हैं। यहां तो जाबास सिपाही देश के लिए शहीद हुआ है। फ्लाइट लेफ्टिनेंट नचिकेता की बहने, माता, पिता और घरवाले पिछली तमाम रातों से सो नहीं पाये हैं। नचिकेता को पाकिस्तान से वापस लाकर उसे उसकी घरवालों के हवाले कीजिए और अपनी राजनीतिक लापरवाही की इस बड़ी गलती के लिए उसके परिवार से माफी मांगिए। बारा लापता जवानों का पता लगाईए और आज सुभा तक जो 29 जवान शहीद हुए हैं उनके लिए इस देश से शमा याचना कीजिए। उमीद है आप अभी तक पूरी तरह समवेदना शुन्य नहीं हुए हैं। सत्ता प्रेम के चलते लापरवाही बरतने का जो जगन्य अपराद आपसे हुआ है उसके लिए आप इतना तो कर ही सकते हैं। देश के शोक ग्रस्त समय में शामिल एक अधीब और पत्रकार। खत भेजने के बाद अधीब बहुत परिशान था। वो सोच रहा था कि उसके उदगार और विचार कहीं देश की रक्षा-सुरक्षा के नाम पर दूसरों के लिए मौत तो नहीं पैदा करते। क्या एक के जीवित रहने के लिए दूसरे की मौत जरूरी है। मौत? सारे युद्ध महा युद्ध यही तो बताते हैं कि मौत के योगफल के आधार पर ही हार जीत तै होती है। तुम कितनी मौतें दे सकते हो? वो कितनी मौत उठा सकता है? जब तक दूसरा जीवित रहता है पहला नहीं जीतता। मौत ही जय पराजय को तै करती है। सभी युद्धों महा युद्धों में यही तो हार जीत है। फिर चाहे वो कुरुक्षेत्र में आरियों का महा भारत संग्राम रहा हो या आरियाना के डेरियस और यूनानी मिल्डियोडिस का मेराथन के मैदान में हुआ युद्ध। अभी अदीव ये सब सोच ही रहा था कि धर्ती से प्रलेयंकारी जंजावत उठने लगी। काली आंधियां चलने लगी और सारा आकाश अंधेरे में डूबने लगा। नमालूम ऐसे में सूरे जैसा शाश्वत प्रकाश भी क्यों मलीन पड़ जाता है। खुजूर में पिछली सदियों में चला गया था। परो कि ये काली आंधियां क्यों चल रही है और ये वन्य पश्यू व्याकुल होकर क्यों भाग रहे हैं। ये हाहाकार क्यों हो रहा है। शायद इसकी वज़ा शंबूग की हत्या होगी। शंबूग। हाँ हुजूर मैं खुद अपने पूरवज राजा रामचंद्र को देख कर आया हूँ। जब जब इस धर्ती पर धर्म की हानी होती है तब तब ये काली आंधियां चलती है। मैंने अपनी आखों से देखा है। सुभा का समय था हुजूर अयोध्या का राज प्रसाद वेद मंत्रों की पवित्र ध्वनी से गूंज रहा था। अयोध्या के राजा राम चंद्र अश्वमेग यग्य की घोशना के बाद राज प्रसाद से अभी बाहर आई ही थे कि यग्य की घोशना से पहले उन्होंने एक ब्राम्मन का जोधन करंदन सुना। विहत प्रब्र है गए हमारे राम राज्य में ये करुण विलाब कैसा और क्यों। एक अमात्य ने आगे बढ़कर करंदन करते ब्राम्मन को उनके सामने कर दिया। महराजा धिराज ये ब्राम्मन ही विलाब का कारण बता सकता है। वो ब्राम्मन अपने पुत्र के म्रत शरीर को छाती से लगाए राजा रामचंदर को धिकारने लगा। चाहिए कारण मैं बताता हूं तभी नारत जी ने हमेशा की तरह हाजिर होकर राजा रामचंद्र को बताया कि महाराजा धिराज राम धर्म शास्त्रों के अध्याइन तप साथना से मोक्ष को प्राप्त करने का अधिकार केवल ब्रहमन, क्षत्रिय और वैश्यवर्णों का है लेकिन भगवान आपके राम राज्य में एक महापात की घटना घटी उसका कारण है शूद्र वन्शी शंबूक जो अपने दास धर्म को त्याग कर मोक्ष के लिए साधना कर रहा है इस महापाप के कारण ही ब्रहमन पुत्र की म्रत्य हुई है महाराज नारत जी ने सूचन अधी बस फिर क्या था अधी बयालिया राजा राम चंद्रजी ने क्षत्रिय धर्म का पालन किया और ब्राम्मन धर्म की रक्षा के लिए शूद्र शंबूक जैसे रिशी और तपस्वी की गर्दन काटकर धड़ से अलग कर दी ये जंजावत और काली आंधिया राम राज ऐसी क्या बात थी? हुजूर हर दौर अपने कुकर्मों पर पच्छताता है यही कुछ वहाँ हो रहा था ताकि अगली सदियां खुद को पाप से बचा सकें हां महमूद शायक पच्छताने की ताकत रखने वाली संस्कृतियां ही जीवित रहती हैं और वे जीवित संस्कृतियां ही सब्यताओं के रूप में स्थापित हो पाती हैं कर्म और कुकर्म के मान दंड स्थापित कर लेना मामूली बात नहीं अधीब ने दार्शनिक अंद प्रद्ृकिद्ट हाएग्यू ओंडmp natasaben हो गै उन्होंने रिशी गौटम का भेश दारन खिया चौकसी के लिए उसने चंद्रमा को साथ लिए और उसने आश्रम के द्वार पर चंद्रमा को न्युक्त किया और रिशी पत्नी अहिल्या के साथ तब इंद्र ने संभोग किया अदीब ने कुछ पल सोचा और फिर वो आक्रोश से भर गया कहा है वो बलातकारी इंदर उसे मेरे सामने हाजर करो अदीब चीखा हुजूर आप कोई अदालत तो नहीं है कि आप इंदर पर बलातकार का मुकदमा चला सके मत भूलो महमूद किसी भी दोर के अत्याचारों अनाचारों के खिलाफ खड़ा होने वाला कोई न कोई अदीब हमेशा एक नैतिक अदालत बनकर मौजूद रहता है लेकिन हुजूर रिशी गौतम तीनों को सजा सुना चुके हैं इंद्र को उन्होंने श्राप दिया है कि ओ दुराचारी इंद्र तेरा पराभव होगा जिस आसकती के कारण तुने मेरी पतनी अहिल्या के साथ दुराचार किया है ऐसे सहस्त्रों पाप तेरे शरीर में प्रकट होंगे और तुझे जीवन भर लज्जित करते रहेंगे और चंद्रमा को क्या सजा मिली? रिशी गौतम ने उसे शाप दिया कि तेरे शरीर पर म्रगचर्म के दाग हमेशा बने रहेंगे तुझे एक शैरोग लगेगा महीने में केवल एक दिन तुझे पोर्णता मिलेगी बाकी दिनों में तु रुग्ण रूप में घटता बढ़ता और मलान बना रहेगा फिर रिशी गौतम ने अपनी पतनी अहिल्या को देखा और शाप दिया लेकिन अहिल्या को क्यों अधीब ने टोका वो इसलिए हुजूर के विलासी आरेों ने औरत को हमेशा पुरुष की संपत्ति माना है अपनी पतनी अहिल्या को देखते ही वो फड़क उठे तु कैसी पती व्रत्ता पतनी है तुझे किसी के कपट का पता नहीं चला तु पर पुरुषर अपने पती का भेद नहीं जान पाई रूप गर्विता, रदय हीना, जा पत्थर की शिला बन जा अहिल्या ने निर्दोश होने की बात कहकर कई कई बार्क शमा मांगी तब रिशी गौतम ने कृपा करके इतना ही कहा कि ठीक है, एक कल्प के बाद त्रेता युग में जब विश्न रूपी राम का अवतार होगा और उनके चरण तेरी शिला पर पड़ेंगे, तब ही तेरा उध्धार होगा ये तो न्याय नहीं है, इन भ्रामणों ने अपने श्रमजीवियों को शूद्र तो बनाया ही, इन्होंने इस्त्री को भी दंड देकर शूद्रा की श्रेणी में डाल दिया इसलिए तो मैं कहता हूँ, हुजूर की जब-जब अन्याय, अत्याचार और अनाचार होता है, तब-तब मनुश्य की चेतना और आत्मा को ये प्रल्यंकारी जंजावत झखोरते हैं और काली आंधियां चलती हैं लेकिन आज तो हो दौर नहीं, फिर भी ये प्रल्यंकारी जंजावत, ये काली आंधियां, अरण्यों में विक्षिप्त से भागते वन्यजीव, ये कोहराम, शोर, हुजूर, ये महाविनाशी, महाभारत के संग्राम का शोर है हस्तिनापूर से कौरव सेनाएं कुरुक्षेत्र के युद्ध भूमी की तरफ प्रस्थान कर चुकी है यमुना को पार करके उत्तर पश्चे में कौरवों की 11 अक्षोहिनी सेनाएं अपना व्यू रच रही है और उधर दक्षिन पूर्व से मत्सिप्रदेश, अलवर, विराट और जिंद के क्षेत्रों से आगे बढ़कर पांडवों की साथ अक्षोहिनी सेनाएं शिविर बद्ध हो चुकी है महमूद, मुझे इस विनाशकारी महासंग्राम का पूरा विवरन चाहिए ठीक 18 दिन बाद महमूद लोटा, उसने रिपोर्ट पेश की हुजूर कौरव हार गए हैं, उनमें से कोई जीवित नहीं बचा कौरवों के प्रथम सेनापती भीश्म पितामा थे, पहले दिन कौरवों की विजय हुई पांडवों का शक्तिशाली योद्धा विराट पुत्र उत्तम कुमार मारा गया का हिसाब रखते हैं, यमराज से तो मैं नहीं मिलना चाहता, पर महाराज चित्रगुप्त से कहो कि वो अपना रजिस्टर लेकर फोरण हाजिर हो, चित्रगुप्त जी को आने में गोडन योग बता सकते थे, महाभारत युद्ध में मरने वालों की संख्या कितनी थी, अधीब ने पूछा, असंख्या, और उन में से पांच पांडवों और श्रीकृष्ण के अलावा कोई जीवित नहीं बचा, चित्रगुप्त बोले, उन मरतकों की संख्या इतनी अधिक है, कि उसे उच्चारित करने में बहुत समय नश्ट होगा, बस इतना जान लीजिए कि दोनों और से कुल 18 अक्षोहिनी सेनाएं यु और इनका गुणा 18 से कर दीजिए, तो चित्रगुप्त ने अपने यंत्र की तरफ देखा, रहने दीजिए, रहने दीजिए, अधिब बोला, इतने अधिक मरतकों की संख्या की बात सोच कर ही मेरे होश उड़े जा रहे हैं, मुझे चक्कर आ रहे हैं, कहते हुए अधिब म दोहराम मचने लगा, तभी एक क्रशकाय व्रद अधिब के सामने आकर खड़ा हो गया, अधिब ने आसु भरी आखें उठा कर उसे देखा, प्रान रहित क्रशकाय व्रद ने उसे देखा, आप, आप कौन हैं, अधिब ने पूछा, मैं, मैं तुम्हारी ही तरह एक आम मैं हर अभाव ग्रस्त, शोशन ग्रस्त, यातना ग्रस्त और मृत्यू ग्रस्त मनुष्य के आंसु एकत्रत करता हूं, तो आप मुझसे क्या चाहते हैं, तुम्हारे आंसु व्रद बोला, मेरे आंसु, हाँ, मनुष्य के आंसुओं से पवित्र कुछ भी इस दुनिया में अधीब, मैं उन्हीं पवित्र आसुओं को अपनी अंजुरी में भर कर ले जाता हूं, मैं उन आसुओं का अध्यान करता हूं, उनके संताप, दुख, यातना, पीडा के ताप को पहचान करता हूं, आप तो बड़ा आश्चरेजनक प्रयोग कर रही हैं बाबा, इनसे को जमा करता जाता हूं, कहां? अश्रो सागर में, अधीब कुछ चौका, सदियों से मैं यही कर रहा हूं और देख रहा हूं, सदियों मनुष्य प्रकृती का शोशन करता रहा, प्रकृती बांज हो गई तो मनुष्य ही मनुष्य का शोशन करने लगा, इसलिए अब की बार आ गई है, क्योंकि मनुष्य ने मनुष्य के खिलाफ अब यंत्र का अविश्कार कर लिया है, अधीब ने उसे अश्चर से देखा, देखो अधीब, प्रमांड की अमूर्थ पराशक्ती ने अशक्त हो गई शरीर से आत्मा की स्वाभाविक मुक्ती के लिए मृत्य का एक सामान्य विधान बनाया था, लेकिन जब से मनुष्य ने मृत्यू का अविश्कार किया है, तब से युद्धों में अप्राक्रतिक मृत्यूएं होने लगी है, नरसंगहार होने लगे हैं, मैं कुछ कर नहीं पाता, बेबस हूँ, इसलिए अधीब, मैं हर अप्राक् उसके बाद जेलम, केने, सोमनाथ, तराइन, क्रेसी, पानीपच जैसे सेंकडों संग्रामों में मैं ही मरता आया हूँ, मैं करोणों, पद्मों और नील की संख्याओं में बार बार और हर बार मरता रहा हूँ, क्योंकि मनुष्य हंता, मनुष्य ने एक आप्राक्रतिक मौत का अन्वेशन कर लिया है तो इस गैर जरूरी मौत का प्रतिकार कैसे होगा बाबा हमें मृत्यों के बदले जीवन को तलाश ना होगा अधीब और इसी तलाश के लिए मुझे तुम्हारे आंसों की जरूरत है आंसों ही जीवन को जीवित रख सकते हैं कहते हुए उस क्रश का प्राय व्रद्ध ने अधीब की आंखों के आंसों निचोल लिए और बोला मैं इन आसों का अध्यान करूंगा निशकर्ष निकालूंगा और उन्हें अपने पास रख लूंगा जानता हूं मेरी बात कोई नहीं सुनेगा बस कोई रोएगा तो उसके आंसों लेने चला जा तब तो इस बेसूद और गयर जरूरी मौत से निजात पाने के लिए जिंदगी की सार्थक तलाश में किसी को निकलना ही पड़ेगा। समराट गिलगमेश की ये आवाज धीर गंभीर ब्रह्मान में गूंजने लगी। मैं पीडा से लड़ूँगा, यातना सहूँगा, कुछ भी हो मैं मृत्यू को पराजित करूँगा, मैं मृत्यू की मुक्ति की आवश धी खोज कर लाओंगा। समराट गिलगमेश की घोशना सुनकर प्रत्येक सभ्यता के देवताओं की दुनिया में कोलाहल मच गया। सुमेरी सभ्यता का परम विलासी देवता यवनिक चीखने लगा। सुनी आप सबने समराट गिलगमेश की घोशना, वो मृत्यू से मुक्ति की आवश धी खोजना चाहता है। गलती हमारी है। सुमेरी सभ्यता के दूसरे देवता वपुन ने उची आवाज में कहा। जब पराशक्ति ने जीव को जन्म देकर जीवन की लालसा, सुख का अबाद अधिकार और विवेक की शक्ति दी थी, तब हमने इसका विरोध नहीं किया। ये मौलिक गलती हम सब ने की थी। तो प अनुष्य की श्रष्टी में सब कुछ अवैद है। यदि वो म्रत्यू को जीत कर हमारी श्रष्टी में आबसा, तो हमारा ये स्वर्गिक संसार प्रदुशित हो जाएगा। बेबिलोनियों का डरा हुआ देवता, बेबुलोनिस अन्य सब्भिताओं के देवताओं को आगाह करने लगा और कहने लगा। पराशक्ति से हम देवताओं को इसका उत्तर मांगना चाहिए। और सुनो, सिंदु सब्भिता के सर्व शक्तिमान आरे देवता इंद्र का तत विश्व विजय के लिए निकला तो कोई शक्तिवान उससे लोहा नहीं ले पाया अपनी विजय यात्रा में उसने सहस्त्रों को आरी कन्याओं का शील भंग किया पराजित युद्धाओं की पत्नियों और इस्त्रियों को उसने अंकशाईनी बनाया वो दाम वासना से ग्रस् जो अब एका एक पुन्यात्मा बनकर म्रत्य से मुक्ति की ओशदी प्राप्त करने का नाटक कर रहा है। इसे कुछ ठक कर रूस के दक्षिन वर्ती घास के मैदानों में रुख गए थे। जिन कबीलों का साथ कुद्रत ने नहीं दिया वो मिस्त्र की तरफ चले गए। लेकिन आरेयों के बड़े-बड़े कबीलों को पूरप का सूरज ज्यादा आकरशित कर रहा था। उन्होंन मतलब है कि आरेय कबीले कई कबीलों में बढ़ गए हैं? हाँ श्रीमन, आरेय कबीलों का दूसरा कारवा मशत के इलाके को छोड़ता हुआ हैरात और बलख के रास्ते बोलन दर्रे से सिंदु प्रदेश में दाखिल हुआ था। आरेयों का तीसरा कारवा जो खैबर दर्रे को पार करके सिंदु घाटी में दाखिल हुआ, वो मोहन जोड़ो और हरपा के इलाके में बस कया है। शायद नहीं आरेयों का राजा है इंद्र, वह भी समराट गिलगमेश की तरह ही महा विलासी है। हमें उसकी विलासिता से कोई लेना देना नहीं, हमें तो पराशक्ति स सवाल करना होगा कि उसने मनुष्य जाती को विवेक की शक्ति क्यूं दी है। और तब इस फ्रश्न के उत्तर में सब्त सिंदु की आरे सब्विता से इंद्र का उत्तर गूंजता हुआ आया था। सुनो, पराशक्ति मौन है, वो विखंडित होते परमानों का आधार भूत रूप है, वही ब्रह्मान्ड की मूल मौन शक्ति है, ब्रह्मान्ड इसी की उर्जा से बनता, इसी में टिका रहता है और इसी में विलीन हो जाता है, वो आदियंत से परे है, अपरिमित और अपरिमेय है, अज्यात और अग्ये है, अद्वितिय है, परा अपरा है, नित्य ह शाश्वत और सनातन है तेज पुंज है ब्रह्मांड के सहस्त्रों सूर्यों से अधिक तेजस्वी पदार्थ इसी में जन्मता और इसी में विलीन होता है जो कुछ भू लोग धू लोग और अंतरिक्ष लोग में अवस्थित है वो सब यही है इससे परे कुछ भी नहीं यही है चेतना उर्जा या आदि परमानू की पराशखती हमने हमारी सभ्ष ने इसे ब्रह्म को कारा है भ्रह है यह निस्चित हैं परन्तु वह क्या है यह अनिश्चित है वो रूपाकार से परे हैं वो व्याख्याहीन अध्वितिय अघ्य और अद्वैथ है वो प्रश्णों से उप्राम है सिंदु सभ्यता का ये संदेश पाकर देवताओं की मंडलियों में खामोशी और निराशा चागई उजानते थे कि प्रह्म शक्ति अथ्वा आधी पर्मानु शक्ति को लेकर जितने आत्मिक और दैविक अनुसंधान सिंदु सभ्यता ने किये हैं उतने किसी अन् समराट गिलगमेश वो आखिर कौन रोकेगा कौन तभी सुमेर के पर्वतों से निकल कर सर्व शक्तिमान अनु उपस्थित हुआ चिंता ग्रस्त देवताओं ने उसे धांडस बंधाया आतंकित होने की आविशक्ता नहीं है यद्धिपी समराट गिलगमेश ने युरुक म इना का मंदिर बनवा कर उसमें मेरी और युद्ध की देवी इश्टर की विशाल ततिमाई स्थापित की हैं लेकिन जब उसने अपने पाप, अनाचार और अत्याचार से त्राही त्राही मचा दी लोगों का जब करुन करंदन मुझे सुनाई दिया तो मैंने उस असाधार प्रचंड समराट गिलगमेश को समाप्त कर देने या खशुद्र बना देने की योजना बनाई। मैंने आकाश पुत्र एकिन्दू को मनुष्य का जन्म देकर प्रत्वी पर भेजा। एकिन्दू एकदम आदिम, जंगली, पशुतुल्य और बरबर था। उसकी शरीर पर वन्य पशुओं की तरह बाल थे, वो जंगली जानवरों के साथ रहने लगा, वो उन्हीं की तरह कच्चा मास खाता था और जुरूरत पढ़ने पर खास भी खा लेता था। एक दिन एक शिकारी जंगल में शिकार के लिए पहुँचा, वहाँ एका एक उसने एकिन्दू को देखा और वो भैभीत हो उठा, जो कुछ भी शिकार उसके हाथ लगा था, उसे उठा कर वो घर की ओर भागा, उसके मूँ से बोल नहीं फूट रहे थे, कामते हकलाते उसने अपने पिता को बताया, जंगल में मैंने एक भयानक विलक्षन मनश्य को देखा, वो जंगली ज जाओ और समराट गिलगमेश को सूचित करो, उसे निश्चे ही देवताओं ने प्रत्वी पर भेजा होगा, क्योंकि देवता लोग हमारे समराट गिलगमेश से भैभीत हैं, समराट गिलगमेश की जितने प्रशिंसा की जाये कम है, हमारे समराट बहुत चतुर, गुद्ध तुम ततकार उस वन्य पुरुश की सूचना संवराट को दो और सुनो उस वन्य अवतारी पुरुश को वर्ष में करने के लिए तुम इना के प्रेम मंदिर में सबसे सुन्दर देवदासी को लेकर जंगल में जाओ। देर मत करो, जाओ, उशिकारी यूरुप के लिए रवाना हो गया, वहाँ पहुचते ही उसने सारी सूचना समराट गिलगमेश को दी, तो समराट ने कहा, ये निश्चे ही मेरे विरुद्ध देवताओं का शडियंत्र है, तुमारे पिता ने ठीक कहा, तुमीना के प्रेम बढ़ती है और ये अपनी साधना और लक्षी को भूल जाते हैं, निश्चे ही मेरा वो शत्रु भी नारी सूंदर्य के प्रती आकर्शित हो जाएगा, तब बन्य पशु उसे अपने समाज में रखने से इंकार कर देंगे, सब्त सिंदु की आरे सब्विता में भी अपने देवताओं को वश में रखने के लिए अपसराओं का उपयोग किया जाता है, तुम तुरंत परम सौंदर्य शाली देवदासी रूना को लेकर जंगल में जाओ, और उस अवतारी वन्य पुरुष को उस स्त्री का दास बना दो, आदेश पाकर वो शिकारी उसी अत्यंत सौ भैभीत भी हुआ और उत्साहित भी, उसने देवदासी को बताया, यही है वो, तुम अपने आवरण हटा दो, शर्माओ नहीं, देरी मत करो, तुम्हें नगन देखकर वो तुम्हारी ओर खिचा चला आएगा, और तब, तब तुम उसे अपने वश में कर लेना, देवदा अपसी से अलग नहीं हुआ, वो उसे अपनी बलिष्ट बाहों में लेकर तरह तरह से देखता रहा, नमालूम वो एक दूसरे की आँखों में क्या तलाशते रहे, मुझे तो लगता है कि यह प्रेम नाम की भावना थी, जो मनुष्य ने इस तरी में तलाश ली थी, मेरा मा था तभी ठनका था, एक इंदू प्रेम की उस आसकती में ये भी भूल गया कि वो मनुष्य के रूप में आकाश देवता का पुत्र है, मैं उसे ये कैसे याद दिलाता, मैं कुछ नहीं कर सकता था, एक इंदू और देवदासी छे दिन और साथ रातों तक एक साथ रहे, त में यूरुक की भवे दीवार और महान मंदर दिखाऊंगी, वहाँ अनू और इश्टर निवास करते हैं, वहाँ समराट गिलगमेश हैं, वो महाशक्तिशाली हैं, वो हम जैसे मनुष्यों की श्रष्टी की रजना कर रहे हैं, आखिर देवदासी रूना ने एक इंदू को साधरन मनुष्य की तरह बना लिया, उसने वन्यबालों को साफ किया, अपने कपड़ों का एक भाग उसे दिया, दूद पीना और कंद मूल खाना से खाया, और उसे लेकर यूरुक के लिए रवाना हो गई, जब देवदासी रूना एक इंदू को लेकर नगर में दाखिल ह हुई, तो उसे देखने के लिए अपार जन समोर उमड पड़ा, भवे दीवार के पार एक इंदू का आमना सामना गिलगमेश से हुआ, दोनों ने एक दूसरे को जलती हुई आँखों से देखा, एक इंदू के नथुनों से जोरों की घरगराहट निकलने लगी, गिलगमे पास था कि एक इंदू विजई होगा, लेकिन आश्चरे की बात कि गिलगमेश ने एक इंदू को ऐसा दबोचा कि वो छटपटाने लगा, उसने एक इंदू के घुटनों को मरोडा और उसे उठाकर वायू मंडल में फेंक दिया, काफी देर तक एक इंदू वायू में सू ले लिया, गिलगमेश भड़क उठा, उसने कुछ कठोर अपशब्द मेरे लिए कहे, वो चीखने लगा, तो देवता अनू ने तुम्हें मेरे विनाश के लिए भेजा है, वही देवता अनू, जिसके लिए मैंने भव्य दीवार और मंदिर बनवाया, जिसे मैंने श्रध वो मात्र मुझ जैसे मनुष्य के कारण है, ये सुनकर सारे देवता क्रोधित हो उठे, वपन तो भड़क ही उठा, तो समराट गिलगमेश इतना एहंकारी हो गया है, इसके इस एहंकार को तोड़ना ही होगा, या अब असंभव है, क्योंकि भव्य दीवार के पास हुई, अकादी सभ्यता का देवता सुरू घबरा कर बुला, यही तो परम देवता अनु ने कहा, भयानक बात यह है कि प्रत्वी समराट गिलगमेश के मित्रता, प्रत्वी समराट गिलगमेश ने मित्रता नामक तत्व को भी तलाश लिया, ये सुनकर सारे देवता बेहत जिंतित और हताश हो गए तब मेसोपोटामिया के देवता अलवोनियस ने संकट ग्रस्त स्वर में कहा देवताओं के देव अनू हमारी कमजोरी यही है कि हमने प्रेम और मित्रता जैसे तत्वों को तलाशा नहीं सारी देवियां केवल हमारी वासनाओं का त्रप्तिकुंड हैं और हम देवताओं में कोई भी किसी का मित्र नहीं इसलिए मनुष्य द्वारा प्रेम और मित्रता जैसे तत्वों की खोज बहुत विक्राल साबित हो रही है यह हम देवताओं के अस्तित्व के लिए भयानक खत्रा बन सकती है यह स्तिति विस्फोटक है वह मौजूद तमाम प्रेम तथा मित्रता जैसे नए तत्वों की खोज कर ली है लेकिन तुम्हें किसने रोका था तुम सब खोर एंकारी हो तुम यह सब भूल गए कि मनुष्य ने ही तुम्हें सिर्जा है मनुष्यों के बिना तुम्हारी और हम जैसी देवियों की कोई आउकात यास्तित्व नहीं तुम समस्त देवता लो प्रेम विहीन और एकांगी व्यक्ति हो तुम सब स्त्री पर आसक्त हो कर उसका शील भंग कर सकते हो अवैद संताने पैदा कर सकते हो क्योंकि तुम अहनमय हो तुम नितांत व्यक्तिवादी हो तुम्हारे पास मित्रता का मूल्य नहीं तुम तुम एक दूसरे के पूरक नहीं तुम हमेशा एक दूसरे से इस परधा करते हो तुम्हारे सारे आचरण अवैद हैं इसलिए तुम किसी वैद सभ्यता या संस्कृति का निर्मान नहीं कर सके तुम सब भूल रहे हो कि धरती के मनुष्य ने प्रेम और मित्रता के अलावा प नहीं तुमने इस्त्री को मात्र भोग्या मानकर अवैद संतानों का देव लोग स्थापित कर लिया पर इस देव लोग के पास कोई संसकार या परंपरा नहीं है देवी तानिया तुम अपने ही वंशजों का अपमान कर रही हो तमाम देवता और कुछ देवियां एक साथ चीख उठे मैं अपमान नहीं सिर्फ तुम्हें आगाह कर रही हूं मनुष्य ने जिन जीवन तत्वों को तलाशा है और आगे तलाशेगा वो हमारी म्रत्यों की घोशना होगी देवी तानिया ने कहा और वो अंतर्थ्यान हो गई सारे देवता अवाक और हत्प्रभ रह गए और तब अपने अस्तित्व की रक्षा को परम देवता अनूने सुझाओ दिया अस्तित्व के संकट के इस घड़ी में हमें सब्त सिंदु के आरे देवताओं से संपर्क करना चाहिए हमारे पास केवल तीन नदियां है दजला, फरात और डेन्यूग हमें केवल इन तीन अधिदेव संदेशी ने आदर के साथ सर चुका कर कहा, वो आगे कुछ कहता इससे पहले एक देटा ने टोका, तुम कौन? श्रीमन, हम तो गुमन्तु पशुपालक हैं, पर आपके संदेशी का कारे भी करते हैं, हम तो सब्त सिंदु से लेकर आपके प्रदेश तक और यहां से लेकर बालेश या पाशान क्षेत्र से लेकर बास, पोरस और दर्वे दानियाल तक हमेशा घूमते रहते हैं, यहीं से होकर तो आरे कभीले सिंदु हाटी तक गए हैं उन्हीं मेंसे कुछ कभीले आर्याना में बस गए हैं जो आगे बढ़ते गए विसंदु सरस्वती और द्रश्ट द्वंदी नदी को पार करते यमुना के मत्यदेश तक पहुंच चुके हैं उसे वो ग्रहमवर्द के नाम से प मुझूद है क्या आर्यों ने उन नदियों का नाम करन कर लिया हां श्रीमन उन्हों ने उनका नाम करन करके उसे अपनी संपदा बना लिया है आर्याना के आर्या इसी लिए पिछड़ते गए क्योंकि उन्होंने नाम करन की पद्दती नहीं अपनाई आर्यों ने उत्तर प भागों को भी अंकित कर लिया है हम तो गूमन्तु हैं जब भी आरे प्रदेशों की तरफ जाते हैं तो गांधारी जन्पत से पशुकेश ले कर आते हैं मूंजवत में पहुंचते हैं तो श्रेश्ट सुरा पान का आनंद उठाते हैं फिर हम उन्हें दुरहय और तुर्वश प्रदेशों में रुखते हैं तो यव और धान्य भी प्राप्त कर लेते हैं इन प्रदेशों का अन्य अध्वितिय है श्रीमन आरियों के पास जल संपदा के अलावा संदर्य शाली प्रात्व काली नूशा है परवत प्रजन्य विध्युत मेख और घंगोर वर्षा है उन अनु ने पूछा नहीं श्रीमन आरे देवता आप सब देवताओं की तरह ही कर्म विहीन है उन्हें श्रम की जुरूरत नहीं श्रम तो उन देवताओं की मनश्य जाती ही करती है परंदेव अनु तभी एक देवता ने हस्तक्षेव किया हमें संदेशी के व्रतांतों में न सारा व्रतांत दे रहा हूं ताकि आप इस समस्या को पूरे परिप्रेक्ष में समझ सकें देखिए यहां आकर एक इंदू भूल गया कि वह आकाश पुत्र है मनुष्य बनते ही उसने प्रेम नावक समवेग को तलाशा और स्थापित कर लिया समराट गिल्गमेश ने मित्रता को अंतिम रूप से कुछ तलाशना है तो वो है मनुष्य की ओशधी श्रीमन आप देवताओं का पराभव निश्चित है संदेशी की यह बात सुनते ही देव मंडलियों के प्रत्यक देवता की भृकुटियां तन गई उनकी आँखों से क्रोध बरसने लगा क्रोधित मत हो को यह महमान्य तक्तिकों स्वीकार हिए मनुष्य ने जिन महाशक्तियों का आनवेशन किया है वे आपके पास नहीं है उसने आविश्करत कर लिया है जीवन क्रम श्रम प्रेम मित्रता और शांती जैसे जीवन के महातत्त्वों हो इसलिए अब उसकी अमरत्म की कामना बना देंगे हम प्रेम के विरुद्ध घ्रणा का श्रजन करेंगे हम मित्रता को शत्रता में बदल देंगे हम शांती को अशांती से ध्रस्त कर देंगे हम जीवन को म्रत्यू से उन्मुक्त नहीं होने देंगे तभी तीनों देवियों इना सुसोती और कलपा ने वहां प्रव हैं तुमने हमें मात्र भोग्या बना रखा है प्रेम की वह मर्यादा जो मनुश्य ने विक्षित कर ली है उसका लेश मात्र अंच भी तुम में नहीं तुम सब व्यभीचारी हो और तुम ही नहीं सिंदु सब्विता के देवता भी तुम्हारी ही तरह हैं अब सराओं को देखते ही उनका तप भंग हो जाता है विवीरे पात करने लगते हैं तुम्हारे सखाजीयस इस समय भी पाशान प्रदेश के मंदिर मे देवदासी इष्टा के साथ रतिमग्न हैं देवता सुवोग डेन्यूब नदी के किनारे देवी परंती के साथ संभोग में लिप्त हैं सिंदु सब्विता का ब्रह्म अपनी पुत्री शत्रूपा सरस्वती पर आसक्त होकर पिछले सौ दिव्वे वर्षों से उसके साथ स सब्विता में वो ब्रह्मन औशदियों और तारगणों का सम्राठ है जानते हो उसने त्रिभुवन को जीत कर राज सूय यग्य किया था उस महायग्य में त्रिभुवन सुंद्री देवताओं की गुरुपत्नी तारा भी आई थी चंद्र गुरुपत्नी पर इतना मोहित ह गया कि वो बल पूर्वक तारा का अफरन कर गया देव गुरु ब्रहस्पती ने अपनी पत्नी लौटा देने के लिए चंद्र को कही बार प्राधना पूर्वक समझाया परन्तु चंद्र तो कामांध था वो गुरुपत्नी तारा के साथ बलातकार और व्या विचार करता रहा आखिर भीशन युद्ध के बाद गर्भवती तारा को चंद्रमा से जीत कर लाया गया कहां तक गिनाया जाए तुम देवताओं की समस्ति सभ्यता है निरलज्ज है पातकी है गुरु पत्नी से संभोग करने के बाद भी तुमने उसे पत्त भी नहीं ठहराया परम परम देवता अनू ने सिर्फ इतना ही पूछा तुम तीनों तो देवियोनी की हो आयुश्वती हो मृत्य से मुक्त हो तुम मृत्य लोक में सीमित आयू वाले नश्वर मनुस्यों के साथ कब तक और कैसे रह सकोगी कितने पुरुशों के साथ जीवन व्यतीत करोगी उसकी नश्वर गिल्गमेश ने क्या कहा था यही कि यह असंभव है मैं तुमसे प्रेम नहीं करता इसलिए मैं तुम्हारे शील की रक्षा नहीं कर पाऊंगा कहते कहते ईना की सांसें तेज हो गई उसने उन्हें धिकारते हुए पूछा कहीं है तुम देवताओं के पास इतना स फटिक साहस और इतनी विराट नैतिक ता देवता सह में हुए एक दूसरे को देख रहे थे तब ही सुसोती बोल पड़ी परम देवता अनू में इतना भी साहस नहीं कि यह इश्टर के साथ घटेत इस घटना का सत्य बता सकें लेकिन वो सत्य मैं बताती हूँ समराट गिलगमेश द्वारा किये गए इनकार को इश्टर बरदाश्ट नहीं कर पाई अपमानित इश्टर तभी ही के पास पहुँची और उसने गिलगमेश पर लांचन लगाया था परम देव अनू नश्वर मनुष्य समराट गिलगमेश ने मेरा अपमान किया है देव लोग की देवियों को उसने पतिता कहा है उसने आरोप लगाया कि हम देविया नहीं व्या भिचारिनी वैश्याएं हैं किसी को नहीं मालूम कि एक देवी कितने देवताओं की अंक शय नहीं रह चुकी है कहते कहते सुसोती ने आवाज ओची करके परम देव अनू से एक इंदू के हरदय परिवर्तन के बाद तब इनहीं परम देव अनू ने समराट गिलगमेश को नश्ट करने के लिए एक भयंकर और विक्राल सांड को जन्म देकर प्रत्वी पर भेजा था यहीं पर मित्रता नामक मूल्य की परीक्षा पहली बार हुई उस पागल विक्र सब्askaड भेज़े पर ज्वलनशी लांग उगलते हुए कहा, एक इंदू क्या तु भूल गया कि हम दोनों की परम देवता अनू ने जन्म देकर धर्टी पर भेजा है क्या तु भूल गया कि हम दोनों का लक्ष गिलगमेश की हत्या है तब एक इंदू ने उसके विशाल सिर को सींगों से पकड़ कर जख छोड़ते हुए कहा ए व्रशब तु विवेख हीन पशु है तुझे तो क्या देवराज अनू को भी नहीं मालूम की मित्रता किस चिडिया का नाम है मेरे जीवित रहते मेरे मित्र गिलगमेश को कोई नहीं मार सकता ये सुनते ही व्रशब ने उनमत्त होकर भयंकर आक्रमन किया तो समराट गिलगमेश ने व्रशब की गरदन और प्रश्ट भाग पर तेज प्रहार किये अन्तत्ध वो सांड मारा गया लेकिन एकिंदू बुरी तरह घायल हो गया था उसकी स्थितिम रतक किसी हो गई थी गिलगमेश ने यूनान के बड़े से बड़े वैद राजयों हकीमों को बुलाकर उसका उपचार करवाया देवदासी रूना ने जिसने एकिंदू से प्रेम किया था बहुत सेवा की गिलगमेश अपने मरना सन्न मित्र को धीरज बंधाता रहा मित्र एकिंदू तुम जीवित रहोगे ऊर और कीश के कबरिस्तानों में अब कोई मनुष्य दफन नहीं होगा मनुष्य जीवित रहेगा फिर उसने एकिंदू को देखा तो उसका दिल दहल उठा वो उसे छूचू कर विलाब करने लगा मित्र एक इंदू, कैसे हो तुम, कैसी नीद है ये, इस नीद ने तुम्हें क्यों चकड़ लिया है एक इंदू, मेरे मित्र, तुम काले क्यों पड़ गए, तुम मेरी आवाज क्यों नहीं सुनते गिलगमेश के विलाब के बावजूद एक इंदू ने आखे नहीं खोली गिलगमेश ने उसके रिदय पर हाथ रखा उसकी गती बंद थी वो फूट फूट कर रोने लगा मित्र एक इंदू तूने मेरे लिए पीडा सही है मेरी यातना तूने अपने उपर ली है तूने मित्रता के नाते मृत्यू का वरण किया है और तब अपने आसू पोँचकर समराड गिलगमेश ने ये घोशना की सुनो देवताओं सुनो तत्थ्वी समराड गिलगमेश की आवाज ये दूसरी आवाज है ये भोग, विलास और पशूवत दहिक एश्वरे की आवाज नहीं ये मनुष्य की पीडा, दुख, यातना, श्रम और मृत्यू से उसे मुक्त करने की आवाज है इना चीखी आगे, आगे सुनो, सुनो और गिलगमेश की आवाज फिर गूँजने लगी मैं पीडा से लडूँगा, यातना सहूँगा, कुछ भी हो मैं अपने मित्र और मनुष्य मात्र के लिए मृत्यू को पराजित करूँगा मैं मृत्यू से मुक्त की आवशधी खोज कर लाऊंगा समराट गिलगमेश की घोशना से एक बार फिर देव लोग कांपने लगा देव सभिताएं अवसन रह गई तभी इना ने घोशित किया प्रलाय के समय आरे सभिता की एक मत्से कन्या ने गिलगमेश को अमरता प्राप्त करने का रहस्य बताया था मत से कन्या के कहे मुताबिक गिलगमेश ने मृत्यु के विरुद्ध जीने की शक्ति रखने वाले सभी जीवकणों अणुओं को अपनी नाभी में छुपा लिया था इसलिए वो जल प्रलय में जीवित रह सका उस मत से कन्या ने ही उसे सुरुपक नगर के जीवसुद्ध की जानकारी दी थी जिसके पास मृत्युसे मुक्ति की ओशदी सुरक्षित थी किसी को मालूम नहीं था कि जल प्रलय के बाद शुरुपक का वा जीवसुद्ध उस ओशदी को लेकर कहा छुप गया तो सुनो सुमेर सभिता की देवताओं समराट गिलगमेश निश्चे ही शुरुपक के उस जीवसुद्ध का पता लगा कर रहेगा और उस ओशदी को प्राप्त करके रहेगा जो मनुश्य को अमरता देगी इसलिए हम तीनों तुम्हारा देव लोग छोड़कर मृत्य लोग में जा रही है क्योंकि समराट गिलगमेश उस सागर तक पहुँच गया है जहां से वो जलमार्ग जाता है जहां अतल जलराशी के नीचे प्रदेश में शुरुपक का जीव सुद्दू वृत्य से मुक्ति की ओशदील ये छुपा बैठा है ये सूचना सुनते ही देवताओं की मंडली में फिर से भूकम पा गया अब क्या होगा क्या दूसरी प्रलय होगी कोला हल और जबरदस्ट शूर के बीच परम देवता अनू ने एलान किया इससे पहले कि गिलगमेश सागर की अतल लहराईयों में उतर सके उसे बंदी बना लिया जाए अब तो मुसकी परचाई को भी बंदी नहीं बना सकते इना ने कहा रोको रोको परम देवता ने अपनी शृष्टी के विशैले जीव जन्तूओं को पकारा विश्धर भुजंगों विशैले व्रश्चिकों गिलगमेश को अपने नागपाश में ले लो अपने विशैले दंश से उसके शरीर को निश्परान कर दो और तब तीनों देवियों ने देखा कि समुद्र में च्छलांग लगाने के लिए उध्यत गिलगमेश के शरीर पर सैक्णों विशैले सर्प लिपट गए थे उन्होंने उसे जकर लिया था सैक्णों बिच्छू उसके शरीर पर डंक मार रहे थे ये द्रश्य देखकर देवियां विचलित हो उठी लेकिन तभी गिलगमेश ने उन विशैले विश्धरों और व्रश्चिकों की परवाहन करते हुए अपनी बलिष्ट भुजाओं को पसारा और उसने सागर में च्छलांग लगा दी सागर ने अपनी उत्ताल तरंगों में उसका स्वागत किया और कहा धर्ति पुत्र जब तक तेरा एक भी अंग सक्रिय रहेगा तब तक इन विश्धरों और रश्चिकों का विश्भी प्रभावहीन होता जाएगा मेरा जल प्रत्वी के हर विश्ध को शमित करता है तूपाता लोग तक की अपनी यात्रा को पूरा कर और गिलगमेश अथा पानी के उस तल हीन संसार में नीचे उतरता जला गया सदियां बीट गई और अब तक गिलगमेश की यात्रा जारी है ओश्धी की तलाश में वो अब भी सागरतल की गहराईयों में उतरता जा रहा है सदियां बीट गई मरत्यू से मुक्ति की ओश्धी लेकर मनुष्य समराट गिलगमेश अभी तक लोटा नहीं है लेकिन देवदासी रूना और वन्य पुरुष एकिंदू ने प्रेम नामक जिस सम्वेक का अन्वेशन सहज ही कर लिया था उसे मृत्यू का भय नहीं था मनुष्य जाती में वो जीवित जागरत और सदा सदा के लिए स्थिर हो गया उसे मृत्यू मार नहीं सकती अगनी जला नहीं सकती वायू उडा नहीं सकती शश्ट्र उसे काट नहीं सकता सागर उसे डुबू नहीं सकता मृत्यों की तरह ये अकाट्य सत्य उस दिन स्थापित हो गया था जिस दिन मिस्त्र के एक मंदिर की पत्रिली दीवार पर किसी धातु के नुकीले कलम से ये वाक के उतकीरन मिला मुझे तुम्हारी प्रतीक्षा है ये दुनिया की प्रथम प्रेम कहानी थी इस प्रथम प्रेम कहानी के बाद मिस्त्र के पिरामिड बने पिरामिडों के इतिहास से ज्यादा बड़ा और पुराना है मनुष्य के प्रेम का इतिहास देव दासी रूना और वन्य पुरुष एकिंदु के वे एकांत क्षन जब वासना के बाद उन्होंने एक दूसरे की आँखों में अपने अस्तित्व की तलाश की थी और उसे प्राप्त किया था प्रेम की यही शाश्वत कहानी तब से अब तक सांस ले रही है उसी कहानी में शामिल है बूर्टा सिंग और रेत परी की ये कहानी राजिस्थान का तपता रेगिस्तान, कोई चीखा, बन गया साला पाकिस्तान आसमान की आँखें सूखी हुई थी, उनमें एक भूंध भी पानी नहीं था मौसम विभाग के वैग्यानिकों ने सूचना दी थी, कि इस बार धर्ती वर्षा के पानी से नहीं, मानव रक्त की बरसाद से सीची जाएगी इनी गोशनाओं के बीच, 50-55 साल का सिख्व किसान बूटा सिंग, अपने बंजर खेतों की ओर से लोट रहा था उसके तीन भाई थे, लेकिन खेतों की जायदात का बटवारा नहीं होने पाए, इसलिए उन्होंने बूटा सिंग की शादी नहीं होने दी वो अभी तक कुमारा था, उस रेगिस्तानी धर्ती की तरहा, जिस पर वर्षा की एक बून तक नहीं गिरी थी वो बूटा सिंग अपने बांच खेतों की ओर से घर को वापस जा रहा था, आवाजें गूंज रही थी बन गया साला पाकिस्तान, जो बोले सो नहाल, सत सिर्यकाल, नारा ए तकबीर, अल्ला हो अबर, हर हर महादेव बूटा सिंग को पता नहीं था कि मौसम विभाग के वेग्यानिकों ने क्या सूचना दी थी वो इस बात से बेखबर था कि आजा दी के इस साल पानी की जगा खून की बरसात होने वाली थी बूटा सिंग रेथ पर रास्ता बनाता हुआ चला जा रहा था ये रास्ता वो रोज बनाता था जो रोज मिट जाता था घर पहुँचने की भी उसे कोई जल्दी नहीं थी किसी के आखें उसका लोट कर आने का रास्ता नहीं देखती थी तबी पीठ पीछे उसे डरी हुई कमसिन आवाज सुनाई दी बचाओ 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 बूटा सिंग ने पलट कर देखा एक सूला सत्रह साल की लड़की अपनी अस्मत की रक्षा के लिए उसकी और दोड़ी चली आ रही थी उसके कपड़े तार तार थे बाल बिखरे हुए थे और वो बुरी तरह हाफ रही थी एक हिंसक सा नौजवान उसका पीछा कर रहा था वो अधनंगी लड़की बूटा सिंग के पैरों पर आगिरी मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, ये दरिंदा मेरी इज़त लूटना चाहता है कहती हुई वो उठी और बूटा सिंग से चिपक कर हाफने लगी तु बचके कहा जाएगी? उस हिंसक नौजवान ने लड़की से कहा फिर वो बूटा सिंग से बोला इसे मेरे हवाले कर दो? नहीं, इसे मैं तुहारे हवाले नहीं करूँगा तुम्हें करना होगा, ये मेरे हिस्से में आई है हिस्से में? बूटा सिंग ने आखें तरेर कर पूछा तेरे हिस्से में? हाँ, हिंदू मुसल्मान का बटवारा हो चुका है पाकिस्तान बन चुका है कहां बन चुका है पाकिस्तान? तीसरी धानी के उस पार पाकिस्तान बनने की लकीर खिच चुकी है उसी लकीर के बाद ये मुसल्मान लड़की मेरे हिस्से में आई है मैं इसे काफिले वालों से चीन कर लाया हूँ इसे मेरे हवाले कर दो नहीं बूटा सिंग ने उस अदनंगी लड़की को पीठ के पीछे चिपाते हुए कहा हिंदुस्तान पाकिस्तान की लकीर खिच गई तो खिच जाए लेकिन हिंदु मुसल्मान के नाम पर औरत की इज़त का बटवारा नहीं हो सकता उस हिंसक नौजवान ने तेज नजरों से बूटा सिंग को देखा और बोला तुम चाहो तो इसकी इज़त खरीद लो खरीद लू बूटा सिंग ने अचकचाते हुए कहा तुम पेचने को तयार हो हाँ कितने में नकद पंद्रा सो उस हिंसक नौजवान ने बूटा सिंग की आउकात देखकर चड़ते दाम बताए ठीक है इतने पैसे तो मैं कर लूँगा आओ मेरे साथ घर तक चलना पड़ेगा तीनों लोग घर की तरफ चल दिये हिंसक नौजवान बूटा सिंग के साथ आगे आगे चल रहा था और लड़की सर जुकाए उनके पीछे-पीछे घर पहुँचकर बूटा सिंग ने एक कोने में जाकर पुराने घड़ों और हांडियों में हाथ डाल डाल कर पैसे तलाशे पर कुछ हाथ नहीं आया वो हिंसक नौजवान इंतजार में खड़ा था अधनंगी लड़की अपना बदन चुराए दोनों बाहें लपेटे गठरी बनी दूसरे कोने में बैठी थी आखिर आड़ करके बूटा सिंग ने रेती हटा हटा कर उसमें से गड़ी एक हंडिया निकाली मेले से कपड़े के टुकड़े में बंधी उसने धरोहर वाली अपनी पोटली निकाल कर खोली और मुड़े तुड़े मेले कुचले नोट गिनने लगा कुछ सिक्के भी थे आखिर पैसे पूरे पढ़ गे हिंसक नौजवान ने पैसे गिने अपनी पगड़ी में रखे और लड़की पर नज़र डाल कर बोला बुढ़ा है आराम से रहेगी लड़की वैसी ही गठरी बनी रही वो चला गया तो इतना ही बोली मेरी खातिर क्यों तुमने इतनी बड़ी रकम उस जालिम को दे दी बुटा सिंग कुछ नहीं बोला दिन डूब रहा था रात उतरी तब मुश्किल सामने आई लड़की जरूरत से ज्यादा नंगी थी दिन में तो ठीक पर रात में ऐसे कैसे रहेगी बुटा सिंग ने मुश्किल हल की कोई कपड़ा तो है नहीं ऐसा करो तुम मेरा फेटा लपेट लो तब तुम नंगे हो जाओगे लड़की ने लाचारी से कहा बुटा सिंग को तब एका एक खुद पर शर्म आ गई तुम ठीक कहती हो एक जुगत ध्यान में आई है कहते हुए बुटा सिंग ने दोनों हाथों से रेध हटा हटा कर गढधा बनाना शुरू किया लड़की उसकी जुगत समझ गई वो चुपचाप उसे गढधा बनाते देखती रही पैर मोडोगी या खड़ी रहोगी बुटा सिंग ने पूछा खड़ी रही तो नीन कैसे आएगी तब तो इतना बहुत है बुटा सिंग ने गड़े की गहराई देखकर कहा आ जाओ लड़की उसी तरह गठरी बनी तलवों के सारे धीरे धीरे गड़े तक खिसकाई और खुद ही उसमें कमर के बल अधलेटी हो गई बुटा सिंग ने उसके शरीर को रेत उंडेल उंडेल कर गले तक तोप दिया और उसे देखते हुए बोला अब ठीक है लड़की ने एक बार भरपूर नजरों से उसे देखा बुटा सिंग ने भी कंधे से दाड़ी खुजलाने का बहाना करते हुए उसकी तरफ भरपूर नजरों से देखा आखिर लड़की के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई और उसने आखें नीची कर ली गर्दन तक रेत में दबी वो रेत परी सी लग रही थी अरे अभी तक हमने पूच्छा ही नहीं नाम क्या है तुम्हारा अरे अब्बा बटाई पर खेती करके आराम से रहते थे घर में गाय भैंस बैल थे हम गाय का गोश्ट नहीं खाते भैंस या बैल का भी नहीं सब आराम से चल रहा था फिर पाकिस्तान की लकीर खिंची तो धानी में रहना मुश्किल हो गया गाउ धानी के सब मुसल्मानी मुसल्मान कारवा बना कर लकीर के उस पार पहुँचने के लिए चल पड़े फिर भी समझ नहीं आ रहा था कि हम अपनी धानी क्यों छोड रहे हैं ऐसे जगडे कहा सुनी मूँ चावर तो पहले भी होते रहते थे मैं कारवा से पीछे छूट गई और तब उसने मुझे पकड़ लिया अधनंगा तिनंगा कर दिया जैसे तैसे मैं उससे बचकर दोड़ी और मुझे तुम दिखाई दिये कहते कहते रेत परी जैनिब ने बूटा को एहसान भरी नजरों से देखा बूटा सिंग ने उसे तब खामोशी से देखा सुबह हुई तो बूटा सिंग के भाईयों को पता चला कि उसके घर में कोई लड़की आ गई है तो गाउं के बड़े बूढों ने सला दी अब ये लड़की तुमारे घर आ ही गई है तो तुम इससे शादी कर लो उस समय बूटा सिंग चार कोस दूर के बाजार से जैनिब के लिए कपड़े लेने जा रहा था उसने चलते चलते बड़े बूढों से कहा पहले उसके लिए कपड़े तो ले आऊं बूटा सिंग उसके लिए चार कोस दूर बाजार से कपड़े लेने गया हुआ है समराट गिलगमेश अभी भी सागर की अतल गहराईयों में उतरता चला जा रहा है और प्रमत्यू के कंधे पर बैठा गिद अभी भी उसका मास नोच नोच कर खा रहा है समराट गिलगमेश के लोटने तक ब्रत्यू के हाथों मरते हुए भी मनुष्य ने जीवन की शरंखला बना ली है वो अपनी च्छाएं, वचन और सपने अपनी संत्ति को सौप कर चला जाता है तब से ये परंपरा अनवरत चली आ रही है क्योंकि गिलगमेश को लोटना है अभी तो वो सदियों का समय लांगता, योजना की गहराईयों में बसे पाताल लोग के तल की ओर लगा तार जल को चीरता गहराईयों को नापता बढ़ता चला जा रहा है, कभी-कभी वो पुकारता और बताता है मनुष्यों धीरजमत खोना, विश्धर सर्प और व्रश्चिक अभी मुझसे लिप्ते है इनके दंशों ने मुझे नील वंड बना दिया है, लेकिन सागर एक मित्र की तरह मेरा साथ दे रहा है एक इंदु के बलिदान से मित्रता की जो परंपरा शुरू ही है, उसे सागर निभा रहा है इसलिए उन भरष्ट देवताओं ने शाप देकर इसे खारा बना दिया है ताकि इसका जल मनुष्य जाती के काम ना आ सके, लेकिन जिन्ता की कोई बात नहीं मैं शुरू पक्क के जिव सुद्दू तक पहुचने के लिए सागर के तल में सदियों तक उतरता चला जाओंगा पता नहीं, अभी तक और कितने जलवर्ष लगेंगे तब तक तुम लोग मृत्यू का विरोध करते रहो धर्ती से अपनी तार्तम्मिता बनाए रखो मर मर कर अपनी संततियों में जीवित होते रहो मैं आशदी लेकर ही लोटूँगा मेरी प्रतीक्षा करो प्रतीक्षा करो प्रतीक्षा करो वही आवाज ब्रहमांड में गूंजने लगी मैं आउशदी लेकर ही लोटूँगा तुम मेरी प्रतीक्षा करो देवताओं के दुनिया फिर व्याकुल हो गई बेविलोनिया का दूसरा देवता जिबानीतु घबरा उठा मैसोपोटामिया का देवता क्रोनोस और सुमेर का अनू उद्वेलित हो उठे देवी अफ्रोडाइट का पुत्र इरोस अपने महल से बाहर निकल कर आवास की दिशा का अंदाज लगाने लगा देवता जियस भी निकल आया दोनों जुड़वां देवता भाई केस्टर और पॉलुक्स भी बाहर आ गए अनश्वर देवी यूरोपा और लीडा के साथ साथ देवी हीरा भी भयातुर होकर निकल पड़ी देवी एस्त्रिया और फिलीरा भी चैन से नहीं बैठ सकी मिस्त्र के देवता हापी भी व्यग्र हो उठे सारी सभ्यता के देवता और देवियां समराड गिलगमेश की आवाज को तलाशने लगे अपने अपने फरिष्टों और देव दूतों को देवता उनने आदेश दिया कि जाओ और उस आवाज को पकड़ो उन्होंने चारों दिशाएं छान डाली लेकिन उन्हें गिलगमेश की आवास कहीं नहीं मिली वे निराश और नाकाम लोट आए तब जीयस ने कहा फिर तलाशो जहां भी है गिलगमेश की आवास उसे तलाशो उस आवास को समाप्त करना बेहत जुरूरी है अगर इस विद्रोही आवास को पकड़ाना गया तो हमारी शृष्टी नश्ठ हो जाएगी इस आवास को बंदी बनाना जुरूरी है विवेक से काम लो विवेक से ये कराहती आवास प्रमत्यू की थी जिसने मनुश्य के लिए जीयस के महल से अगनी चुराने का अपराध किया था वो अगनी जिस पर देवताओं ने एकाधिकार कर रखा था वही प्रमत्यू कराता हुआ बोल रहा था गिलगमेश जैसे मनुश्यों की आवास को बंदी मत बनाओ जीयस के साथ साथ सारे देवताओं ने देखा अगनी चुराने के अपराध में सदियों से बंदी प्रमत्यू जंजीरों में जकडा खड़ा था उसके कंधे पर जीयस का गिद अब भी बैठा उसके मास को नोच-नोच कर खा रहा था मास के तमाम लोथडे कारागार के फर्ष पर पड़े तड़प रहे थे भाय ग्रस्त और त्रस्त देवताओं ने प्रमत्यू को हिकारत से देखा और वो एक स्वर में बूले तू तो धिकार के योग्य है चोर है अपराधी है एहिंकारी और अयाश देवताओं अपराध तो तुम्हारे तै होंगे प्रमत्यू ने रिस्ते घावों से रक्त पोँचते हुए कहा तुम आत्ताई हो तुमने प्रकृती की अबाद और अजस्त्र पराशक्ती को ईश्वर का जामा पहना कर खुद को उसका पुरोहित और वंशज बना रखा है वो अबाद और अजस्त्र पराशक्ती अपनी सक्रियता से निरंतर मनुष्य जाती के लिए अपने रहस से उधगाटित कर रही है वो तुम्हारे अधीन नहीं है मौत, मृत्यू इसे मृत्यू दो, देवता चीख उठे चीखो मत, प्रमत्यू ने कहा चाहे मुझे मौत दे दो लेकिन तुम कुछ भी करो तुम गिलगमेश की आवास को बंदी नहीं बना सकते आवास फरार हो चुकी है प्रमत्यू ने घोशना की देव दासी रूना, प्रेम, मित्रता, शांती और क्रांती के साथ साथ गिलगमेश की आवास को लेकर फरार हो चुकी है अब तुम उसे नहीं पकड़ सकते इन मूलियों की तुम्हें जरूरत नहीं थी इसलिए देव दासी रूना इने लेकर मृत्यू लोक की तरफ प्रस्थान कर चुकी है वो देखो, मृत्यू लोक में उसका आवतरण आतंकित देवताओं ने धर्ती की ओर देखा वो सकते में आ गए देव लोक के समस्त सफैर पंखों वाले पंची देव दासी रूना को लेकर मृत्यू लोक पर उतर रहे थे अवतरण के समय उसके साथ सभी तरह के पंची पखेरूश शामिल होते गए थे उनमें अंजन और चंद्रवाक तो थे ही कंक पक्षियों के सांतों वंश सामिल थे मयूर थे शकुंत पक्षी, सारस, नीलकंठ, दवाक, पंचवर्नी हंस, महबक, पांडू, जलकाग, सुपन, धनेश, कृंच परिवार के सभी सदस्य और कोयल अपनी समस्त संतती के साथ शामिल थी उनके गीतों और गाते स्वरों से प्रक्रती जों उठी थी देवदासी रूना पंचियों के पंखों से उतर कर ततकाल आदिम अदीब के घर की ओर चल दी, वो उसके दरवाजे तक पहुँच गई, उसने देखा कि उसके दस्तक देने से पहले तमाम दस्तकें वहां मौझूद थी और बेहत परेशान अदीब अपना माथा पकड़े हुए बैठा था, एक अरदली उसकी दाहिनी और अदब के साथ खड़ा दस्तकों को पुकार पुकार कर उन्हें अदीब के सामने पेश होने की इजाज़त दे रहा था, लेकिन तभी अदीब ने सिर उठा कर देवदासी रूना को देखा और पूछा, तुम कहां की दस्तक हो? अदीब अलिया, मैं ब्रश्ट हो गए देवताओं के लोग की दस्तक हूँ, मैं इनसान के लिए प्यार, दोस्ती, शान्ती और क्रांती के मूल्य और समराड गिलगमेश की आवाज लेकर आई हूँ, मैंने उस समय इस आवाज को अपनी नाभी में छुपा लिया था, जब समस्त सब्विताओं के देवता इसे बंदी बनाना चाहते थे, मनुश्य की ये सबसे बड़ी धरोहर है, ये बेलास, बेखौफ आवाज, यही मैं आपको सूपने आई हूँ, इसे स्विकार कीजिए, क्योंकि कोई इसे जीवित रख सकता है, और सदियों के बाद सदियों तलक इसकी रक्षा कर सकता है, अदीब ने देवदासी रूना से आवाज की सौगात लेकर उसे अपनी धमनियों के रक्त में पैबस्त कर लिया, और देवदासी रूना से बैठने का निवेदन किया, देवदासी के घाटी में बसे उस सर्विया के कोसोवो प्रदेश की दस्तक हूं जहां से आप सदियों पहले चलकर सिंदु के तट पर आ बसे थे डैन्यूब नदी आज भी आप सबको याद करती है वहां के मुर्दे आज बड़ी पीड़ा और तकलीफ से आपको याद कर रहे हैं ऐसा क् हाथ सा हुआ है कोसोवो के हमारे वन्चज तकलीफ से हमें याद करें अदीब ने सर्विया की दस्तक से पूछा सब्धेता की इस प्राचीनतम घाटी में भयानक युद्ध चल रहा है यह युद्ध एक तरफा है एक तरफा युद्ध जी हां अदीब आ लिया हमारे गुसत्ता संपन मेरे ही युगोसलाविया का हिस्सा है और कोसोवो उसी आजार भूखंड सर्विया का इलाका है लेकिन नाटो के राक्षशों और उसके सरगना ने अपने हितों के लिए हमें बरबात कर दिया है वे राक्षश अगनी तांडव कर रहे हैं वो मेरे स्वायत्त संपन देश को विभाजित करके कोसोवो को अपने नियंत्रण में रखना चाहते हैं लेकिन क्यों आखिर ये नियंत्रण की राजनीती क्या है अदीब ने दस्तक से पूछा अदीबे आलिया नियंत्रण द्वारा आत्माओं को तोड़ा जाता है फिर उन्हें विभाजित क किया जाता है उनमें सांस्कृतिक प्रतिरोध की शक्ति विखंडित की जाती है और तब बाजार वादी जोंके उस विभाजित कौम का सारा रक्ठ चूस लेती है खंडित संस्कृति के समशानों में तब उत्सव के बाजार स्थापित होते हैं धर्म और इतिहास शोषकों जिनके खेतों में सिर्फ बारूद और बंदू के ओगती हैं। इसी के चलते कोसो वो अपनी लाखों संतानों की मृत्यू देख चुका है। और लाखों लाख लोगों के विस्थापन के कारण वीरान हो चुका है। लाखों शरनार्थी इधर उधर भटक रहे हैं। नाटो पागलों की तरह जिन्दगी का पीछा कर रही है। सर्बिया में इस वक्त लाखों मासूम बिना मौत मर रहे हैं। इन बरबर राक्षसों को किसी ने रोका क्यों नहीं। अदीब ने सवाल किया। फिर खुद ही नाराजी से पूछा। कहा है संयुक तराष्ट संग का वो म अदीब ने कहा। उसके आने का इंतजार करो। इसी बीच अन्य दस्तकें अकुलाने और शोर मचाने लगी तो अदीब ने उन्हें शांत किया और देव दासी रूना की और मुखातिब हुआ। गिलगमेश की यह आवास तुमने मुझे सोंप दी। इसके लिए बहुत बह और रक्तपात की परंपरा शुरू करेंगी। देव दासी रूना ने कहा। हालांकि देवताओं की संस्कृती रुग्ण, पतित और व्यविचारी हो गई है। फिर भी विकायर लोग आवास को छीनने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए अदीब सावधान रहना। चाती में तेज दर्द उठा, उन्होंने शिकायत की कि उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही है। इसलिए फिलहाल वो अस्पताल में दाखिल हो गए हैं। ऐसी हालत में उन्हें लाना मुनासिब भी नहीं था और मुमकिन भी नहीं। तो अस्पताल में जाकर कोफी अनना हो कि दुनिया की चाती में जो तेज दर्द बार-बार उठता है और उसे सांस लेने में जो तकलीफ लगातार हो रही है। उसके इलाज के लिए उन्हें इस दुनिया का काम काज सौपा गया था। लगता तो यहां तक है कि एक धुरुविय शक्ति के पक्ष में उन्होंने अपना वो नैतिक हतियार भी डाल दिया जो बड़ी उमीद से उन्हें सौपा गया था। इसी का नतीजा है कि विभाजन और दुर्दांत दमन का ये दौर। अगर कोफी अन्नान भूल गए हैं तो उन्हें याद दिलाओ कि आर्थिक संस्कृतियों के संघर्ष के नाम पर जब तक ये युद्ध चलते रहेंगे तब तक विकलांग जातियां जन्म लेती रहेंगी। जीने के लिए अवैद और अनैतिक संसाधनों की दुनिया कायम होती चली जाएगी। डैन्यूप जैसी नदियों की मचलियां बार बार मरती रहेंगी। मानव रक्त से सिंचित खेतों में अन्य नहीं, विशैले धतूरों की काटेदार फसले हो गेंगी। उन जातियों की इस्त्रियां व्यविचार और बलातकार के लिए अविशप्त होंगी। संताने मनुरोग और व्याधियों से ग्रसित होंगी। धर्म के नाम पर अधर्म की आंधियां क्रत सिंगहासनों पर नर्मुंडों की माला पहने कोई निरंकुष एकाधिकारी शाशक विध्यमान हो जाएगा। कोफी अन्नान से जाकर पूछो कि क्या ऐसी भविश्य के लिए उन्हें राष्ट्रों का संयुक तो लोकतंत्र सौंपा गया था। हुजूरे आलिया मैं आपके इस बड़े और पुर्जोश भाषन को ले तो जाऊंगा लेकिन शायद कोफी अन्नान साहब को इसकी बारी किया न समझा पाऊं। बहतर यही होगा कि जब वो अदालत में हाजिर हो तब आप उन्हें इस तक्रीर का मतलब समझा जानता हूं वो कभी भी यहां हाजिर नहीं होंगे क्योंकि ये मनुश्य के मन की शाश्वत अदालत है कानून के नाम पर कानून और धर्म के नाम पर धर्म का व्यापार करने वालों के पास इतना साहस नहीं कि वो इस अदालत में हाजिर हो सकें। देव दासी रूना ने त सजा भोग रहा है अब मनुश्य के हित में गिलगमेश की आवास चुराने के जुर्म में वो तुम्हें क्या सजा देंगे ये सोच कर मेरे रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं मैं तुम्हारे शुब की कामना करता हूँ शुब कामना ये लेकर देव दासी रूना अंतर्ध्यान हो गई उसी के साथ दस्तकों का शूर बढ़ने लगा अधीब के कान के परदे फटने लगे उसने दोनों हथेलियों से कानों को दबा लिया और फिर अर जातकार, चीख पुकार, अभरन, अजन में बच्चों के लोथडे, कीडे पड़ी बिजबिजाती फूली हुई लाशें, अर्ध जीवित और म्रत देहों का मास खाखा कर ठके हुए लकडबग्गे, कुट्ते, गिद और रक्द प्लावन का द्रश्य, ये तो सहस्त्रों सा पहले हुए जल प्लावन से भी भयंकर द्रश्य है, कुछ भी हो, पर मुझे यहां से ले चलो, अधीब ने कहा, तो अर्ध ली को आग्या का पालन करना ही था, वो अधीब को एक नाव में बिठा कर रक्त का महासागर पार करने लगा, लेकिन उसका अंत कहीं नहीं था, रक ठक गया था, शवों की एक चर्टान से उसने नाव बान दी, अधीब उस चर्टान की छाया में बैठ गया, उसके कानों में कुछ गूंजने लगा, उसने इशारे से अर्ध ली को पास बुलाया और पूछा, तुम्हें शब्दों की कोई अनुगूंज सुनाई पड़ रह मुझे सुमेरी सब्दा की देवी नन्ना का आर्ध नादर भी सुनाई दे रहा है, वो चीख रही है, क्या मेरी संतती मरने के लिए है, इस तरह की अप्राकरतिक मौद से मरने के लिए है, अर्ध ली ने उसे गौर से देखा, मुझे लातिनी यूनानी गाथाओं के, देवत काउं के स्वर्भी सुनाई दे रहे हैं वो जल प्रलय से बचने के लिए उलंपस परवत पर एकत्रित हो गए हैं इसाइयों के परम्पिता कह रहे हैं नूह धर्ती पर मनुष्य की दुष्टता बेहत बढ़ गई है मैंने जिस मानव को सिर्जा है उसे ही नहीं मैं सभी जीव धारियों का नाश कर दूँगा मुझे प्रसन्नता है नूह कि मेरी इस स्रिष्टी में तू अकेला आचारवान बचा है मैं तेरी रक्षा करूंगा इसलिए तू तीन महले वाली काट की एक नाव बना और उसमें खुस जा इस जल प्रलय में मात्र तू जीवित रहेगा अर प्रलय की जलधाराओं के लिए मार्ग बनाकर उन्हें समुद्र में प्रवाहित किया था और चीन अदी की मिट्टी को अपनी बाहों में समेट लिया था ताकि प्रलय के बाद बीज डालकर मनुश्य के लिए अन उप जाया जा सके याद है तुम्हें नहीं हुजूर मुझे तो ऐसा कुछ भी याद नहीं अर्दली ने बेरुखी से कहा न भी याद हो तो भी क्या कोई चीन के यू की तरह हमारे दोर में पैदा नहीं हो सकता जो इस रक्त प्रलय को रोग सके हुजूर गांधी जी ने कोशिश तो बहुत की थी लेकिन वो अकेले बढ़ गए हाँ अधीब ने कहा इस रक्त प्रलय के बाद जब कभी अगनी प्रलय आएगी जो दूर नहीं तब हमें गांधी जी की अहिंसा और आइंस्टाइन के प्रस्चाताप की बहुत जरूरत तरह क्यों समाप्थ हो जाता है क्यों हर बड़े विचार और अविशकार के बाद दानवों का होदय होता है जब जल प्रलय हुआ था तब दैत्य हाईग्रीव वेदों को चुरा रह गया था तब श्रंगी मचली ने सिर्फ जलाहार करने वाले राजा सब्तिवरत को जीवि तो इताइबी थी सारी सभिताय जल प्रलय की शाक्षी हैं लेकिन इस रक्त प्रलय के सोख सोक कर संतल नहीं होगै गया नहीं होगा भीorsa आप चिंता क्यों कर रहे हैं अदीबे आलिया आदिमनु सत्यवरत और शद्धा की तरह बूटा सिंग और जैनिब ने ये दायत्व संभाल लिया है बूटा सिंग ने कपड़ों की जोड़ी लाकर जैनिब के पास रखती और पूछा निकालू तुम बाहर जाओ मैं निकल जा जाला था उसमें नाड़े के नेफे के सिवा कुछ बचा ही नहीं था उसे खोल कर उसने एक तरफ फेंग दिया फिर उसने बूटा सिंग वाले बाजार से लाए घागरे को देखा और उसे पहनकर नाड़ा कसने लगी तभी उसकी पीठ पर बूटा सिंग की आवाज आई बूटा सिंग अंदर आकर बैठ गया आदत के मुताबिक वो बुदबुदाया हुमकार हुमकार सतनाम उसके हूठो से आवास तो नहीं फूटी थी पर जैनिब ने अंदाजा लगा कर कहा वाहे गुरू को सिम्रन कर रहे हो कर तो रहा हूँ लेकिन तुमने कैसे जाना कभी कभी हमारे यहां सिंद सूबे के नान की आके ठहरते थे उनी से सुनती थी वाहे गुरू का नाम हमारे घर के ओसारे में संगत भी हो जाती थी तब तो ठीक है बूटा सिंग ने निश्चिंतता से कहा अगर हुकुम हो तो एक बात कहूँ कपड़े पहना दिये हैं तो कुछ भी कह सकते हो जेनिब ने कहा पर उसकी बात में कोई पेच नहीं था नहीं औरत के कपड़े तो कोई भी मर्द उतार देगा पर धानी के एक दो बुजर्ग कह रहे थे कि अब तुम आ गई हो तो मैं तुमसे भ्यां कर लूँ साथ रहके दूर दूर रहना ठीक नहीं होगा जैसी तुम्हारी और धानी के बुजर्गों की मर्जी जैनिब ने कहा लेकिन एक बात है क्या मेरे सगे भाई नहीं चाहते कि मैं शादी करूं तुम शादी शुदा हो क्या नहीं शादी तो मेरी आज तक नहीं हुई जो भी रिष्टा आया उसे मेरे भाई उठकाते रहे असल में उन्हीं मेरी शादी मनजूर ही नहीं थी वो क्यों वैसे भी खेतों में पैदावार नहीं है जो कुछ होती है उन्हीं से उनके बाल बच्चों का पेट भर जाए ये काफी है मेरी शादी होती बाल बच्चे होते तो गरीबी और बढ़ जाती खेतों का बटवारा ह जिन्दा रहने की मारा मारी में कुछ भी हो सकता था इसलिए वो लोग हमारी शादी के खिलाफ है कहकर बूटा सिंग ने रेती को हथेलियों में उठा उठा कर चानने लगा तुम परिशानी में मत पड़ो जेनिब ने कहा मैं बिना शादी के भी तुम्हारे साथ अपने मन की भरी पूरी जिन्दगी गुजार लूंगी अउलाद तो बात की बात है तुम अपने भाईयों की वज़य से शादी नहीं भी करोगे तो भी मुझे तुम्हारे साथ रहना म는जूर है नहीं जैनिब मैं तुमसे शादी करूँगा नहीं तुम्हे जिन्दगी भर हर रात ना तो उनके कान खड़े हुए वो दुशाली सिंग के पास समझाने बुझाने और शादी का विरोध करने पहुंचे। बुजुर्गों नहीं माना बलकि उपर से उन्हें फटकार दिया। कैसे भाई बोजाई हो तुम लोग। अपने सवारत के कारण उसे अन्ब्याहा रखा। अब एक और उसके घर आ गई है तो शादी ब्याह करके उनका साथ साथ रहना सही होगा न। आखिर और ऑरत की भी कोई मरजादा होती है। बुजुर्गों ने जैनिब की मरजादा रखी। भाईयों के विरोध पर कान न देकर उन्होंने पास के गाउं के गुरुद्वारे में दोनों को ले जाकर गुरब्रंथ साहब को शाक्षी बनाया। और बुटा सिंग का जैनिब के साथ आनंद कारच हो गया। वहे गुरु की करपा हुई। समय आने पर जैनिब ने बुटा सिंग को एक नन्नी मुन्नी बेटी का बाप बना दिया। दोनों ने मिलकर बिटिया का नाम तनवीर कौर रखा। जिस साल बिटिया तनवीर पैदा हुई उन सरदियों ने एक बहुत ही खूबसूरत नजारा देखा। उत्तर के देशों से ओड़कर हजारों लाखों पंच्छी उनके देश आये थे। उस वक्त जब जैनिब अपन में घुस्से से कह रहा था। तुम विभाजन के सताय बरबाद हुए मारे गए लोगों की हिमायत मत करो। सामराज्यों के इतिहास में ये मामूली घटनाए हैं। और सुनो एडवीना तुम अब एडवीना एशले नहीं हो। तुम इंडिया के वाइसराय और गवर्नर जन बंद करो। ब्रिटिश सामराज्य आसूं के हस्तक शेप को मंजूर नहीं करता। ब्रिटिश सामराज्य के पास आसू नहीं हैं ये मुझे मालूम हैं। लेकिन लुईस विभाजन की जो अमानवियत रासदी तुम ने पैदा की है उसे देखकर एलपस प्रेरेनीज की पहा पाने और ब्रिटिश जाती के लिए लांचन है। उन्हें सुखाने और राहत पाने के लिए तुम भारत के प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू के कंदे पर सर रखकर उनके सीने से चिपक कर। ब्रिटिश सामराज्य के पश्चाताप का इजहार करो ये मुझे बिलकुल ब इतनी बड़ी भयंकर और दिल धहला देने वाली रक्त रंजित राशदियों में शाही शिष्टचार के रुमाल नहीं मित्रों और अजनभियों तक के कंधे गाम आते हैं समझे डिकी। एडवीना ने तुर्शी से कहा। उन्हें लगा कि वो जो कुछ कह गए हैं शायद व विचलित हूँ। दूसरे विश्वयुद में बर्मा के फ्रंट पर भी इतना खून खराबा नहीं हुआ था जितना इस विभाजन में हुआ है और होने जा रहा है। मैं इंडिया को अखंड रखना चाहता था। महत्मा गांधी, नहरू, पटेल, गफार, खान और यहां त विचलिता के प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। उन्हें तो विभाजन चाहिए था और विभाजन के सिवा कुछ भी नहीं। यही तो विद्रूप विडंबना हैं। पहले विश्वयुद्द के बाद मजबूरी में ही सही। सामराज जिवाद को लेकर अधिकुदार और उत्तरदाई बनना पड़ा है। और गांधी के साथ दुनिया में पहली बार जो जनामदोलन शुरू हुआ उन्होंने सक्ता के केंद्र को बदल दिया है। गांधी ने पहली बार सक्ता को धारन करने के औचित्तिकी अवधारना को राजवन्शों से छीन कर जंता को सौप दिया है। यही से इस दुनिया का रूप बदलना शुरू हुआ है। एडवीना ने प्रश्न वाचक नजर से लॉर्ड लुई माउंट बेटन को देखा। यही से विडम बनाये पैदा हुई। कोई समराट अपने फैसलों को कई बहानों और तरीकों से बदल सकता है। वो स्थापनाओं से पीछे नहीं हट सकती। यही मुहम्मद अली जिन्ना की विडम बना और त्रासदी है। उन्होंने एक बार सारव जनिक तौर पर इंडिया का विभाजन मांग लिया तो फिर उनका मन चाहे कितना पच्चताता रहे। वो उस मांग से पीछे नहीं हट सकते हटेंगे तो वो अपना नित्रत्व खो देंगे और किसी नेता को ये गवारा नहीं होता। जन्ता की भावनाओं को भड़का कर पैदा किये गए आंदलोनों की यही ताकत और यही कमजोरी है। एक बार जो कह दिया गया वो बाद में चाहे अनुचित और घलत लगे पर उ जब तमाम विकल्पों को तलाशने और खारच करने की मुश्किल प्रक्रिया से गुजरने के बाद मैंने उनके सामने पाकिस्तान और विभाजन की प्रिस्ताव को रखा तो वो खामोश और उदास थे। उन्होंने नहा किया नना किया। तब तब मैंने उनसे कहा था कि जादा तकलीफ और नुकसान उठाना पड़ा, उनके नेता सरदार वलदेव सिंग को भी मैंने अंत्तह सहमत कर लिया है। तो अब उन्हें पाकिस्तान के निर्मान के एतिहासिक अवसर से पीछे नहीं हटना चाहिए, विभाजन को मनजूर करना चाहिए। अच्छा, तब उन्हें क्या कहा, तब कुछ पलों तक वो खामोश रहे, फिर उन्हें पूछा, क्या गांधी विभाजन को मनजूर करते हैं? तो मैंने कहा, मुझे तो नहीं लगता कि वो मनजूर करेंगे, विभाजन के फैसले को लेकर गांधी ही सबसे बड़ी समस्या है, लेकिन अगर अब लियाकत अलीख खान, अब दुल्रब निश्टर अब विभाजन मनजूर कर लें, तो इंडिया की आजादी का मसला अभी और यहीं हल हो सकता है, इस पर उनकी क्या प्रतिक्रिया थी? उन्होंने कहा कि अब पार्टी मुस्लिम लीग से सलह मश्वरा करने से पहले वो कोई पच्टावा नहीं था, पच्टावा तो इनसान है, इतिहास नहीं, गली कासिम जान में अपने नसीब को ठोकता सतार बैठा हुआ बहस कर रहा था, पाकिस्तान तो बन गया, अब जिन्ना साहब खामोश रहें या बोलें, क्या फर्क पड़ता है, जिस दिन राम दयाल मेरे सलाम का जवाब दिये बिना, कत्रा के निकल गया, मैं जान गया था, पाकिस्तान बनने की शुरुआत हो गई है, वो तो ठीक है, लेकिन इन अंग्रेज के बच्चों को सोचना चाहिए, सदियों पहले सौदागर की तरह सलाम करते आये थे, वैसे ही सलाम करो और अपने जगडे सुलजाने का क्या हक, अरे भई, तुम हमें खुदा के हवाले छोड़ो, दुआ सलाम करो और जाओ, कभी-कभी कॉंग्रेस के महात्मा गांधी जी खरी बात कह देते थे, वो भी बिलकुल यही कह रहे हैं, नजमुल ने कहा, सुना है कि अब वोट पड़ेगा, अपनी बेरिस्टरी करे कि खातिर बंबई लोट जाई है, और का, तो हम भी सोच रहे हैं कि अपनी गंगोली लोट जाएं, हालाद बिगड़ते जा रहे हैं, यहां जॉन बकसा लाए हैं, उसे तो कोई भी लोट सकता है, पर गंगोली की हमारी जमीन तो कोई नहीं लोट सक गया, वहां वाइसराय माउंट बेटन और मुहम्मद अली जिन्ना मौझूद थे, उनकी तरफ देखते हुए माउंट बेटन ने कहा, आप कल तक अपनी मुस्लिम लीक से मश्वरा करने में मुझे कम से कम एक हफता लगेगा, जिन्ना ने कहा, देखिए मिस्टर जिन्ना, फैसला लेने में इतना वक्त बरबाद नहीं किया जा सकता, लगता है आप हमसे ज्यादा जल्दी में हैं, आप जो भी कहें, देखिए अचसन 1947 के जून महीने की दो तारीख है, और कल 3 जून को भारत के विभाजन की घोशना में कर देना चाहता हूँ, आप पाकिस्तान मां पाकिस्तान कभी नहीं बन सकता, लेकिन ब्रिटिश क्राउन तश्तरी में पाकिस्तान रख कर आपको पेश कर रहा है, अब आप क्यों है चक रहे हैं? जिन्ना साहब खामोश रहे, वो कुछ नहीं बोले, कल की मीटिंग में पाकिस्तान की तरफ से पंडित नहरू, सरदार पटेल और आचारे करपलानी मौझूद रहेंगे, सिखों के नुमाइंदे बलदेव सिंग भी मौझूद होंगे, आपके साथ लियाकत अली खान और अब्दुल रब निश्तर मुस्लिम लीग की नुमाइंदगी कर रहे होंगे, आपके सामने उनकी बोलने की हिम्बत नही कह सके, तो आप किसी भी अंदाज में अपने सिर को थोड़ी सी जुमबिश दे दें, उजुमबिश के मानी क्या है, ये मैं तै करूँगा, जिन्ना साहब ने माउंट बेटन की तरफ देखा और महसूस किया, कि शतरंज की अपनी बाजी में वो अंग्रेजी सामराज्य की स चुटे मुटे अपमानों और प्रती इस परधात्मक एहंकार से जन्मी खलिश कैसे एक चुनाती बन जाती है, और वो कौम के सपने को तोड़ कर जाती मुकाबले को छुपाते हुए, अपने तरफदारों को कैसे एक विकलांग और धर्मांध सपना सौंप देती है, वक्त उनकी रूह की मुलाकात गोपाल कृष्न गोखले की रूह से हुई थी, दोनों रूहें सिर्फ एक दूसरे को ताक्ती रही, फिर ये तो इतिहास का तकाजा था कि सन 1947 की तारीख तीन जून को जिन्ना की रूह को लोटना पड़ा, और जब मांट बेटन ने इंडिया के वि उद्रा में बैठे रहे, उसी वक्त अदीब ने देखा कि गंगोली से घबराया हुआ राही मासूम रजा उसकी और तूफान की तरह भाकता चला आ रहा है, अदीब ने उसे बाहों में लेकर संभला और पूछा, क्या हुआ, राही की हाफ्ती सांसों ने थोड़ी सी रहत हुए बताया, सुनो सुनो, वो 8-10 साल का बच्चा दुलन क्या नारा लगा कर घर में दाखिल हुआ है, लेके रहेंगे पाकिस्तान, और कैसे लेबे पाकिस्तान, फुनन मिया ने आँखें तरेर कर सवाल किया, अलिगड बालन से दुलन ने कहा, तो कुलसुम ने टीप काली शिरवानी वाले, वो उंगलियों में सिग्रेट दबाये हाथ गुमा गुमा कर मिया लोग को बता रहे थे, कि कुरान शरीफ में कहा कहा अल्ला मिया ने मुसलिम लीग को वोट देने का होकम दिया है, और उधर आम के बाग में कथा चल रही थी, तीन बरस पहले बेवा होने के बाद मुसल्मान हुई नज्जो भुगा बोली, तिलगधारी पंडित ने बताया कि तब भगवान कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि हे अर्जुन, हूँ तो मैं हूँ, मेरे सिवा कोई और नहीं है, और आज गीता का वही मुरली मनोहर भारत के हर हिंदु को पुकार कर रहा है कि उठो और गंगा जमुना के पवित्र तटसेन मलेच मुसल्मानों को हटा दो, हियां से हटके हमनी कहा जाये के पड़ी, पंडित जी का एलान सुनने के बाद एक अधेर मुसल्मान बफाती ने अपने हिंदू लगोंटी आयार से पूछा, दोनों बच्पन के ग किनारे से हटाये दिया जाये, तो हटाना तो पड़ेगा, जिन्ना सहाब का पाकिस्तान तो बनी रहा है, आराम से जिन्दगी काटे की खातिर उदर ही चला जा, तुमने तो कह दिया कि चला जा, लेकिन पाकिस्तान जाये का किराय भाड़ा भी जुट गया, तो भी हमार खे पाकिस्तान जाई अब चाहे कुरान शरीफ का आयत बुले यह तुम्हारी गीता की किसन भगवान हम तना जाई बे पाकिस्तान इसी समय दूसरी आलमी जंग के बाद तन्नू मेजर हसन बनकर गंगौली लोट रहा था सुना तो उसमें भी यही था कि अगर बटवारा हुआ त इडली के मोर्चे पर दुश्मनों ने उसे युद्ध बंदी बना लिया था इसलिए उसके छूटने और लोट आने में बहुत देर हो गई थी नील के पुराने गुदाम को देखकर उसकी आखें भराई फिर उससे एकके पर बैठा न गया वो एकके से कूट पड़ा एकके आम बाड़े में जलने वाली पेट्रोमेक्स की रोशनी छांक रही थी दालान में दो पलंग थे और उनसे मिली हुई कपड़े की कुछ आराम कुरसियां पड़ी हुई थी उस दालान को देखने के बाद तन्नू के लिए धीरे-धीरे चलना असंभव हो गया फुसुचा अ सल्लो का जिक्र भी हुआ दादा जवाद मिया अपनी दाड़ी भटकारते हुए आए छोटी दा रब्बन भी तो थी ही भीतर गया तो उन्होंने उसे लिप्टा लिया सल्लो की मा सकीना ने चटा चट उसकी बलाएं ली फिर सल्मा को ब्रा सैयदा उम्मे लेला कनोज रबा और अंत में छोटी दद्दा ने उसे देखते हुए पूछा अच्छा अब तनी बतावा के लड़ाईया विलकुल खतम हो गई के काउन कोर का सर बाकी है अब ही जी लड़ाई बिलकुल खत्म हो गई तन्नू ने छोटी दद्दा को पूरा दिलासा दिया सुबह उठा के उस जलूस में कई हिंदू लड़के भी थे और वो भी गला फाड़ फाड़कर मुस्लिम लीग को जीने की दुआएं दे रहे थे ये कौन किसम का पाकिस्तान बन रहा है भाई तन्नू ने उसकुराते हुए पूछा तो लड़के नारे लगाते बसवाडी की तरफ उत्त को आदाब किया वहां उत्तर पट्टी के तमाम लोग मौजूद थे साथ ही मौजूद थे अलिगर से आए काली शेरवानी वाले दो लोग बाची चल ही रही थी काली शेरवानी बोल रही थी और सबसे बड़ी बात तो यह है कि दुनिया के नक्षे पर एक और इसलामी हुक कि दूसरी शेरवानी ने कहा सुनिये कि बलाग अला की रसी को मजबूती से पकड़िये आज उस रसी का नाम मुहम्मद अली जिन्ना हैं आप अल्ला की ताकत हैं उठिए और कहिए कि आप पाकिस्तान बनाना चाहते हैं तन्नु खिल खिला कर हस पड़ा काली शेरवानी उन लीग के अलावा और किसे वोट दे सकता है कन्नु ने शेर्वानियों से कहा ये सब तो सरकार परस्ती की वज़े से लीग को वोट देंगे लेकिन आप अनपड्ड मुसलमान कुल्सुम का वोट नहीं ले सकते वो अपने बेटे का सही नाम नहीं ले सकती वो मुम्ताज को मुंताज कहती है वो बहुत शरीफ लड़का था आप उसे क्या जाने वो स्वामी सहजानन्द और राहुल संक्रत्यायान के किसान आंदुलन में शामिल था वो कासिमाबाद के थाने पर गोली खाकर मर गया मैं तो किसान आंदुलन की लड़ाई की वक्ति यहां था नहीं मैं तो बरतानिया की फौज में था सुना है कि आंदुलन के दौरान मुम्ताज बड़ी भादुरी से मरा यानि जब उसे यकीन हो गया कि लगी हुई गोली खाकर वो बचेगा नहीं तो मौत के डर से वो रोया या अस्पताल ले जाने के लिए गिड़ गिड़ाया नहीं उसने फाइरिंग के दौरान भागते हुए एक आदमी का दामन पकड़ लिया और कहा ए भाईया गंगौली जईयो तो कहदियो हमरी अम्मा से कि हम मर गए किसान की इस बेसूत शहादत को आप नहीं समझ सकते कदी हो हमारी अम्मा से कि हम मर गए इस संदेसे में छुपे धर्ती के दर्द को आप नहीं समझ सकते आपके जिन्ना साहिब मलबार हिल की जो इमारत छोड़ कर पाकिस्तान जाएंगे तो बेहतर इमारत बनवा लेंगे अगर वो चाहेंगे तो अपनी बीवी रती की कबर उखाड़ कर पाकिस्तान ले जाएंगे क्योंकि उनका कोई रिष्टा जमीन से नहीं है लेकिन कुलसुम तो इस जमीन में सदियों से दफन पुर्खों और कासिमबाद थाने पर मरे अपने बेटे मुंटाज की कबर उठा कर पाकिस्तान नहीं ले जा पाएगी अगर सारी कबरें ले गए तो हिंदुस्तान का पूरा आंगन उखड जाएगा तब मुसल्मान को कटा फटा मुल्क मिल जाएगा लेकिन वो घर आंगन से महरूम रह जाएगा क्या यही चाहते हैं आप लोग बोलिए क्या यही चाहते हैं आप लोग काली शेरवानियों के पास कोई उत्तर नहीं था तन्नू और भड़क उठा आप जान का डर बैदा कर रहे हैं डर की यह फसल हमी को काटनी पड़ेगी इसलिए मैं बहुत डरता हूँ डरने की क्या जरूरत है आखिर आप मुहम्मद बिन कासिम के वारिस हैं काली शेरवानी ने जुमले बाजी का दाव चला मैं वोटर नहीं हूँ तन्नु ने काली शेरवानी की बाद काटी मैं मुसल्मान हूँ लेकिन मुझे इस गाउं से मुहबत है क्योंकि मैं खुद ये गाउं हूँ मैं नील के इस गोदाम, इस तालाब और इन कच्चे रास्तों से प्यार करता हूँ मौजूद लोगों ने तन्नु की ओर देखकर जैसे हामी भरी मैदाने जंग में मैंने मौत का तांडव देखा है जब ये मौत बहुत करीब आ जाती थी तो मुझे अल्ला जरूर याद आता था लेकिन मक्कए, मुज़मा या कर्बलाय, मुळला की जगह मुझे गंगौली याद आती थी और मैं ये सोच कर जला जाता और रोने लगता कि अब शायद में नील के गोदाम पर बैठ कर गन्ना नहीं खा सकूँगा और अब शायद मुझे आठवी की मजलिस का हलबा नहीं मिलेगा, अल्ला तो हर जगह है फिर गंगौली और मक्का और नील के गोदाम और काबे हमारे पोखरे और आबे जमजम में क्या फर्क है आप ही जैसे लोग हिंदुस्तानी मुसल्मान को हिंदूओं के हाथ बेच डालेंगे, काली शेरवानी बिगड गई, आपको शर्म नहीं आती आप मक्का शरीव से जटियल गाओं का मुकाबला कर रहे हैं जी हाँ, कर रहा हूँ तन्नु ने कहा, और मुझे शर्म भी नहीं आती और शर्म आये क्यों गंगौली मेरा गाओं है मक्का मेरा शहर नहीं, ये मेरा घर है और काबा अल्ला मिया का खुदा को अगर अपने घर से प्यार है तो क्या वो माज अल्ला ये नहीं समझ सकता कि हमें भी अपने घर से उतना ही प्यार हो सकता है ए बेटा, तू तो कुफर बोल लग गयो हकीम साहब ने बिगड कर कहा इका कहरा है बेहराम जा दे काबा फिर वो काबा है वेटा मैं कब कहता हूँ कि वो काबा नहीं लेकिन लाहॉर तो काबा नहीं है ना उसने सवाल किया देखिये चाप जो कुछ मैंने बाहर देखा है वो आपने नहीं देखा इसलिए जो कुछ मैं देख सकता हूँ आप नहीं देख सकते नफरत और खौफ की बन्याद पर बनने वाली कोई चीज मुबारक नहीं हो सकती मुबारक हो अब्दुलरब निश्टर ने वाइसराय की कमरे में कॉन्फरेंस मेज पर पड़ी शकरदानी में से कुछ दाने उठा कर लियाकत अली खान के मुँ में बतौर मिठाई रख दिये मुबारक हो चिन्ना साहब ने खामोशी से जेट सिगरेट होलडर निकाला और कैरवेन इस सिगरेट उसमें लगा कर चुप चाफ पीने लगी भंगी कॉलमी शाम हो रही थी प्रार्थना सभा से पहले गांधी जी टहल कर लोटे थे एक स्वैम सेविका जहमे से उनके भीगे और ठके पैरों की धूल साफ कर रही थी तभी एक अधेड खदरदारी ने आकर सूचना दी बापू विभाजन हो गया है गांधी जी ने गहरी सांस ली अपना ठका पैर खीच लिया फिर सूखे गले में घूट सा लेकर वो धीरे से बोले अच्छा होता वो मेरे शरीर को बांट लेते पीश्वर उन्हें सदबुधी दे कहकर उन्होंने आकाश की तरफ देखा जैसे बापू कह रहे हो गलत फैसलों से हिंसा उपजती है और हिंसा से अप संस्कृतियां और रख पात उसकी अदालत के दर्वाजे पर तभी रख सनी दस्तके पढ़ने लगी वो दस्तकों से परिशान था परिशान नहीं पागल और ठिर दस्तकों पर दस्तके उत्तर पश्चिमी सीमांत से भाग कर आए परिवारों ने दस्तक दी उनकी आहों और कराहों ने दस्तक दी अदालत ने पूछा तुम कौन हो उन्होंने उत्तर दिया हम कश्मीर में हिंदू हैं पर हिंदुस्तान में कश्मीरी कहलाते हैं तभी उत्तर पूर्व से तड़ तड़ाती एक गोली आई, उल्फो आउगरवादियों ने दस्तक दी, चाय बागान से ही दस्तक आई थी, तब तक सन 1984 की विधवाएं दस्तक देने लगी, दक्षिन के नकसल पंथियों ने दस्तक दी, साथ ही मेहम चुनाओं के 20 मुर्दे द दस्तक देने लगे, बटाला बस कांड की लाशें चीखने लगी, फिर लोग सभा ने दस्तक दी, पिछले एक साल में जो 10 हजार लोग सांप्रदाइक दंगों में मरे थे, वो खड़े होकर शोर मचाने लगे, लोग तंत्र भाली के समर्थक, नेपाली शहीद, दर्वाजे और दीवारे पीचने लगे, लंका के लिट्टियों ने पीछे से दस्तक दी, कराची के दंगों में मारे गए लोग अभी खड़े ही थे, कि उनकी कतार में ताजा मुर्दे शामिल हो गए, अदालत उनकी बात सुनती, उससे पहले सिमरंजीत सिंग मान तलवार लेकर आ कहा, शाह तो चले गए, शेहनशाही खत्म हो गई, पर ये अब तक शाही इमाम बने कैसे बैठे हैं, दस्तकें देते हाथ हस पड़े, अदालत ने ताकीद की, खामोश, हसी तो खामोश हो गई, लेकिन दस्तकें तो खामोश नहीं होती, और अदालत के एक कोने में पड़े शाह बुद्दीन ने अपनी खासी से दस्तक दी, जो इंडियन मुसलिम नहीं, मुसलिम इंडिया पत्रिका निकालते हैं, और अपनी इंसाफ पार्टी का शव सीने से लगाए हुए थे, अदालत ने शाह बुद्दीन से पूछा, तुम यहां कैसे, इन दिनों मेरी हालत बन गई थी, तभी दहार दहार कर विश्व हिंदू परिशत और बजरंग दल के नेता दस्तक देने लगे, राम जन्म भूमी मंदिर बन कर रहेगा, बलकि हम कृष्ण जन्म भूमी और काशी विश्विनात के मंदिर को भी मुक्त करा के दम लेंगे, लेखक की अदालत ने खेडा का शव हाजिर हुआ, वो शव छे गोलियों से चलनी था और खून से तरबतर, आते ही वो चीखने लगा, मुझे दो पहर डेड़ बजे मारा गया है, मुझे बटमालू इलाके में लाया गया, कार से उतार कर मुझे चलनी कर दिया गया, रूबिया सईद का बाप तो आदाब, एक और दस्तक पड़ी, अदालत ने मुड़ कर कहा, आदाब, और आगे पूछा कि आप कौन सी दस्तक हैं, जी मुझे प्रोफिसर मुशीर उलहक कहते हैं, मैं कश्मीर उनिवरसिटी का वाइस चांसलर था, इससे पहले जामिया मेलिया दिल्ली में था, मैं इस्ल अदालत को आकर बताया, कि बड़ोदा गुजरात में हुए दंगों के मुर्दे दस्तक दे रहे हैं, उनमें एक अदमरा घायल भी है, जो कभी भी मर सकता है, हाँ तो पहले उसे मरने दो, मेरे पास जिन्दा या अदमरों के लिए वक्त नहीं, मुझे मुर्दों से अदालत ने अरदली को छाड़ दिया, अरदली तम-तमा उठा, अगर आप जिन्दा और अदमरों की बात नहीं सुनेंगे, तो मरने वालों की तादात बढ़ती जाएगी, खून बतोरने से काम नहीं चलेगा, खून का खुला हुआ नल बंद कीजिए, ये लगातार बह रह है, चुप, अदालक चीखी, मैं चुप नहीं रहूँगा, अरदली को सियासत चुप करा सकती है या पुलिस, लेकिन आप लेखा कोकर चुप करा रहे हैं मुझे, लानत है आप पर, अरदली भभग उठा, अदालक ने फौरन अपनी गलती मन्जूर की, मैं माफी चाहता महमूद, लेकिन ये रोने के आवाज कैसे आ रही है, ये दस्तक मुझे परिशान करती है, ये बेगम मुशीर के रोने की आवाज है, लेकिन मुशीर साहब तो यहां खड़े है, कंधे पर अब्दुलगनी की लाश लादे हुए, तुमें नजर नहीं आते, अदालक ने पता नहीं था, फिर उनके दामाद अब्दुलसलाम ने धीरे धीरे उन्हें बताना और समझाना शिरू किया, आखिर लाश जब जामिया पहुँच गई, बेगम मौत को मनजूर नहीं कर सकी, बोली, डॉक्टर को बुलाओ, ये जिन्दा है, बस तभी से बेगम रो रही है तो उन्हें बताओ कि मौत को मनजूर करें, जो कुछ भी मुर्दा हो जाता है, उसे जल्दी से जल्दी मनजूर करने से ही दुनिया बदलती है, अदालत ने कहा, तब ही खून के दो बम अदालत में फट पड़े, सब सरा बोर हो गए, आखिर खून से तर बतर अपना मूँ पोचकर अदालत ने पूछा, ये खून के बम कब से बनने लगे, जब से आजादी मिली, आजादी कब मिली, अदालत ने पूछा, अरदली ठटा कर हस पड़ा, शर्म कीजी अदीब आलिया, अदालत खोल के बैठे हैं, पर अदालत के पास जो मामूली जानकारियां होनी च जूठा कहा था, इस बार अदालत ठटा कर हस पड़ी, लेकिन इस दौर में भी तो जामा मस्जित का शाही इमाम आजादी को जूठा कहता है, ये अब तक नहीं बदला और न वक्त को बदलने देता है, ये नहीं बदलने देगा, क्योंकि ये जाहिल हिंदुस्तानियों का स जाहिलों की कमी नहीं इस मुलक में, इन जाहिलों की फसल कब बोई गई? अदालत ने पूछा, तो एक मुर्दा करहता हुआ उठ खड़ा हुआ, सरकार, ये फसल सन 47 में बोई गई, इस फसल को खून से सीचा गया, भागलपुर का एक मुर्दा बोल उठा, मेरट, एहमदा के दाने हैं, नहीं, एक नौजवान मुर्दा चीखा, ये होंगे, मैं नहीं, मेरी नसल खालिस हिंदुस्तानी है, मैं सन 47 के बाद पैदा हुआ हूँ, और अब भागलपुर में मारा गया हूँ, और तुम? अदालत ने दूसरे नौजवान से पूछा, तमीज से बात कीज जीए, मैं मुर्दा नहीं, शहीद हूँ, मुझे पुलिस ने मांड इलाके में मारा है, तुम वहां क्या कर रहे थे? मैं खालिस्तान बना रहा था, तब ही कराची का एक मुहाजिर खड़ा हो गया, मैं भी मारा गया हूँ, क्यों? क्योंकि मैं पाकिस्तान में पाकिस्तान तो क्या, सन 47 में पाकिस्तान नहीं बना? बना? लेकिन वो तो जुग्राफिय की बात है, हमारे दिमागों और दिलों में पाकिस्तान का जो नक्षा बनाया गया था, वो अभी पूरा नहीं हुआ है, वो कभी पूरा नहीं होगा, तशूल पकड़े एक मुर्दे ने तेज, तल्ख गुर्राती आवाज में कहा, अब भारत अखंड होगा, और उसमें नारा लगाया, राम, कृष्णा और विश्वनात, तीनों लेंगे एक साथ, तभी खून के कई बम एक साथ अदालत में फटे, और सारे लोग एक बार फिर खून से नहा गए, इस बार खून में इ लेकिन फिर भी मुझे मारा गया, मुझसे कहा गया कि अपनी घडी का वक्त बदलो, इसे पीछे करो, और सुईयों को पाकिस्तानी वक्त पर लाओ, क्या वक्त को पीछे करने से पाकिस्तान बन जाता है, अदालत ने पूछा, मुझे नहीं मालूम, पर मुझसे कहा गया कि स तो मुशीर साहब आप कश्मीरी बंडित हैं अदालत ने जानना चाहा जी नहीं मैं मुसल्मान हूं पांच वक्त की नमाज पढ़ता हूं नमाज पढ़ने ही जा रहा था जब मुझे किटनेब किया गया और दूसरे दिन मार गिराया मुशीर साहब बोले हुजूर आपने ठी नहीं हमारी गुलामी का इतिहास अंग्रेजों के आने से शुरू होता है भागलपुर का एक उठा चलाया अंग्रेजों ने हमारी सल्तनत भाग्तु शाह जफर से चीनी थी वो जब गए तो उन्हें हमारी सल्तनत हमें देख कर जाना चाहिए था भाबर तो गाजी था त्रिशूल धारी भबक उठा ये गलत है मेरत का एक अधेर चीखा ये सही है त्रिशूल धारी और भड़का अदालत में अजीब सा हंगामा बर्पा हो गया मुर्दों की आखें दहशत से भर गई वो बदन पर जमें खून के ठके उचेड़ने लगे उचेड़ने के साथ आया तुम्हारा तो खून हो चुका ये बाबर की रगों से आया है त्रिशूल बहुत जोश में था उसके जोश से औरों के चहरे काले पढ़ते जा रहे थे सरकार जब तक बाबर का नाम लिया जाएगा सदियों का खून रिस्ता रहेगा अर्दली ने अदब से कहा रास्ते की तलाश तो उसे खुद करनी थी और अपने समय में करनी थी समय को वो सिकोड सकता था आखिर अपने दिमाग पर जोड डाल कर उसने हुक्म दिया बाबर को अदालत में हज़र किया जाए अर्दली हुक्म की तामील के लिए चल पड़ा मुर्दों के चहरे पीले पढ़ने लगे ये तो भयानक है लेकिन ये सच नहीं है बाबर बोला कैसे कोई सबूत पहली बात तो ये कि जो गजेटियर कनिंगम का लिखा बताया जाता है वो मेरे बाबर नुमा के गुमशुदा पन्नों की ही तरह गुम हो चुका है हैं जी और मैं इस अदालते खास में ये सच्चाई भी सामने रखना चाहूंगा कि खुद अंग्रेज अफसर नेविल ने फैजाबाद गजेटियर में लिखा है सन 1879 में फैजाबाद अयोध्या की कुल आबादी 9949 थी और सन 1881 में उसी की आबादी 11643 थी यानि 12 वरसों में करीब 2000 आबादी की बढ़त हुई अधीब आलिया आप खुद सोचिए कि मेरे वक्त यानि सन 1528 में उस इलाके की आबादी क्या रही होगी तब एक लाख 74 हजार हिंदु कैसे मारे जा सकते हैं इसलिए ये बात साफ होनी चाहिए कि अंग्रेजों ने हमारे मुलक हिंदुस्तान के साथ क्या खेल खेला है अध जबान में तुजू के बाबरी मौजूद है उससे आपको असलियत का पता चल सकता है उसे पढ़ लीजिए मैं लेखक हूं इस दौर में मेरे पास लिखने पढ़ने का वक्त नहीं बचा है वो जमाने लद गए जब तुम लड़ाईयां भी लड़ते थे और आराम से बैठ अपरेल 1528 को अवद के जंगलों में शिकार खेलने के बार तुम आयोध्या गए थे या नहीं और वहां एक हफते ठहरे थे या नहीं कता ही नहीं आप ही सोची हुजूर बरसों बाद मेरी बेगम मेहम बेगम और मेरी बिटिया गुलबदन काबल से आगरा आ रही थी पहली तो गुलबदन के हुमाईयो नामा से ये तफसील पढ़ सकते हैं फिर तुमने पढ़ने की बात की तुमें एक अदीब की तोहीन कर रहे हो अदालत ने बाबर को डाटा मैं माफी चाहता हूँ बाबर बोला तो गुलबदन से पूछ लीजिए अर्दली ने अदालत के कान म कुछ कहा तो अदालत ने सिरहिलाया और आदेश दिया गुलबदन बेगम को हाजर किया जाए फिर बाबर की तरफ मुखातिब होकर कहा तुम्हारी बेटी गुलबदन बेगम से ही जानना बहतर होगा कुछ ही देर में अर्दली ने गुलबदन बेगम को हाजर किया उसने खुस्ते ही अपने अब्बा हुजूर को आदाब किया और सिसकने लगी मुझे क्या मालूम था कि मेरा हिंदुस्तान इस तरह गारत हो जाएगा और आपको इस तरह कलंकित किया जाएगा गुलबदन बोल रही थी कि अदालत ने प्रिशिंसा में कहा गुलबदन तुम तो में हिंदुस्तान बुलवाया था मेरा बड़ा भाई होमायू तो दो साल पहले ही अब्बा हुजूर के साथ चला आया था मैं अपनी मां मेहम बैगम के साथ अपने दूसरे भाई बहनों और बड़ी छोटी अम्मियों से पहले हिंदुस्तान पहुँची थी अब्बा के साथ 9 अप्रेल 1528 को अलीगड पहुंची अब्बा हुजूर हमें लेने के लिए आग्रा से अलीगड के लिए पैदल ही चल पड़े थे आग्रा से चार मील दूर महम नाना चाके घर के पास मिले थे वहां से गोड़े पर सवार नहीं हुए पैदल ही हमारे काफिले के साथ में दाखिल हुए यह तारीख 10 अप्रेल 1528 थी अब्बा हुजूर मेरी अम्मी के साथ वक्त गुजारना चाहते थे इसका तारीख या इतिहास से क्या लेना देना अदालत ने कहा ताज्यूभ है आप अदीव हैं अदालत लगाकर बैठे हैं और इनसान के जजबात से कत्र रहे हैं एक शक्स चाहे वो शेहनशाय ही क्यों नहों क्या वो इनसान नहीं होता क्या उसके दिल में प्यार और मुहबत के जरने नहीं फूटते आप इतना भी नहीं समझते तीन महिने जी हां तीन महिने अप्रेल 10 से लेकर 10 जुलाई 1528 तक अब्बा हुजूर ने आग्रा का एक तख्त बनवाया था जिस पर बैठ कर ये अपना इतिहास खुद लिखते या लिखवाते थे तो क्या बाबर तुम्हारे अब्बा हुजूर अयोध्या से आगे शेख बायाजित का पीछा करते हुए जौनपूर, बकसर, चौसा और सारं तक बिहार में नहीं गए थे वो कैसे जा सकते थे ये तो हमें लेने आगरा लोट चुके थे अब्बा हुजूर की जो फौजें शेख बायाजित का पीछा करती हुए जौनपूर, बकसर और चौसा तक गई थी उनके सेना पती मुहम्मद अली जंग जंग थे अब्बा हुजूर तो हमें लेने लोट आ ये धौलपुर से सीकरी लोटे अगस्त 1528 के पहले हफ्ते में और वहां से अब्बा हुजूर आगरा वापस आ गए सितंबर 15 सन 1528 के आसपास तो अब जो बाबर नामा के फटे हुए पन्ने हैं उनकी जगा आप मेरे हुमायू नामा के पन्नों को रख सकते हैं और जान सकत हैं कि अब्बा हुजूर कहां थे मैं जोर दे के कहना चाहते हूं कि अब्बा हुजूर के लिए ना तो आयोध्या कोई खास शहर था और नहीं वो वहां गए थे जिन तीन महिनों अप्रेल मई जून 1528 ये हमारे साथ थे उस दोरान ये पंजाब में सिरहंद तक गए थे क् कि लाहुर के इमाम ने अब्बा हुजूर के खिलाफ बगावत की थी अब्बा हुजूर ने सिरहंद में बैटकर कंबर अली अरगन को हुक्म दिया था कि वो लाहुर के इमाम शेख शराफ और उसके साथियों को पकड़कर आगरा दर्बार में हाजिर करे इस वक्त तक तो मुसल्मान ही मुसल्मान से लड़ रहा था हर मुसल्मान चाहे वो शेहनशाह हो सिपाह सालार या सूबेदार इस मुलक के हिंदूों के बगएर अपनी सल्टनत काहिम नहीं रख सकता था और फिर अफगानी मुसल्मानों को शिकस्त देने के दौर में अब्बा हुजूर के पास वक्त कहा था कि या युद्या जाते और किसी मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनवाते जब अबा हुजूर ने हिंदुस्तान पर आखिरी हमला किया तो मजहब ये धर्म का सवाल ही नहीं था वो तो सल्टनत की लड़ाई थी और मुसल्मान खुद मुसल्मान से लड़ा मैं दंत धावन कुंड का पहला महंत छत्रदास हूँ मुझे पता चला कि बाबर आपकी अदालत में हाजिर हुए है इसलिए मैं समाधी से निकल कर अपने बाश्या का दर्शन करने आया हूँ ये दंत धावन कुंड क्या बला है और कौन सी जगा है ये बला नहीं ये जगा वहीं आयुध्या में है जहां राम चंदर जी दातोन किया करते थे यहीं भगवान गौतम बुद्ध ने सोलह चतुरमास बिताए थे और यहीं चीनी यात्री वेंसांग आया था अपने यात्रा विवरण में उसने खुद इस कुंड का उलेख किया है आज भी आयुध्या म मतलब है बाबर अयोध्या आया था जहिरुद्दीन मुहमद बाबर बाच्शा थे तब बाच्शा खुद नहीं उनकी महरबानियां आया करती थी तब कि बाच्शा आज के नेताओं की तरह नहीं थे कि 10-10 रुपे बांटने पहुंच जाएं आज भी हम दंत धान कुंड के इलाके का लगान वसूल करते हैं और माल गुजारी नहीं देते बाबर के ताम पत्र और अंग्रेजों की सनद के तहट हमें आज भी ये माफी नामा मिला हुआ है तुम्हारे उपर बाबर ने क्या उककार किया इससे हमें लेना देना नहीं तुम ये बताओ कि बाबरी मीर बाकी ताशकंदी ने करवाई हो महंत छत्रदास बोला मीर बाकी के गाउं सने हुआ में उसके वन्चज आज भी मौजूद है आप उनसे मालूम कर सकते हैं अच्छा तो अदालत को कुछ देर के लिए स्थगित किया जाता है मुर्दों में हडकंप मच गया दस्तकें फ हला क्या है तो अर्दली ने उनको सारी जानकारी देते हुए कहा हुजूर यह असम के मुल्की यानि धर्ती पुत्रों का आंदुलन है इस तरह का पहला आंदुलन आंद्र प्रांत में शुरू हुआ था धर्ती पुत्रों या मुल्कियों की तर्ज पर यही आंदुलन लेक वो चीखने लगे आप इस तरह अदालत मुल्तवी करके नहीं जा सकते आखिर अब एक ही तो अदालत रह गई है नहीं तो मुल्क की ज्यादा तर अदालतें बेकार हो चुकी हैं कच्चे कानूनों की वज़े से लाचार हैं अदीब ने उन्हें जैसे तैसे समझाया तब किसी स्टेशन की दीवार पर लिखा हुआ नारा सामने खड़ा था बोला फैजाबाद अयोध्या आये हो तो पहले से पढ़ो लिखा था अपने धर्म स्थानों का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान बजरंग दल्म तुम कहां से आये हो उसने नारे से पूछा मैं दिल्ली से तुम कहां के रहने वाले हो मैं रहने वाला तो दिल्ली कंवं मेरा जन्म गोरख आश्रम गो रह पूर में हुआ है नारे ने उत्तर दिया तुमわかेजा बाद और यहीं पर सब्सक्राइब थे हैं मुझे पना नहीं देते जी हाँ ज़यादतर मैं मेर बांकित ताशकंदी के घर जा रहा हूं। अभी तो आग्या दो लौट कर तुमसे भी बात करूंगा नारा खुद ही चीखने लगा अपने धर्मिस्थानों का आपमान, नहीं सहेगा हिंदुस्तान, नहीं सहेगा हिंदुस्तान। अधीब जब स्टेशन से बाहर आया तो रिक्षा और आटो वालों की भीड ने उसे घेर लिया, तभी उसने करिश्मा देखा कि वो नारा आसमान में बादलों की तरह गुमडने लगा कुछी देर में अंधर चलने लगा और रेजगारी और नोटों की भारिश होने लगी, अंधर इतना तेज था कि रेजगारी और नोट अयोध्या की ओर उड़ते चले जा रहे थे, कुछ गिर पढ़ते तो गरीबों के हाथ आ जाते, बाकी उड़ते हुए सर्यू की दिशा जा रहे थे, मुसल्मान औरतें बुरका पहने बाजारों में खरीद फरोख्त कर रही थी, या चूड़ियां पहन रही थी, हिंदू मनिहार उनकी नाजुक कलाईयों में चूड़ियां पहना रहे थे, और वे बुरके का पल्ला उठाए, खुले मूँ उनके सामने बैठी थ बाजार खाने पीने की चीजों और रेडी मेट पोशाकों से भरे हुए थे, वहाँ ना हिंदू दुकाने थी, ना मुसल्मान दुकाने, वहाँ सिर्फ दुकाने थी, गंदगी और भीड उतनी ही जितनी की पूरे हिंदुस्तान में है, और पोशाकें भी सब वही जो सब प रही थी, विजनम गुट्टी बेच रही थी, लाल तेल और दूद की पूतलें बेच रही थी, नौजवान उन दीवारों से मोटर साइकलें या टीवी खरीद रहे थे, सुन्दर और ओरतें होठों की लाली और ब्रेसरी खरीद रही थी, और नपुनसक लोग उन दीवारो में बैठे, गुप्त रोगों के हकीमों और वैदों से दन दनाते जोश और मरदानगी की दवाओं की खरीद फरुक्त कर रहे थे, सब बच्चों के खिलोने एक से थे, काठ और प्लास्टिक के खिलोने, रबर की छोटी छोटी चपलें, वही नीली, हरी, अबादामी, किसी में उनकी चपलें, या खिलोने, या दूद की बोतलें, उनकी निपलें या उन्हें साफ करने के ब्रुश अलग-अलग नहीं बनाये थे, उनकी जिदों के ढंग भी एक जैसे थे, वे वैसे ही अपनी मा की चूडियों भरे हाथ खीच रहे थे, और अपनी पसंद की दुका की ओर ले जाना चाहते थे, सब उसी तरह पत्ते पर चाट खा रहे थे, और पान खाके बुरके वाली सुंद्रियों के होट उसी तरह हलके गुलाबी से रचे हुए थे, जैसे गुड़हल के फूल, उसे विश्वास नहीं हो रहा था, क्योंकि वो तो कुछ और देखने आय था, ये सब देखकर उसकी आँखें फटी रह गई, भागा भागा वो जन मोर्चा अखवार के दफ्तर में घुस गया, ये पूछने कि आपने ये सब देखा है, सच है या किसी चमतकारी ताकत ने अपना माया जाल फैला रखा है, क्या यही फैजाबाद है, या वो किसी द अबबरे के पास से गुजर ही रहा था कि एक नहायत सूखे से पिंजर हाथ ने उसका कंधा थाम लिया, वो घबरा गया, मुड़ के देखा तो देखता ही रह गया, उसकी परदादी की तरह बूढ़ी और नहायत खूपसूरत एक औरत उसके सामने खड़ी थी, उसके बाल चहरे पर सर्यू की लहरों जैसी जुरियां, उस बूढ़ी ने पूछा, नहीं पहचाना, मैं फैजाबाद की बहु बेगम हूँ, मैं तो नहीं गई अपना फैजाबाद छोड़ के, वो चला गया, अपनी राजधानी भी लखना उठा ले गया, मैंने कहा जा, तू ही मेरा केला बेटा नहीं है, मेरे हजारों लाखों बेटे हैं, मैं तो फैजाबाद नहीं छोड़ूंगी, दादी, आप रहती कहा है, अरे, तुझे इतना भी नहीं मालूम, मैं इसी मकबरे में रहती हूँ, यहीं दफन हूँ, मैंने देखा कि तू यहां से गुजर रहा है, तो स सोचा कि तुझे मिल लू, सदियों बाद यह मन किया कि तुझे देख लू, तो अमीर खुसरों के खांदान से है ना, अधीब है ना, हाँ, मीजान अधीब हूँ, अमीर खुसरों एटा के थे, मैं मैंनपुरी का हूँ, तीस मील का फासला है, तीस मील क्या होता है, अधीब तो सदियों का फासला तै करता है मेरे बेटे, वालमिकी व्यास, काली दास कबीर और मीरा भी तो उसी खांदान के बुजर्ग हैं जिसका तू वारिस है और इससे पहले कि वो कुछ भी बोले, वो खुद ही बोलती गई मैंने तुझे देखते ही पहचान लिया तुलसिदास भी उसी खांदान का था खुसरो तो एटा में रहता था पर तुलसिदास यहीं रहता था अयोध्या में, तू भी यहीं रहे क्यों भटकता है गाउं गाउं सूबा सूबा, तू बैठके लिख तेरा लिखा सदियों के पार जाएगा सब के पास जाएगा इस उम्र में तेरे माथे पर ये लकी रहे आँखों में धुआ और सांस में इतना गुभार कहां से भाग के आया है तू बता मेरे बेटे, बता दादी, वक्त कुछ ऐसा आन पड़ा है कि मैं कहीं चैन से बैठ नहीं पाता सोच नहीं पाता, लिख नहीं पाता आज कल मैं खून से नहाता हूँ बंदूकों की गोलियां खा के जिन्दा रहता हूँ अरे बेटे हाँ, एक गोली मुझे भी लगी थी अरे पूछो इन कश्मीरी मुजाहिदों का मैंने क्या बिगाड़ा था पर बेटा, तू अपना खयाल रख कोई राजा, महराजा, बादशा, शेहनशा, नेता, प्रधानमंत्री अपने वक्त का जवाब नहीं देगा सब अच्छा या बुरा करके मर जाएंगे जवाब सिर्फ तुझे देना पड़ेगा बहुत खूब, ये भी भूल गए, आप अदालत मुल्तवी करके किसलिये आये थे याद कीजिए और मीर बाकी के गाउं का पता पूछिए ओ, हाँ, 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 उसने कहा और पास से गुजरते आदमी से पूछा आपको मीर बाकी के गाउं का पता है? कौन मीर बाकी? और ये आवाज गूँचती चली गई कौन मीर बाकी? उसने जिस से भी पूछा, उसने यही जवाब दिया उसका पता जब नहीं मिला, तो वो एक छापा खाने में घुज गया वहां सिर्फ दो ही चीजें छप रही थी अयोध्या का रक्त रंजित इतहास और चंदे की रसीद बुकें रसीद बुकों के गठर लद लद कर अयोध्या के मंदिरों में जा रहे थे डाक खानों पर भीड लगी थी राम मंदिर समीतियों भजन मंदियों और नजाने किन किन दलों और परिशदों के एजेंट अपनी अपनी संस्था की रबर मोहरे लिए मनी ओर्डरों से आये चंदे को डाक खाने से वसूल रहे थे आखिर अर्दली जेब से निकला उसने अयोध्या का रग्त रंजित इतिहास पुस्तक में से मीर बाकी का पता खोज कर वो पन्ना उसके आगे बढ़ा दिया सने हुआ गाउं मीर बाकी का गाउं विवरन सामने था फैजाबाद से चार मेल दूर गर्मी कच्चा रास्ता तेज धूप उड़ती हुई गर्म धूल किसी तरह वो गाउं के बीचो बीच पहुँचा गेहूं अभी कटा था खेत खाली पड़े थे खलिहान भरे हुए थे कच्चे पके घरों का गाउं दस बारा बच्चे बाहर खेल रहे थे कोई बड़ा और बुजर्ग नजर नहीं आया तब तक एक बच्ची ने आकर पूछा अबबा से मिलना है कहा है तुमारे अबबा उदर खटिया पे पड़े सो रहे हैं अर्दली ने उन्हें जाकर जगा वो भी पास पॉच गया यहां कोई जानने वाला है क्या कि इस गाउं में मीरबाकी तासकंदी कि सन्य हुआ गाउं है पूछना होए तो तासकंद गाउं में जाकर पूछो यहां का पूछत हो उस बुजर्ग गाउं वाले ने कहा और चपर से उठकर भीतर चले गए फिर व उस मजार के सिराने एक लेंप लगा था। उसने अपने क्रू को आवाज लगाई। फॉरन कैमरा और साउंड वाले आ गए। प्रोडक्शन यूनिट भी सक्रिय हो गया। इस गाउं में कोई और मस्जिद और मजार तो दिखाई नहीं पड़ता। यही होगी मीर बाकी की बन खारत में आग लगाने आये हैं। यह एक मौलवी नुमा अधेड की आवाज थी। आप बिना प्यूछे उपर कैसे चड़े। इजाज़त किस से ली। हैं कौन आप नीचे उतरिये। अखिर आपका मकसद क्या है। इगाम आपका है कि मूँ उठाया और घुज गये। ची खानों का एक गोल भी तहमत संभालता, कुर्ते पहनता, भीड में शामिल हो चुका था। तनाव काफी बढ़ गया था। तब ही दो फरिश्टे बीच में आकर खड़े हो गए। उन दोनों देव दूतों में से एक ने पहचाना। अरे भाई, इता अपने सीतला सिंग वो जानना चाहते थे कि वो सब लोग किस काम से आये हैं। शीतला सिंग ने उन्हें सारा मकसद बताया तो वही मौलवी नुमा अधेर सामने आये और बताने लगे। अब बात ही है साहिब कि हम यहाँ चैन से रहते हैं, पूरा गाउं मुसल्मानन का है, इसमें सिया भी है और सुन्नी भी, आप क्या हैं? जी मेरी पर्चूनी की दुकान हैं और मैं इस ही मस्जिद का पेश इमाम भी हूँ, इहां कोई मीर बाकी ना ही रहा, ना उसका खानदानी कोई है इहां। तो ये मजार बोस ने पूछ लिया, ये तो हमारे सामने वाले के वो बुजुर्ग रहे वो हम सब गाँवाले भी उनको बुजुर्ग मानते हैं, उन्ही का मजार है ये, अब आप ही सोचें का मीर बाकी का मजार और वो की मस्जिद इतनी मामुली होए सकती है, ये तो आग लगाए दी है गलत तारीख लिखने वालों और दिल्ली के अखबारों ने, यहां आ नहीं सोचते कि भारत का का होगा, पहले ही आहिंदो मुसल्मान को लड़वाना चाहा, नहीं लड़वा पाए तो अब सिया सुननी को लड़वाना चाहते हैं, अब तक पानी, शर्बत, बिस्कुट और मूं की दाल मोठा आ गई थी, खातर शुरू हो गई, हम जानत हैं, आ बड़ा सा दीप स्तंभ बना था, उसे दिखाते हुए वो अधेड बताने लगे, इस पर पचासों चराग जलाते हैं हम, जब ताजिया उठाते हैं, इदीप घर है, हम जब हिंदू रहे तब हमार पुर्खन ने बनवाया रहा, अब हम ताजिया उठाते बकद इस पर चरा पहले हम पढ़ लेते हैं, फिर सुन्नी, कोई जगडा ना ही है, पर लोग करवाना चाहते हैं, यह बात पर, वैसे शिया और सुन्नी में फरक क्या है, अधीब ने पूछा, कौनव नहीं बाबु साहेब, एक बुजुर्ग ने कहा, जौन अली को शिद्दत से मानते हैं, त कौन सुन्नी, तब ही चीखती चिलाती च्छाती पीटती एक अधेर औरता गई, सिया सुन्नी सब गए भाड में, एई इमाम साब, मोर बिलकिस को तो तुमने मरवाए दिया, यह का जिम्मेदार है वो अमिरात का बिलाल, यह क्या वारदात है, अधीब के कान खड़े हुए अरदली तब तक इधर उधर मौाइना करके उनके पास आ चुका था, अधालत की जरूरत को समझ कर वो फौरन बिलाल को बुलाने चला गया, पर खाली हाथ लोट आया, खजूर बिलाल का कहीं पता नहीं है, नो वो इस दुनिया में, नो उस दुनिया में, यह कैसे हो सकता ह अधालत बोली, सारे धर्मों और सब्भिताओं ने सिर्फ दो दुनिया का उसूल आयत किया है, तीसरी दुनिया कैसे हो सकती है, जिसमें जाके बिलाल चुक जाए, पता नहीं हुजूर, पर मुझे तो वो कहीं नहीं मिला, इतना जरूर मालूम हुआ कि वो मिस्तर की तरफ भाग गया है, मिस्तर की तरफ? तब तो वो जरूर पकड में आ जाएगा, आखिर मिस्तर वाले मुझे कैसे भूल सकते हैं, हम उस जमाने की बात कर रहे हैं, जब इनसान और इनसान का खून एक था, हमारी सब्भिता एक थी, हम सब दरिया नील की गोद में पले थे, हमने ही मिस्तरी सब्भिता को जन्म दिया था, मिस्तर की सब्भिता मेरी ही तो देन है, मिस्तर वालों से जाकर कहो, कि जिसने तुम्हें ये सब्भिता दी है, उसे बिलाल की जरूरत है, क्या दरिया नील के देश वासी भूल गए, कि सीन से लेकर भूमत्य सागर तक का 500 मील का वो जर्खे इसा मैंने ही सींचा था इस यूनानी इतिहासकार हैरे डॉट्स समराट मैं इसने क्या किया इसकी तफसील में जाने की जुरूरत नहीं पर पुरातन कि थी कि मनुष्य में दो आत्माओं का निवास होता है एक वो जो लॉकिक है दूसरी वो जो पार लॉकिक है मृत्यू के बाद भी आत्मा अपने पुराने घर को खोचती आती है इसलिए मैंने सोचा था कि पिरामिट जुरूरी है जिनमें उस आत्मा के शरीर को सुरक्षित रखा जा सके ताकि आत्मा जब चाहे तब अपने लोकिक शरीर में आ जा सके और जानते हो तुम सर जानते हो तुम मुझमें सिर्फ सदियां ही नहीं सब भेताएं बोलती है उन पिरामिडों में आत्मा के आवा गमन के लिए मैंने रास्ते बनाए थे टाकि आत्माओं को भटकना न पड़े हमारी तरह जैसे आज हम भटक रहे हैं अधीबे आलिया बाबर ने जैसे परिशान होकर टोका अरे सुनते जाओ बाबर अगर इंसान की इंसानी जड़ों को नहीं पहचानोगे तो तुम आज की दुनिया के दुख तर्द को नहीं समझोगे मुझे आज की दुनिया से क्या लेना देना अदालते आलिया बाबर ने कहा लेना देना है क्योंकि हम जो दुनिया बनाते हैं उससे आने वाली नसले वाबस्ता होती है अगर तुमें कुछ लेना देना नहीं होता तो तुम आज इस अदालत में मौजूद नहोते कोई जिंदगी स्वतंत्र नहीं है वो आगे और पीछे जुड़ी हुई जी तो सुनो तुम या कोई भी सभी तो मिस्त्र की सभ्यता से जुड़े हुए हो अपनी मिस्त्र की सभ्यता में मैंने ही पुनरजन्म की परिकल्पना पैदा की थी मैंने मृत्यू को अंतिम सत्य नहीं माना था मृत्यू के बाद फिर जीवन यहीं सबसे बड़ा सत्य था और शायद आप ने ही प्रेत पूजा की परिपाटी तोड़ कर अद्वैत वाद की स्थापना की थी। अद्वैत वाद यानी एकेश्वर वाद, फ्यूरर बहुत अदब से बोला। तुमने इसमें शायद क्यों लगा दिया। शायद नहीं, बिलाशक और सूर्य को ही हमने परमेश्वर माना था, उसे श्रद्धा से रा पुकारा था, रा ही हमें शक्ति देता था, उर्जा देता था, वही मौसमों का करता था, स्रजन और सुख का दाता था, एकेश्वर वाद को पुखता करने के लिए तब फारो अमेन होतप ने आमोन रा को स्विकार किया था, ताकि ठीपस और करनाक की दक्षिन वर्ती संस्कृती को उत्तर वर्ती मेंफिस की संस्कृती से एकिकरत किया जा सके, उसी ने सूर्य और सूर्य के चक्र की परिकल्पना की थी, और तब हमारी सभ्यता में ये विश्वास धड़ कि सूर्य जब अस्त होता है तो मृत्कों के संसार में चला जाता है और प्रातह ओदित होकर जीवितों के संसार में लौट आता है अधीब सभ्यता की इस कहानी को लगातार बताता जा रहा था पर इसे ध्यान से कोई नहीं सुन रहा था बाबर ने अर्दली की ओर देखा तो में फैसला तो इन्हें ही देना है इस अदालत को कौन रोग सकता है फिर दस्तकें पढ़ने लगी फिर वही हाहाकार और कोहराम मचने लगा अधीब ने पहले तो कानों पर हाथ रखे पर जब उस भयानक शोर को नहीं सह पाया तो कड़कती बिजली किसी आवाज में चीखा खामोश दुनिया से तो तुम परास्त होकर यहां चले आए अगर मैंने तुम्हें यहां से निकाल दिया तो कहां जाओगे बोलो कहां जाओगे कोला हल कुछ-कुछ थमने लगा तो अधीब फिर से भाशन पर उतर आया देखो हर सभ्यता हर धर्म में ब्रहमनवाद पैदा हुआ यह जड़ता का प्रतीक था मेरे मिस्त्र में भी देवताओं के नाम पर जो प्रसाथ चढ़ाया जाता था वहां के मंदिरों के पुजारीयों के पेट में जाता था वे पुजारी उन मंदिरों में वैभाव से रहते विश्रम फोजी सेवा और करों से मुक्त थे यह पुरोहित पुजारी और ब्राह्मन ही मिस्त्र की सब्विता के पतन का कारण बने यही सुमेरियन सब्विता में हुआ जो सूर्य के नहीं चंद्र के पूज़क थे जो व्यक्तिकत स्वतंत्रता को बहुत महत्व देते थे पाबर चीखा सुनने दो उससे ज्यादा जोर से फ्यूरर चीख पड़ा तो सुनो सुमेरियन संस्कृति के ब्राह्मनों ने मृतकों और आत्माओं के लिए पिरामिट नहीं बनाए बलकि देवताओं के नाम पर अपने लिए मंदिरों का निर्मान किया जब सुमेरियन संब्विता के ब्राह्मन स्वार्थी हो गए तो उस संब्विता का भी विनाश हो गया और तब उस विनष्ट संब्विता पर जन्मी बेबिलोनियन संब्विता बेबिलोनियन संब्विता ने पहली बार मिली जुली संस्कृति को मन्सूर किया दजला और फराग की घाटी इस मिली जुली संस्कृती से माला माल हो उठी थी लेकिन बेबिलोनिया की सब्विता में भी कुलींता का दंब पैदा हुआ उसमें भी आलिखित वर्ण बनते गए यही असीरियन, हित्ती, आर्मीनियन, हिब्रू, एरोयन और ग्रीक देशों के साथ हुआ पर ये सब्विताएं जी नहीं सकी क्योंकि इन में भी कुलींता के नाम पर उन लोगों का उदै हुआ जो मंदिर, पुराण और पवित्रता के नाम पर स्वएम को पुरोहित पוכारते थे ये पुरोहित ही असल ब्रहमन थे, जो जातिय नहीं स्वार्थ, केंद्रित, कुलींता और ब्रहमनवाद के प्रतीक थे यानि जो जड़ता को प्रश्रे देते थे और वक्त को बदलने नहीं देते थे अभी अधीब पागलों की तरह गूम गूम कर और कभी कभी बाल नोचते हुए अपना भाशन दे ही रहा था कि फिर भयानक दस्तकें पढ़ने लगी मुर्दों की दुनिया में हाहकार मचने लगा आर्त नात और विलाप के स्वर तेज से तेज तर होने लगे तो घबरा कर अधीब ने अर्दली से बहुत चिंतित होकर पूछा ये भयानक शूर कैसा है? सर, जब आप भाशन देने लगते हैं तो संसार के किसी हिस्से में कहीं न कहीं रक्तपात हो जाता है कोई हिंसक आदमी जाग पड़ता है और नसल या मजभब के नाम पर लोगों को भड़का देता है और वो मजभब या नसल अपना बदला चुकाने लगती है पर ये लोग कौन हैं जो सब्वेता की कहानी को रोग कर बरबरता की दास्ताने बताना चाहते हैं सर, ये 49 लोग दक्षिन अफरीका के बाई पोतों के लाके से अभी अभी मर कर आपकी अदालक में हाजिर हुए है ये काले अफरीकी हैं जिनने गोरी चमडी वाली साउथ अफरीकी सरकार नहीं मरवाया है लेकिन वहां तो नेलसन मंडेला की अफरीकन नेशनल कॉंग्रिस और डी क्लार्क की गोरी सरकार में समझोता हो चुका है कि वे मिल जुलकर नया सम्विधान बनाएंगे और कालों को उनका नैसर की गदिकार देंगे फिर ये हत्याकांड क्यों सर अंग्रेज गोरों ने अफरीकनों की एक पार्टी इनखदा फ्रीडम पार्टी को तोड़ लिया है और ये हत्याकांड उनी से करवाया है तो ये 49 मुर्दे क्या चाहते हैं ये इनसाफ चाहते हैं पर ये दूसरे लोग कौन दस्तक दे रहे हैं जब तक दस्तकों का सिलसला बंद नहीं होगा इनसाफ कैसे होगा क्या किया जाए हुजूर आप इनसाफ करते चलिए दस्तकें अपनी रफ्तार से पढ़ती रहेंगी लेकिन दस्तकों की रफ्तार बहुत तेज है तब सर आपको अपने इनसाफ की रफ्तार भी तेज करनी होगी जब इनसाफ तेज रफ्तार से चलेगा तो कोई न कोई हल निकलता जाएगा तब ही उबासी लेते हुए बाबर और फ्यूरर ने कहा अदीब आलिया अब हमें जाने की अजाज़त दी जाए हमारी कबरों पर फातिहा पढ़ने लोग आने वाले हैं अगर हम उन्हें वहां नहीं मिलेंगे तो आप के लिए वबाल खड़ा हो जाएगा और दस बीस लाख बेगुना लोग मार डाले जाएंगे ठीक है अदीब ने कहा तुम दोनों जाओं पर सिवा अपनी कबर के तुमें कहीं और जाने की अजाज़त नहीं ताकि जब तुमारी जरूरत हो तुमें बुलाया जा सके बाबर और फ्यूरर रुखसत हुए तो और तेजी से दस्तके पढ़ने लगी और लोग चीखने लगे हम कराची से आएं हैं हम सिंधी हैं हमें पाकिस्तानी फौज ने मुहाजिरों के कहने पर मारा है हम लिबनानी हैं हमें क्रिश्चिनों ने मारा है हम मुल्दोवा से मरकर आएं हैं हमें रूसियों ने मारा है हुजूर हम बोस्निया से आएं हैं हमें सर्बों ने मारा है ठीक है ठीक है अब मर गए हो तो चैन से बैठो जिन्दा रहने के लिए बड़ी मुसीबतیں झेलनी पड़ती है मरकर आदमी चैन की जिन्दगी बसर करता है यही मिस्त्री सब्विता ने हमें बताया था और मिस्त्री तथा आरे सब्विता ने इसलिए पुनर जनम को माना था फर्क सिर कितना था कि सिंदु सब्विता ने पुनर जनम के सत्ते को अलग-अलग योनियों में बटा हुआ माना था और मिस्ट्री सब्विता ने मनुष्य का पुनर जन्म मनुष्य के रूप में ही मनुझूर किया था इसलिए मैं मिस्ट्री सब्विता का समर्थक हूँ क्योंकि हम मनुश्य योनी को प्राप्त करके लगातार सब्भे होते आए हैं सरकार क्या कह रहे हैं आप अगर हम लगातार सब्भे होते आए हैं तो आपकी अदालत में इन दस्तकों की क्या जरूरत है हाँ ये तो सही सवाल है कहते हुए अदालत कुछ सोचने लगी फिर बहुत परिशान होकर उसने हुक्म दिया जिन्दगी को बिलाओ उसे फौरण से पेश तर हाजर करो जिन्दगी? अर्दली ने भुएं चड़ा कर पूछा हाँ, जिन्दगी यानि कहानी? जो भी समझो, कहानी और जिन्दगी में आज दूरी कहा है? अदालत ने कहा, अर्दली जिन्दगी और उसकी कहानी को लाने के लिए चलने लगा पर वो एका एक रुक कर बोला पर सरकार आपने तो बिलाल को मिस्त्र से पकड़ कर लाने का हुगम दिया था? अर्दली एका एक गायब हुआ और फौरन अरब अमिरात की सामाजिक समस्याओं के उहदेदार मुहमद बिलाल को कान से पकड़ कर ले आया और उसे पेश कर दिया खुजूर बिलाल इसे पकड़ लाया ये हाजिर अदालत है पर बिलाल समझ ही नहीं पाया कि ये कैसी अदालत थी और उसे क्यों पकड़ कर लाया गया है पर जब उसे इल्जाम के बारे में बताया गया और पूछा गया कि वो बेचारी हिंदुस्तानी लड़की बिलकीस किन हालात में मारी गई तो उसने अदालत को हिकारत से देखा बिलाल बिफर उठा ओ बिलकीस लेकिन एक हिंदुस्तानी औरत की जिंदगी इतनी कीमती नहीं कि उसके बारे में मुझसे जवाब मागा जाए खुद तुम्हारे मुलक के दंगों में कितनी बिलकीस रोज मरती है उनके साथ जिना किया जाता है तब तो तुम खामोश रहते हो तब अपने लोगों से तुम जवाब नहीं मांगते तब ही मुर्दा बिलकीस की सिस्कियों की तेज़ आवाजे आने लगी और मुश्किल ये थी कि बिलकीस की सिस्कियों के साथ ही कोरिया की एक सक्तर साला औरत किम हकसुन भी थी वो भी लगातार रोय जा रही थी अदालत सक्ते में आ गई उसने परिशानी से कहा मुर्दा लोगों को जिन्दा लोगों से अलग किया जाए नहीं तो सब गड़मट हो जाएगा मेरे कान में अभी एक जापानी ने कानूनी नजाकत का मुद्दा उठाया है और कहा है कि किम हकसुन अभी जिन्दा है और उसे मेरी अदालत में हाजर होने का कोई हक नहीं कहते हुए अदालत ने अपने माथे पर दस्तकती ये एक सम्भधानिक सवाल था मैं सिर्फ मुर्दों की शिकायते सुनने का हगदार हूँ पर हुजूर इन कानूनी बारी कियों में मज जाईए अन्याए अन्याए हैं अन्याए ग्रस्त औरत की जिन्दगी तो मौद से भी बत्तर होती है तुम ठीक कह रहे हो महमूद अली अदालत चीखी तो पूरी स्रिष्टी काप उठी नहीं मैं मुर्दों के अलावा उन जिन्दा लोगों की फरियाद सुनने का भी हग लेता हूँ जो जीते जी मुर्दा मान लिये गए हैं पलट कर अदालत ने किम हकसुन की ओर देखा हाँ तुम अपनी कहानी बताओ किम हकसुन ने कहा सर मैं कोरियन हूँ जब मैं 17 साल की थी वैसे पैदा तो मैंसर 1924 में जिलिन में हुई थी लेकिन 1941 में मुझे पेचिंग से जापानी फौजियों ने उठा लिया था और दूसरे महायुत्त के दौरान मुझसे जापानी सोल्जरों ने लगा तार 15 बार प्रते दिन बलातकार किया मुझे तिसहिन टाई कोर में भरती किया गया जो सेक्स कोर थी जिसे कमफर्ट कोर के नाम से पुकारा जाता था इस कोर में करीब 40,000 और लड़कियां जबरदस्ती भरती की गई थी और हम प्रते दिन कम से कम 15 जापानी फौजियों की पाश्विक वासना को सहती और तरप्त करती थी तब ही बिलकीस की तेज रुलाई फूट पड़ी किम हकसुन ये तो तुम्हारे साथ तब हुआ जग जग जारी थी पर मेरे साथ तो ये तब हुआ जग जग नहीं थी मुझे तो सिर्फ तस्वीर और डाक के जरीए बिहाता के नाम पर इस गंदे पेशे में डाला गया अदालते आलिया बिलकी इस फूट फूट कर रो पड़ी हुजूर न तो मुझे उनकी जुबान आती थी और न उनकी तहजीब पर वो अरब था जो मुझे ब्या का नाटक करके ले गया वो मुझे 28 बरस बड़ा था और जैसे ये किम हकसुन 15 जापानियों की हवस की सिकार होती थी उसी तरह मैं हर दिन बीसियों बार अपने ऊस खाविन्द की खुदरती और गियर खुदरती हरकतों का शिकार होती थी फिर जो बच्चा हम जैसों से पैदा होता था उसे तेली बच्चा कहा जाता और अरब समाज से उसे दूर रखा जाता था अदालत के माथे बर सलवटे पड़ी फिर हो चीखी ओ अरब अमिरात के अफसर बिलाल किम हकसुन की असमत का जवाब तो जापानी देंगे पर तुम इस अदालत को बिल्कीज की उस तेली बच्चे की तफसील दो जो जबरदस्ती पैदा किया गया पैदा हो गया और साथ ही अदालत ने अरबली को देखते हुए कहा तुम अभी तक यहीं क्यों खड़े हो मैंने तुमें हुक्म दिया था कि जिन्दगी को हाजिर करो उन वहशी जापानियों और इस बिलाल का बयान में दर्ज कर लूँगा तुम फोरण जाओ और पाकिस्तान कराची के हवाई अड़े से उस जिन्दगी को लाओ जो जिन्दगा होते हुए भी अपनी जिन्दगी नहीं जी पाई हुक्म तामील करने के लिए अर्दली जैसे ही तेजी से चला कि आदालत पर हमला हुआ तरह तरह के नारों का शोर बर्पा और तरह तर गोलियां चलने लगी कोहराम मच गया और अजीब बात ये हुई कि मुर्दे फिर से मरने लगे वे जिन्दा लोगों की तरह चीखने, करहने और चिलाने लगे पर ये मालूम नहीं चल सका कि कौन किसको मार रहा था क्योंकि दुनिया के सारे पाकिस्तानों के बाशिंदे अपनी ही कौन के बाशिंदों के खून के प्यासे हो गए थे अधीब खबरा गया बुची खा ये क्या बत्तमीजी है हम इनसान की तकदीर के फैसले के साथ साथ जिन्दा आदमी की जिन्दगी का फैसला करने के लिए भी यहां मौजूद है ये मुर्दों के अधिकारों का ही नहीं जिन्दा इनसान के अधिकारों का भी सवाल है दोहरी बात मत करो अगर जिन्दा लोगों की जिन्दगी का फैसला करने के लिए तुमने ये अधालत लगाई है तो फिर तुमने मुर्दों की ये मजलिस क्यों जमा रखी है एक हमलावर ने सवाल किया क्योंकि ये मुर्दे अपनी जिन्दगी से पहले मारे गए है इनकी जिन्दगी अभी बाकी है और मैं उन्हीं मुर्दों से मिल रहा हूँ जो अपनी कुद्रती मौत से पहले मर गए है जिन्दगी और गलत मौत के बीच जूलती हुई इनकी उम्र का हिसाब कौन देगा अदीब चीखा कयामत के दिन का ये कब तक इंदजार करेंगे इनके कर्म का ब्योरा किसने दर्ज किया जिससे इनकी अगली जिन्दगी का रूप तै हो ये अशान्त और अधूरी आत्माएं अकाल मौत्यू की शिकार आत्माएं हैं इनकी गलत मौत का लेंदार और देंदार कौन है अदीब चीखता रह गया हमले जारी थे और कहर बर्पा था धुआ, धमाके, तर-तर, हला, हंगामा और बदमनी चीखें, चिलाहटें और आँग ये बदमनी देखकर अरदली तेजी से लोटा जैसे तैसे उसने अपनी अरदीब की जान बचाई और उसे लेकर भागा भागते भागते वो लस्त हो गए वो एक बड़ा रेगिस्तान था उसकी बालू पर भागना आसान नहीं था रेगिस्तानी तूफान के मारे और भी मुश्किल था उसकी आँखों, कानों, नथुनों, बालों और कपड़ों में रेध भर गई थी चारों तरफ बियाबान, रेगिस्तान उड़ती गर्म रेध के बगूले और बालों की लहरों से बनते और बिगड़ते टीले हाफते हुए अधीब किर पड़ा अरदली बुरी तरह हाफते हुए उनके पास बैठ गया थोड़ा दम में दम आया सांसे ठीक हुई तो उसने अरदली से पूछा हम कहां हैं? हुजूर, हम एक बियाबान रेगिस्तान में है दोस्त, अब मैं बुरी तरह से लस्त हो गया हूँ मैं अपने दोस्तों और समकालीनों को आवाज देना चाहता हूँ कि मेरा साथ दो राकेश, रेणू, दुश्यंत, राही, परसाई, रगुवीर, श्रीकांत के अलावा मैं अपने उन तमाम जीवन्त दोस्तों को आवाज लगाना चाहता हूँ जिन्होंने अपनी रचनात्मक शक्ती अपने लिए नहीं दुनिया के लिए समर्पित की और वो लगातार अपनी व्यक्तिकत रचना शक्ती और अपने कलम की सच्चाई से इस दुनिया को बहतर बनाना चाहते हैं उनसे कहो कि मेरा साथ दें, मैं बहुत अकेला पड़ गया हूँ उनसे हाथ जोड़ कर कहो कि दुनिया को उनकी जरूरत है पर पहले मुझे ये बताओ कि ये कौन सा रेगिस्तान है, इसका नाम क्या है अधीब ने परिशानी से पूछा पता नहीं ये कौन सा रेगिस्तान है, लेकिन रेट के सिवा यहां कुछ और नहीं है हुजूर अर्दली ने अपनी रेट जाड़ते हुए कहा अपनी रेट साफ करके अब तक अधीब भी कुछ सुविस्ते से पैठ गया था उसने आस्मान की तरफ देखा, तो वो चकित रह गया अर्दली, देखो देखो, इन सफैद हंसों को देखो, ये कैसे उड़ रहे हैं? हुजूर, ये हंस नहीं, इसी सफैद रेट के परिंदे हैं, ये गर्म बगुलों के साथ उठते हैं, कुछ देर तक रेट के ये परिंदे अपने पंक फड़ फड़ाते हैं, और फिर इसी रेट में मिल जाते हैं, अर्दली ने अदब से बताया, अधीब उन परिंदों को देखता रहा, कुछ देर बाद उठकर खड़ा हुआ, और चलने लगा, हम किदर जा रहे हैं हुजूर, अर्दली ने पूछा, यहां दिशाएं तो हैं नहीं, जिदर पैर उठ गए, उसी तरफ चल पड़ा हूँ, थोड़ी मदद रेट के नोड़ते परिंदों से मिल रही है, अदीब ने कहा और चलता रहा, रेट ही रेट, चारों तरफ कहीं कोई रास्ता नहीं, कोई पड़ाव या मन्जिल नहीं, सिर्फ रेट ही रेट, पता नहीं वो दोनों कब तक और कहां तक चलते रहे, कितनी रातें गुजरी, कितने दिन बीते कुछ पता नहीं, जहां भी वो पहुँचते, यहीं लगता, कि यहीं से तो चले थे, सारा रेगिस्तान एक सथा, देखते देखते कदमों के अक्स भी मिट जाते थे, पता ही नहीं चलता था कि वो चले भी थे या नहीं, सर, हम हर दिन इतना चलते हैं, लेकिन कहीं पोंच नहीं रहे हैं, आखिर ए पर वो पहुंची वहीं जहां से वो चली थी बीच बीच में उन्हें मजभब के पड़ाओं मिले और उन पड़ाओं ने फिर उन्हें उसी बियाबान रेगिस्तान में पहुंचा दिया अर्दली उसकी बात समझ नहीं पाया तो अदीब ने कहा देखो हर चीज अपना काम करत राती है अंधिर आता है पर वो खुद से यह पूछ कर नहीं आता कि वो कितना चलकर आया है रोशनी आती है, वो भी अपने फासलों का हिसाब किताब नहीं रखती ये रेट उड़ती है, उड़ूड कर चलती है पर इसने कभी नहीं बताया कि इसने कितना फासला तै किया है अर्दली को चुप रहना ठीक लगा उसे लगा कि साहब फिर से बहग रहे हैं आखिर दूर कहीं एक चाया सी नजर आई ताज्जब की बात ये थी कि वो चाया देखते देखते बिगल जाती फिर उबर आती अदीब ने कई बार आँखों को दूरबीन बनाकर चाया को देखा उस चाया ने भी देखा और वो भागती हुई आई और पास पहुँचते ही वो चाया पुरुष उससे लिपटते हुए बोला अरे अदीब तुम यहां हिंदुस्तान से कब आए अरे कॉमरेड इमाम नाजिश तुम तुम पाकिस्तान से कब आए बनने भाई अरे अपने सज्जाद जहीर कहा है तुम कैसे हो इमाम नाजिश मैं अच्छा नहीं हूँ जिन्दा भी हूँ और मुर्दा भी मैं तो पाकिस्तान गया था जम्हूरियत के लिए गरीबों की लड़ाई लड़ने के लिए मैं पाकिस्तान गया था अपनी बीवी अपना घर अमरोहा में छोड़ कर हाँ नाजिश मुझे याद है तब तुमने भी पाकिस्तान जिन्दाबाद किनारी लगाए थे और सिंध असेंबली में जी एम सेयद ने भी पाकिस्तान का स्वागत किया था पन्ने भाई तब भी ये भूल गए थे कि पाकिस्तान मेहनत कश्यों का मुल्क नहीं वो बड़े सर्माएदारों का मुल्क है जिसकी बुनियाद मजहब की नफरत से भरी गई थी और तुम माक्सवादी उस मजहबी नफरत को तब एक धार्मिक सामप्रदाईक जरूरत मानकर मुल्क के बटवारे का समर्थन कर रहे थे तुम धार्म को अवाम की अफीम मानते हुए भी धार्मिक और भाशवादी नसलवाद को तरजीह दे रहे थे अदीब ने एक के बाद एक ताने कसे तो इमाम नाजिश बुखला गए और तैश में बूले तब तुम भी हमसे अलग कहा थे तब अधीब तुम अमरता प्रीतम, करतार सिंग दुगल, मोहन राकेश, भीश मसानी, देवेंदर सत्यार थी और यहां तक कि तुम्हारे यच्पाल, अश्क और अग्ये तक खामोश रहे तुम लोगों ने पार्टिशन के बाद के हौलनाक मनजर को बेश जरूर किया लेकिन इमानदार तमाशाईयों की तरह वो सिर्फ मंटो था, जिसने टोबा टेक सिंग की लाश, सरहत की गैरकुदरती लकीर पर फेंकी थी हमने गलती की, पर तुमने भी तो उस गलती में हाथ बटाया था इमाम नाजिश ने तैश में कहा, जब सज्जाद जहीर पाकिस्तान कम्यूनिस्ट पार्टी के जनरल सेकरेटरी बने तो मैं इस्ट पाकिस्तान छोड़ कर वेस्ट पाकिस्तान चला गया और वहीं हमें मझहभी बन्याद पर बने मुलक पाकिस्तान की असलियत का पता चला मैंने बंगाल जाकर ये महसूस किया कि मझहभ के नाम पर कौम को तै करना घलत था लेकिन अब तो सब मुलकों में नफरत का एक पाकिस्तान बनाने की कोशिशें जारी हैं क्या हुआ बोस्निया में क्या हुआ साइपरस में क्या हुआ है तब के टूटे सोवियत यूनियन और आपके बने रशियन फेडरेशन में क्या हो रहा है आज के अफगानिस्तान में हर व्यक्ति नफरत के सहारे अपने ही लोगों के खिलाफ एक दूसरा पाकिस्तान इजात करना चाहता है तब ही रेद के वीरान जंगल में से एक आवाज आई नफरत ही अब आदमी को पहचान देती है नफरत से ही आदमी और उसके जातिय समुदाय पहचाने जाने लगे हैं नफरती एकता के लिए अतीत काम आता है अतीत का दंश गौरव और वे इसमृतियां जो कसक्ती दुख्ती और रिस्ती हैं इतिहास अपने अतीत को ठीक करने की दृष्टी दे सकता है पर इतिहास को भी अतीत के अगनी कुंड में जोग दिया जाता है इतिहास का विशलेशन उसकी सामाजिक व्याख्या मनुश्य की घ्रणा को तर्क से शमित करती है पर अतीत तर्क की पद्दती को स्विकार नहीं करता वो केवल आंशिक सत्यों की स्वरती की कहानियों में बदल देता है और उसे सदियों जीवित रखता है नफरत एक ऐसा स्कूल है जिसमें पहले खुद को प्रताडित अपमानित और दंशित किया जाता है उसे घ्रणा की खाथ से सीचा जाता है और तब उसकी स्मृती को एकात्म करके प्रतिशोद के नुकीले हल से जोद कर हमवार किया जाता है इसलिए घ्रणा वादियों के तरक एकहरें और एक से होते हैं उनके पास अधिक बाते नहीं होती वे हजारों लाखों मुखों से एक ही स्वर में बोलते हैं एक से प्रशन उठाते हैं एक सी दलीले देते हैं यही उनकी एक्ता की पहचान बन जाती है अर्दली यह भाशन कौन दे रहा है अधीब ने शहर में यहां शहर कहां है एक बस्ती है हुजूर बस्ती जी हां हुजूर इस रेगिस्तानी बस्ती में दुनिया के तमाम शर्णार्थी लेखा काकर बस गए हैं चलो मैं आपको ले चलता हूँ आओ अमोस ओस की छाया ने कहा और वो आगे आगे चलने लगी फिर पता नहीं कब तक चलते रहे रास्ते में इमाम नाजिश अपनी दर्द भरी कहानी सुनाते रहे देखो अदी अब मेरे पास पच्छतावे की सिवा कुछ नहीं नफरत के जिस सैलाब का हमने समर्धन किया था उसने किसी को कहीं का नहीं छोड़ा शादी को तीन महीने हुए थे मैं सैलाब में बहता हुआ पाकिस्तान पहुँच गया अपनी सरजमी से उखड कर पाकिस्तान में लगातार मुझे भूमिकत रहना पड़ा मुझे लगता था कि अब मैं शायद अमरोहा नहीं लोट पाऊंगा मेरी बीवी टीचर हो गई और अमरोहा में ही उसने अपनी पूरी जिन्दगी बच्चों को पढ़ाने में लगा दी उसने हिंदुस्तान में एक नई नसल पैदा कर दी पर मैंने मैंने एक नसल बरबाद कर दी और उसी के साथ साथ मैं खुद भी बरबाद हो गया मैं बरसों बाद धुपल में अमरोहा पहुँच ही गया पाया कि घर के वो बच्चे भतीजे भतीजियां जिने में तीन तीन चार चार बरस का छोड़कर जिला वतन हो गया था खुद बाल बच्चेदार हो गये हैं मेरी बीवी रिटायर होने की कगार पर थी जब अमरोहा में मेरी उससे मुलाकात हुई ऐसी रेगिस्तानी पर बेहत खूब सूरत ज खुलती हैं अधीब ने कहा तो अमोस ओज में टिपणी की लेकिन ये मुश्किल है कि अंधेरे के सेलाव एक साथ नहीं आते और पच्चतावे का एसास भी एक साथ पैदा नहीं होता उनमें समय का अंतराल रहता है इसलिए सदियां और नसलें लहुलुहान होती रहती हैं ह जब तक एक पच्चतावा उभरता है तब तक कहीं दूसरा अंधेरा सेलाब बन कर आ जाता है और जब बहुत बाद उसके पच्चतावे का दौर शुरू होता है तब तक कोई तीसरा चौथा या पांचवा अंधेरा उठ खड़ा होता है अभी अधीब अपनी बात कही ही रहा था कि अमोस ओज ने सामने इशारा किया वो सामने वो रहा दुनिया के लिखकों का शरणार्थी कैंप छोटे-छोटे सफैद तंबूओं की एक बस्ती सामने मौजूद थी उस बस्ती पर बालू के वही सफैद परिंदे ऊड़ रहे थे अधीब दौरता दौरता वहा सांक्रत्यायन दिनकर चेखव कामू प्रेमचंद लूसन मिलान कुंदेरा प्रेख्त निराला सार्ट्र हजारी प्रसाद वीवेदी मीर सौदा गालिफ फैज फैजी नजामी मंटो कृष्ण चंदर राजेंद्र सिंग बेदी दुश्यंत रेणू राकेश रगुवीर श्रीकांद मुक्तिबूद वो तो सबको पहचानता था शर्नार्थियों के रूप में लेखक अपने अपने तंबों में मौझूद थे यह बस्ती रेद की एक नदी के किनारे थी समय रेद की धारा की तरह बह रहा था समय को इस तरह बहते देखना उसके लिए कजीब था कई कई सदियां साथ साथ बहती चली जा रही थी रेद के चीटे उस पर पड़े तुसे बड़ी रहत मिली तभी अरदली ने पेशकश की खुजूर कहिए तो वक्त को पकर लूँ जरूरत क्या है इन लेखकों ने खुद समय को कैद किया है हर लेखक का वक्त उसकी किता सब्सक्राब में कैद है इनका हर शब्द वक्त की ताकत से ज्यादा मजबूत साबित हुआ है अदीब ने कहा और वो अमोस ओस के साथ आगे बढ़ गया बस्ती में शांती थी रेद के जुगनू चारों तरफ भरे हुए थे रेती ले खरगोश दोड़ते हुए आते ठिठ जाती लेखकों की पूरी जमाद एक जगा बैठी थी वहां मनुष्य गाथा पर बात चल रही थी हजारी प्रसाद विवेदी उस समय कुछ कह रहे थे मिठक तो एक अलौकिक कथा है वह अलौकिक कथा जिसका प्रथम अनुभव मनुष्य ने प्रकृति के साथ किया और मिठक ये पुरा कथाएं पौरानिक इतिहास में बदल गई इनहीं से धर्म कथाएं निकली धारणाय स्थापित हुई और इनहीं से संकीरन धर्मों ने जन्म लिया हां नहीं तो इश्वर कहां था अपने अपनी इश्वर को तो इनहीं संकीरन धर्मों ने पैदा किया निन नहीं था उसे एराकी बेबिलोनियन सब्विता ने पैदा किया था मार्दुक जो सब्विता का परंपुरुष और ईश्वर बना वो नश्वर अंश था उसके राज्या विशेक के लिए देवता बुलाए गए थे उसका सिंहासन देवताओं ने खुद बनाया था और उन्हो श रश्श्थर प्रदान किये और मार्दुक नेहीं तब श्रष्ट की रचना की थी उसने अपने दादशा अनु को आकाश का सम्राध बनाया अपने पिता यहां को धर्ती का और तब मार्दुक ने महामंदिर बनाया ताकि आकाश के देवता और ईश्वर जो उसकी प्रजा थे धर्ती पर आएं तो आराम से ठहर सके और इसी महामंदिर को बेबी लॉन पुकारा गया उसी मार्दुक ने अपनी पूर्वजा तियामत के शरीर को भाड़ कर अ भारंब हुआ तियामत की हड़्ियों और रब्त से ही तब बरबर मनुश्य का जन्म हुआ हाँ वो सही अर्थों में काकेशष की आरे सब्विता थी मैं उसी मूल आरे सब्विता का वारिस हूँ एक धारती आवाज ने शांत रेगिस्तान की खामोशी को तोड़ दिया ये पर्तमीज कौन है अदीब ने पूछा तो अर्दली ने अदब से बताया हुजूर ये शक्स हिटलर है जर्मनी का नाजी हिटलर वो दरिंदा जिसने पूरी दुनिया को तबहा करने की ठान ली थी इसे सामने देख कर तो मेरा माथा भटता है खून खौलता है इसे हिरासत म में रखो मैं तारीख तै करूंगा तब इसे मेरी अदालत में पेश किया जाए अभी मैं बहुत ठक गया हूँ कुछ आराम करना चाहता हूँ तो हुजूर आराम फरमाईए ना अर्दली ने कहा कि तभी बोई पतांग में चली हुई गोलियों और उन्तालीस लाशों ने फ और दस्तकों से अधीब के कानों के परदे फटने लगे थे उचलाया अर्दली आने दो बरबरता तकलीफ यातना और अमानवी घटनाओं के शिकार लोगों को आने दो ये इन्सानी अदालत है कानून की नपुनसक और अपाहिज अदालत नहीं हमारी अदालत हरमानवी अत दस्तक दे उसे आने दो और इतना सुनते ही 49 लाशें चीखने लगी हमें जुलू आतंक वादियों ने मारा है कहां से आए हो तुम लोग अदीब ने पूछा साउथ अफरीका से वहां के प्राइम मिनिस्टर डी क्लार्ग की साजिस से हमें बोई पतांग की बस्ती में मारा गया हमें बताईए कि हमारा कुसूर क्या है कुसूर सिर्फ इतना कि तुम एक शोशित जाती के गरीब इनसान हो लेकिन जुलू भी तो हमारी ही तरह शोशित और गरीब हैं हम एक ही नसल के हैं पर ये गोरे हमें हमारी नसल वालों से ही मरवा रहे हैं गरीब और भूख की क ठके हुए हैं आराम करें तब तक हम अपने घावों को धो डालते हैं कहते हुए बोई पतांग के सारे शव एक और चले गए अधीब ने राहत की सांस ली खिसका कर एक तक्या सिरहाने लगाया कि तक्या की नीचे दबे हुए तमाम कागस कबूतरों के पंखों की तरह निकल कर उड़ने लगे अधीब चौका अरे जिन्दगी तुम तक्या के नीचे दबी हो जिन्दगी ने कोई उत्तर नहीं दिया खामोशी सन्नाटा जिन्दगी तुम कहां हो अधीब चीखा फिर भी कोई उत्तर नहीं आया हुजूर्द आप किसे उल्जन में गिरफ्त किसी तरह तुम मेरी अधूरी लिखी जिन्दगी को वापस ले आओ कहीं से भी ले आओ प्लीज लेकर आओ अधीब ने कहा मैं अभी लेकर आता हूं हुजूर्द कहकर अरदली तीजी से बाहर चला गया अरदली जब लौट कर आया तो अधालत अपने कानों में रुई अधानी में टहलता रहा उसने जेव से सिगरेट निकाला पिया पर अधालत को टोकने की हिम्मत नहीं हुई आखिर बड़ी खामोशी से उसने याद नाम की एक परच्छाई को अधालत के सामने वाली कुरसी पर बिठा दिया कुछ देर बाद अधीब ने गहरी सांस लेकर आखें खोली तो सामने बैठी यादों की परच्छाई को न पहचानते हुए कहा आप जी मैं आपने शायर मुझे तलब किया है आपका अर्दली मुझे लाया है कहां पाकिस्तान से जी नहीं आपने फिर मुझे गलत समझा यही गलती आपने लाहोर एयरपोर्ट पर भी की तब भी आपने मुझे पाकिस्तानी समझा था पर मैंने आपको बताया था कि मैं पाकिस्तानी नहीं हिंदुस्तानी हूँ इनसान और इनसान की कुदरती पहचान के बीच यह हिंदुस्तान और पाकिस्तान सीरिया और लेबनान कहां से आ जाते हैं मुझे क्या मालूम यह त अपनी जिन्दगी को पहचानना भूल गए परचाई ने कहा आपने मुझे अपने अर्दली से तलब किया है याद कीजिए तब आप लाहौर से कराची जा रहे थे आपको चीन जाना था और वो सीधी उडान कराची से मिलती थी मुझे भी कराची जाना था और उस उडान का इंतजार करते करते हम आप बात करने लगे थे ओ सल्मा अधीब एका एक चीक सा पड़ा अर्दली भी सकते में आ गया अधीब उसे देखता रहा फिर बोला हाँ मुझे अब सब याद आ गया मैंने ही तब तुम से पूछा था कि कराची में आपके रिष्टेदार होंगे ज मुझे आगे जाना है क्वेटा मैं दो एक दिनों के लिए कराची के किसी होटल में ठहरूंगी किसी होटल में हां शायद हॉलिडेन में, तब तो शायद कल नाश्टे पर आपसे मुलाकात हो सके, मैं भी उसी होटल में ठहर रहा हूँ, शायद एरलाइन वाले वही ठहरा रहे हैं, इंशाल्ला, तब लाहोर एरपोर्ट पर कराची वाली फ्लाइट का अनाॉंसमेंट होने वाला था, मैं एक म मूमन औरतों को बहुत परिशान करते हैं, और अगर हिंदुस्तानी औरते हों, तो खास तोर से, कहते हुए सलमा काउंटर की ओर बढ़ गई, पाकिस्तान एरलाइनस वाले ने पहले तो उसे घूर कर देखा, और फिर टिकिट देखने से पहले सवाल किया, कितनी साड़िया ब्लाउस और ब्रेजियर्स आप लाई हैं, कस्टम वालों की जिम्मेदारी आप क्यों पूरी कर रहे हैं, उन्हें जो जुरूरत होगी पूछ लेंगे, सलमा ने कहा, कितने पेटिकोट और पेंटीज आपके सामान में हैं, और कितने दिन रुकेंगी आप पाकिस्तान में, ये सवाल भी कस्टम वाले पूछेंगे या मेरा पासपोर्ट जाचकर मालूमात हासिल कर लेंगे, आप टिकेट देखिए और मुझे सीट दीजिए, सलमा जरा तलखी से बोली, इस पीच वो कंखियों से अधीब को देखती जा रही थी, कि काउंटर वाले ने उसकी इस हरक को देख लिया, उसने पूछा, क्या वो साहब आपके साथ हैं, इस से आपको क्या लेना देना, सलमा बोली थी, जी, उसने सलमा का टिकेट ड्रायर में डाला और उठकर पीछे की तरफ चला गया, सलमा को भी ताज्यूब हुआ, कि आखिरी आदमी क्या चाहता है, और सोचन आया गया था, सलमा सहम सी गई, कि तभी उस पुलीस इंस्पेक्टर ने उसे करीब-करीब पहचानते हुए कहा, माफ कीजिएगा, आप, आप, जी, शायद आप मुझे ठीक पहचान रहे हैं, सलमा की जान में जान आई, मैं CSP के जनाब आफताब एहमत की नातिन हूँ, और इतना कहकर वो वहां से चला गया, हलंकि काउंटर वाला आश्वस्त नहीं हुआ था, पर उसने शायद यही सोचा कि जब पुलीस ही अपना काम नहीं करना चाहती, तो मैं उसका काम क्यूं करूँ, और उसने बोर्डिंग कार्ड सलमा की ओर आगे बढ़ा दिया, उसके इस तरह में पहुँचा, तो सलमा मा कुछ पहले से मौजूद थी, उसने सलमा को देखा, तो एका एक देखता ही रह गया, शायद किसी ऐसी ही हो बहू औरत को देखने की उसकी तमन्ना नजाने कितने वरसों से अधूरी पड़ी थी, जो आज जाकर पूरी होई थी, मन में चुपी हुई कोई बात जब एका एक पूरी होती है, तो आदमी का मन बहुत सकुचाने लगता है, सपना इस तरह सामने आ जाये तो यही होता है, और फिर राद को जो सपना उसने देखा था, वो भी उसकी याद में उलचा हुआ था, उस सपने में उसने सलमा को पंजाबी लिबास में देखा था, और सलमा हू बहू उसी लिबास में उस वक्त उसके सामने थी, वो जैसे कुछ बोल ही नहीं पाया, पर सलमा ने सारे इस्थिती को बहुत सहज बना दिया था, आईए, तशरीफ लाइए, मुझे उमीद थी कि आपके चीन जाने से पहले हमारी एक औ और मुलाकात जरूर होगी, उसकुच आ गया था, यही सब तो वो भी चा रहा था, तब तक बेरा आ गया, और उसने नाश्ते का ओर्डर दिया, मेरे लिए तो कॉन्फलेक्स, ब्रेट स्लाइस, और फ्राइड एग्स, और चिली सॉस, भै माफ करना, मुझे चिली सॉस अन्होनी सामने आई, दोनों का नाश्ता एक ही था, वही कॉन्फलेक्स, वही फ्राइड एग्स, स्लाइसों पर, नहीं तो टोस्ट मक्षन आता है, और वो चिली सॉस, जो नाश्ते पर होता ही नहीं, लगता है यहाँ एक ही नाश्ता मिलता है, आपका नाश्ता भी वही है जो मेरा, उसने कहा था, जी नहीं, ये इतिफाक की बात है कि मैंने भी बिल्कुल वही ओर्डर दिया था, जो आपने दिया, सल्मा बोली, चिली सॉस भी, जी, ये तो मैंने खास तोर से बोला था, जी हाँ, मैंने भी बोला था, मुझे वी नजाने क्यों फ्राइड एक्स के स चिली सॉस का हलका सा टच बहुत पसंद है, सल्मा ने कहा, और शायद आपको भी हैरत की बात है, और उनके बीच तब एक अजीब सा सन्नाटा चा गया, कहीं कुछ एक होने का सन्नाटा, या इस इतिफाक का सन्नाटा, काफी देर खामोशी रही, फिर सल्मा ही बोली, क्या सपना देखा आपने, पूछते हुए वो कुछ सहम सा गया, कि कहीं इस नाश्टे की पसंद की दरह, सपना भी एक सा, क्योंकि उसने सपने में देखा था कि लाहोर से कराची आने वाला, उसका जहाज किसी हादसे की वज़े से एक रेगिस्तान में उतर पड़ा, और र जहाज किसी हादसे की वज़े से एक रेगिस्तान में उतर पड़ा है, उसकी सांस रुकने लगी, कि सलमा ये कौन सा सपना सुना रही है, पर वो आगे बता रही थी, जी, और हुआ ये कि जहाज रेद की लहरों से टकराता हुआ, एक जगह जाकर ऐसे रुक गया, जैसे उस बड़ी मुश्किल से बोला, सलमा जी, अब मैं कैसे बताओं, कि यही, बिल्कुल यही हुबहु यही सपना मैंने भी, आगे वो कुछ कह नहीं पाया, दोनों अपनी अपनी कॉफी पीते रहे, और सोचते रहे, कि क्या ये कभी सच मुच मुमकिन हो सकता है, कि दो अलग अल जैसे कि कहीं एक सपना देखने की बात हो, वो किसी खास मसलत से तो नहीं कह रहा, पर वो ये सोचने लगी कि जो दो लोग घंटे दो घंटे बाद अलग रास्तों पर जाने वाले हों, जो दो लोग पहली बार यो ही अकस्मात मिल गए हों, और जो दो लोग अगली जिन्द थी ही नहीं, नजरूरत, काफी देड़ तक वो दोनों खामोश बैठे रहे, वो एक से सपने को लेकर जैसे कुछ अटक गए, कि मामूली बातों का सिलसला खत्मी ही हो गया, फिर भी मैं इस कुछ बात करने की खातिर उसने सलमा से पूछा था, क्या आप शुरू से हिंदु हिंदुस्तान में, सन 47 में, असल में हम बिहार के रहने वाले हैं, वहां की छोटी सी रियासत के, मेरी नानी वहीं है और जिन्दा है, पर मेरे नाना काफी पहले यहां सिंद चले आये थे, तब हिंदुस्तान एक था, मेरे वाले और मा भी उन्हीं के साथ यहां आ गए, पा हिंदुस्तानी है, नाना यहीं है, क्वेटा में, मैं उन्हीं से मिलने जा रही हूँ, वो बिहार को याद करते हैं, और हम सब उन्हें, लेकिन ये तो पहली है कि आपने अपनी मा की कोख में जन्म लिया पाकिस्तान में, और आप पैदा हुई हिंदुस्तान में, पहली कैस जब पार्टिशन हुआ तब मैं अपनी अम्मी की कोख में थी, उस वक्त बिहार में भयानक दंगे चल रहे थे, मुसल्मानों का कतले आम हो रहा था, पर अब्बा और अम्मी नहीं रुके, नाना ने उन्हें बहुत रोका, पर वे यही बोले कि नानी बिहार में अकेली है, औ अपना घर और वतन नहीं छोड़ सकते, अदीब ने उसे अश्चरे से देखा, फिर धीरे से अटक अटक कर कहा, यह तो अजीब बात है कि जब लाखों मुसल्मान हिंदुस्तान छोड़ कर पाकिस्तान जा रहे थे, तब आपके अब्बा और अम्मी ने मुसल्मान होते हु के कदीमी बाशिंदे हो, तो हम भी यहीं की कदीमी ओलादे हैं, हम मुसल्मान हो गए तो क्या, मजभब बदलने से मिटी तो नहीं बदल जाती, अदीब ने सल्मा को गहरी नजरों से देखा, क्यों, आप इस तरह क्यों देख रहे हैं मुझे, मैंने अपने खानदान में ब यहां तक की रियाद और तहरान में रहने वाले मुसल्मान से भी, खुदा का घर सबके लिए है, लेकिन अपनी मौत के वक्त सिर्फ अपने घर गाओं का घर अपना होता है, यही आखरी सच है, स्पेन, तुर्की, मिस्त्र, इंडोनेशिया यह कहीं कभी मुसल्मान, अपने वतन की धर्ती पर मरना चाहता है, मक्का या मदीना में नहीं, हाँ, लेकिन, लेकिन क्या, तुम्हारे ओने खुद अपने मजहब को सील बंद करके तोड़ा है, यह तुम कैसे कह सकती हो सल्मा, वही तुम्हारे ब्रहमन ग्रंथों के आधार पर, तुमने अपना वर्णा श पैदा करने का सिध्धान्त पैदा किया, आज के शब्दों में कहूं तो तुम्हारे ब्रहमनों ने अपना पाकिस्तान बना लिया, अधीव सकते में आ गया, उसके पास कोई उत्तर नहीं था, और तब सल्मा बोली तो अधीव ने उसे गौर से देखा, और तब तुम्हार तुम्हारे उपनिशदों ने इनसानी मूल्यों और संपदा को बचाने का प्रयास किया अधीब ने अकुलाते हुए फिर उसे परिशानी से देखा तुम्हारे उपनिशद और कुछ नहीं वे ब्रहमन वादी अत्याचारों वर्ण वादी अनाचारों और ईश्वर वादी आ सचाइयों को आत्म्साथ नहीं कर पाएं यही तुम्हारे पराभाव का कारण है धर्म के आधार पर संस्कृतियां बनती हैं और काला लंतर में वी धर्म से मुक्त होकर मानव संस्क्रतियों में तब्दील हो जाती है पर तुम और तुम्हारे लोग बार- Count ईस संसक्रति को आजादी के आंदोलन को गनपती उत्सव से जोड़ कर इसे आजादी का हिंदू आंदोलन बना दिया था लेकिन गांधी जी ने आकर इस गलती को सुधारा भी तो था हाँ पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी दिल तकसीम हो चुके थे वो दोनों खामोशी से एक दूसरे को देखने लगे तब सल्मा ने फिर खामोशी को तोड़ा उसके बाद के इतिहास को देखो अदीब हुआ क्या ये ठीक है कि गांधी जी ने सब संभाला पर तब तक अंग्रेज इस सच्चाई का फाइदा उठा चुका था और देखो ना बाद में क्या हुआ लोग माने तिलक ने अंततह सारे हिंदुवादियों को जन्म दिया सावर कर जैसे करांतिकार ये हिंदुवादी हो गए उनकी नसल ने नाथुराम गोड से पैदा किया आखिर उसी ने गांधी जी की हत्या की तो गांधी, नहरू, पटेल, मौलाना अजाद के रहते हुए भी मुसल्मानों के लिए उम्मीद बची ही कहां थी दिलों में शक बैठ गया था कि सत्ता मिलते ही धीरे धीरे नहरू का सेकुलरिजम मूर्चित होता जाएगा और मूर्चित हिंदुत्व खोश में आता जाएगा तो क्या इसी लिए संदे ग्रस्त मुसलिम दिमाग ने बाबर, तैमूर और चंगेज खान जैसों से अपना रिष्टा जोड़ा तो संदे ग्रस्त मुसल्मान दिमाग और क्या करता अधीब अंग्रेजों के हाथों में तो दूधारी तलवार आ ही गई थी वे भलाकियों चूकते और ये मत भूलिये अधीब कि मध्यकाल से सारे आकरांता सामराजजवादी थे वे धर्म के प्रचारक और प्रवर्तक नहीं थे मंगोल चंगेज खा तो मुसल्मान भी नहीं था और तब तो इसलाम भी नहीं था वो तो बौद्धों से भी पहले के शायानी धर्म का मूर्ती पूजब था आपको हिस्टरी की बहुत जानकारी है उसने नाश्ता खत्म करते हुए कहा आखिर मैं हिस्टरी की स्टूडेंट रही हूँ उसी इलहबाद युनिवर्सिटी में जहां से आप अधीब बन कर निकले हैं और एक खास बात कहूँ जी बिलकुल कहिए जिन्ना साहब ने इतिहास नहीं बनाया था इतिहास ने जिन्ना साहब को बनाया अपने इतिहास से सबक लीजिए उसकी देख को मजभब के चूले पर मत चड़ाईए नहीं तो फिर वही हाल होगा जो तकसीम के साथ हिंदुस्तान का हुआ और आज पाकिस्तान का हो रहा है उसे अश्चर हुआ कि सलमा इतना खुल कर कैसे बोल पा रही थी और वो भी कराची पाकिस्तान में बैठकर गनीमत यही थी कि उस वक्त उनकी नाश्टे की मेज के आसपास उसके अलावा और कोई सुनने वाला नहीं था तब ही कहर सा बर्पा हुआ दस्तकों की आवाज से उसका वजूद थर्थराने लगा सल्मा भी सामने नहीं थी अदीव एका एक चीखा अर्दली मैं कहा हूँ हुजूर आप अपनी अदालत में हैं अदालत में? क्या कह रहे हो तुम? मैं तो कराची के हॉलिडेन होटल के रेस्टरॉम में बैठा हुआ था सल्मा से बाते कर रहा था हुजूर आपकी यादों की परचाई का नाम क्या है? ये तो मुझे नहीं मालूम पर आपके हुक्म की तामेल करते हुए उस परचाई को मैं नहीं आपके सामने पेश किया था अर्दली बेहत अदब से बोला तब तक दस्तकें और चीखना चिलाना फिर तेज हो गया अदालत ने हुक्म दिया फरियादी को पेश किया जाए अपनी चाती पीटती शाहीन सामने हाजिर हुई कौन हो तुम? शाहीन कहां से आई हो? बंबई हिंदुस्तान के कबरिस्तान से क्या हुआ है तुम्हे बाबरी मस्जिद ढ़ाने के बाद पूरा हिंदुस्तान जल उठा बंबई में तो हैवानियत का जलजला आ गया मैं कबर में पड़ी सो रही थी मुझे भी नहीं बक्षा गया मुझे मेरी कबर से बेदखल कर दिया गया कयामत के दिन मेरा फैसला होना है पर अब मेरे पास उस दिन का इंतजार करने के लिए कोई जगा ही नहीं इसलिए आपके पास हाजर होई हूँ लेकिन ये अदालत है कबरिस्तान नहीं हिंदुस्तान में सारी अदालतیں कबरिस्तान में तबदील हो चुकी है उनमें अब सर छुपानी की जगह भी बाकी नहीं इसलिए मैं यहाँ पना लेने आई हूँ पर तुम तो इतनी कमसिन हो क्या हब था मौद को कि वो तुमें खीच कर कबर तक ले गई अदालत ने भोहें टेड़ी करके जानना चाहा जी मौद ने मेरे साथ कोई ज्यादती नहीं की मैंने खुद मौद को बहतर समझा था शाहीन ने कहा लेकिन क्यूं? इसलिए कि पाकिस्तान बन चुका था लेकिन मैं पाकिस्तान नहीं जाना चाहती थी तो तुम्हें हिंदू दरिंदों ने दंगों के दौरान मार डाला? जी नहीं मेरी मौद की कहानी बिलकुल अलग है आला हुजूर जब मुल्क तक्सीम हुआ अभी अदालत ने ये जुमला सुना ही था कि बरसों बरस लोट कर आने लगे और लहू लुहान सन 47 सामने आकर खड़ा हो गया और उसी के साथ उपर आसमान से गित्टों के जुंड उतरने लगे जिससे अंधियारा चा गया पंजाब से लेकर आसाम तक की नदियों का पानी खून से लाल हो गया और करोडों लाशें जश्न मनाते हुए पैशाची नरत्ते करने लगी अदमरे और घायल लोग वहशत दहशत और हैवानियत के शिकार होकर चीखने लगे लाशों और घायलों के सीनों पर चड़कर उधर जिन्ना आजाद पाकिस्तान का और इधर नहरू आजाद हिंदुस्तान का चंडा भेराने लगे तब ही कुछ आवाजें आने लगी कौन क्या कह रहा था इसका कुछ पता नहीं चल रहा था पर उन आवाजों में पस्ती और खौफ बोल रहा था ये आवाजें बिजलियों की तरह कड़क रही थी और अधीब के दिमाग पर कोडों की तरह बरस रही थी हिंदुस्तान की कौमी तकदीर एक है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा और आजादी का लाल किला मुहब्बत की बनियात पर खड़ा होगा नफरत की बनियात पर नहीं पाकिस्तान एक नफरत का नाम है नफरत के उसूलों पर पाकिस्तान बना है जिन्ना ने इतिहास नहीं बनाया सामराज जवादी ताकतों के इतिहास ने जिन्ना को बनाया है मुझे ये मन्जूर नहीं मैं अब भी कहता हूँ मजभब से कौम नहीं बनती एक खून और एक तवारीख से कौम बनती है अगर मजभब से कौम की शिनाक्त पैदा करोगे तो ये सारी दुनिया टुकडों में बढ़ जाएगी अरे काइदे आजम मुहम्मद अली जिन्ना सुना तुमने तुम खुद पश्टूनों, पंजाबियों, बलूचियों, सिंधियों, बंगालियों और मुहाजिरों को नहीं संभाल पाओगे ये आपस में लड़ मरेंगे मजभ काम नहीं आएगा जब तहजीब, तारीख और इन नसों में बहता हुआ खून ही काम आएगा जो कौम की असलियत को तै करेगा आवाजें लगातार उंची और करकश होती जा रही थी अधीब कुछ समझ ही नहीं पाया तो उसने अरदली को आवाज दी इन आवासों का पता करो ये मेरे काम में खलल डार रही है अरदली भागा भागा गया और फौरन ये मालूम करके वापस आया कि हुजूर, ये आवाज हैं तीन चार पागलों की हैं कौन हैं ये पागल? हुजूर, कैसे बताओं? बताओ, मुझे ऐसे पागलों से दुनिया को बचाना है हुजूर, ये दुनिया को पागलपन से बचाते हुए खुद पागल हो गए हैं हजीब लोग हैं? जी हाँ हुजूर, अब ऐसे पागल लोग इस दुनिया में नहीं मिलते अगर मिलते होते तो सोवियत यूनियन नहीं तूटता यूगोसलाविया में बोस्निया के मुसल्मानों का कतले आम नहोता सोमालिया में लोग और बच्चे बरसों बरस अकाल से न मरते और 400 फिलिस्तिनी इसराइल की सरहद पर बूख ठंड और खदेड देते अरदली कुछ अजीब से तैश में बोला अधीब हसा तो तो मैं सदालत की अरदली गिरी करते करते बहुत समझदार हो गए हो लेकिन ये पागल लोग हैं कौन आखिर हुजूर आला ये चार पागल हैं इनके नाम जो मैं पता करके लाया हूं वो हैं कहते हु और चौथा है एक अदीब इन्हें खामोश करो हुजूर ये बड़े खामोश लोग हैं पर जब भी इतिहास उधेडा जाता है तो इन पागलों की आत्माएं चीखने लगती हैं और ये अपनी कबरों और समाधियों से निकल कर इसी तरह बाते करने लगते हैं ठीक है पर फ ठाइयों वाली याद उसके सामने फिरा बैठी उसके बदन में जील की तरह पढ़ते खमों और सलवटों को महसूस करते हुए अधीब बेसाखता पोल पड़ा सलमा तुम बहत खूबसूरत हो सलमा इस जुमले पर चौकी नहीं उस सिर्फ इतना बोली तकसीम नहोता तो कभी मुलाकात होती है या नहीं मैं तो समझी थी कि आप कोई खूबसूरत सा जुमला बोलकर अलविदा कहेंगे यानि कैसा जुमला मैं समझा नहीं कुछ ऐसा कि जैसे ये शेर है कहर हो की बला हो काश तुम मेरे लिए होते वगेरा वगेरा कहकर सलमा हस पड़ी अच्छा खुदा हाफिज भारत पहुचो तो कहते कहते पेपर नैपकीन पर अपना पता लिखकर उसने थमाते हुए कहा हलंकि इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी फिर भी और शुक्रिया कहकर वो वहां से चली गई उसके जाते ही सदियों के सन्नाटे ने उसे घेर लिया उसे एक आए अरी महक उसके पास छोड़ गई थी एक और कॉफी का ओर्डर देकर वो उसी महक के साथ कुछ और देर बैठना चाहता था कॉफी आ गई और वो हैरत भरे अंदाज में सोच रहा था कि कैसे होंगे सल्मा के नाना जो पाकिस्तानी भी हैं लेकिन अपनी यादों को लेकर महा अम्मी जो हिंदू सिख खून के समंदर को पार करते हुए भारत की और भाग रहे थे और भारत के मुसल्मान पाकिस्तान की और तब एक मुसल्मान जोड़ा पाकिस्तान छोड़ कर अपनी अगली सदियों की खैरियत के लिए किसी देश की और नहीं अपनी मिट्टी की और को संभाल कर रखेगी पर उसने रखा था ना रखा होता तो फोन कैसे कर दी और ये भी कितनी खुशनुमा से बात थी कि अधीब को मकान बदलना था तभी फोन आया नहीं तो पता बे-पता हो जाता और फोन का एक हलकी सी उमीद तो हर दिन थी पर वो उमीद ही क्या जो पूरी हो जाए मतलब मतलब यही कि उमीद जड़ों की तरह पहलती हैं फोन ना आता तो फोन आने की उमीद रहती फोन आ गया है तो दूसरी उमीदें सास ले रही हैं मैं दिल्ली आ रही हूँ अब बता ही दूँ मै मिलेंगे आप जहां आपको अच्छा लगता हो इंडिया गेट मांसिंग रोड जहां क्रॉस करती है वहीं नहर के पास एक मस्जिद का पिछवाड़ा है पिछवाड़े क्यों अल्ला का घर मस्जिद के पिछवाड़े ही तो होता है शाम इसके आके वक्त न बताएं तो बहतर होगा क्यों इसलिए कि जगह आपने बता दी है मैं ताज जिंदगी उसी जगह आपका इंतजार करूंगा देखते हैं कौन किसका इंतजार करता है और जब अदीब करीब 6 बजे मस्जिद के पिछवाड़े पहुँचा तो देखा सलमा घास के हरे कालीन पर बैठी है वे हाथों में हाथ पकड़ पाए इनक किसी के हाथों ने कोशिश की पलकों की लहरें अपनी अपनी जगह से उठने गिरने लगी मुझे पता था या कहूं कि मुझे लगा था सलमा बोली क्या यही कि आप कुरता पैजामा पहन कराएंगे और वही सच हुआ कुछ ऐसा ही भी हुआ था याद है वो प्लेन क्रेश वाला सपना उसमें मैंने आपको जिस सलवार कुरते में देखा था हूब हूब वही सलवार कुरता पहने आप मुझे नाश्ते पर मिली थी आखिर ऐसा कैसे हो सकता है और ऐसा क्यूं हो रहा है कि जो सोचो वही सामने आ जाता है आइसक्रीम लेकर दोनों फिर से घास पर बैट गए अंधीरा उतर आया था आइसक्रीम वाले ठेलों के पास रौनक बढ़ गई थी तब उसने सलमा से एक बहुत गहरा सवाल किया सलमा यह अजीब नहीं कि मुल्क का पार्टिशन हुआ पाकिस्तान बना तो तुम्हारे घर हिंदुस्तान में और जब पाकिस्तान बना तो मुसल्मान अधर भागे पर तुम्हारे वालिद पाकिस्तान चोड़कर हिंदुस्तान यह अजीब नहीं है क्या उसने पूछा इसमें आजीब क्या है ये तो मेरे अब्बू ने बताया है कि इसलाम की नजर से पाकिस्तान का बनना ही गुना है क्योंकि इसलाम नफरत नहीं सिखाता पर पाकिस्तान की वनियाद नफरत पर रखी गई है इसलाम जैसा मजहब किसी मुल्क की सरहदों में कैद कैसे किया जा सकता है कोई मजहब कैद नहीं किया जा सकता इसलाम तो खास तोर से नहीं सलमा अभी ये बोल ही रही थी कि सर के ऊपर खड़े एक साहब ने तेजी से टोका हे लड़की क्या बक रही है तू पाकिस्तान इसलिए बना कि आजादी से पहले हिंदू मुसल्मानों के दिलों में एक दूसरे के लिए शक और नफरत थी मुसल्मानों के हकों की गारंटी नहीं थी समझी इसलिए पाकिस्तान बना उसाहब चीख उठे थे आप कौन है अध अधरकांत भारत द्वाज आरेस अलीगड का चीफ तुम तास्वी मुसल्मानों की देश द्रों की ये परंपरा पुरानी है तुम कभी राष्ट्रवादी वो ही नहीं सकते हां नहीं हो सकते इसलाम राष्ट्रों की मुलकों की जरहदे मन्जूर नहीं करता हम राष्ट्रि जी, तुम्हारी मानसिक्ता मैं समझता हूँ, तुम तो हिंदुस्तान को दारुल इसलाम बनाना चाहते थे, पर समझ लो कि दुनिया के नक्षे पर सिर्फ अखंड हिंदुस्तान रहेगा, तुम जैसे देश द्रोहियों के कारण हिंदुस्तान में भी पाकिस्तान का सिक्का चले हम नहीं होने देंगे नहीं होने देंगे समझे एक और आवाज धाड़ी सलमा सहमी हुई थी तो अदीब ने पूछा जी आप कौन मैं विनायक दामुदर सावर कर पर आप तो राष्ट्रवादी थे हिंदू वादी नहीं वो पाकिस्तान का इकबाल भी तो है सारा जहां हमारा तब मैं क्यों नहीं बदल सकता इस पवित्र हिंदू देश में अब शाष्ट्र सम्मत विधान ही चलेगा अभी सावर कर बोल ही रहा था कि मुर्शिदाबाद का नवाब दीवान चीखने लगा हिंदूस्तान एक मुसलिम मुल्क है यहां शरीयत के उन ही चलेंगे शाष्ट्रों के नहीं चुप रहो ए मुर्शिदाबाद के नवाब दीवान तुम्हारे पूर्वज भी हिंदू थे अल्लामा एकबाल जिन्नाश शेख मुहमद अब्दुल्ला तक के पूर्वज हिंदू थे कौन अपने हिंदू रक्त से इंकार करेगा ल लोग हो पर तुम तो विशुद्ध हिंदूस्तानी थे सिर्फ तुम्हारा धर्म वो था जो मद्ययुक के साशकों का था तुम्हारी पूजा पद्दती बदली थी इतिहास और संस्क्रती नहीं समझे सावर कर करीब करीब भाशन देने लगे थे और हंगामा सा बर्पा होन गए अधीब और सलमा सकते में थे वो समझ ही नहीं पा रहे थे कि ये हुआ क्या था और उनके बीच ये सारे लोग कहां से और क्यों आ गए थे सुनो अधीब सलमा ने तब पूछा था क्या कोई जगह ऐसी नहीं जहां हम इन मुर्दों और पत्थरों से दूर कहीं बैठ सक ताकि वो करजन रोड अपार्टमेंट में अपने घर चली जाए रात के करीब साढ़े नौ बज रहे थे और सलमा को घर भी लोटना था और अभी अधीब ने कार को करजन रोड की तरफ मोड़ा ही था कि सलमा ने घबराते हुए उसकी जांग पर हलके से हाथ रख कर कहा प् सलमा ने मिन्नत की थी जो कि बहुत हद तक सही थी उसने बाईं तरफ मोड़ कर गाड़ी रोग दी मैं आसे पैदल चली जाओंगी सलमा बोली थी सलमा उतरी तो अधीब भी गाड़ी बंद करके उसके पास आया और बोला मुझे नहीं मालूम था कि तुम जिन्दगी की इत एक बहुत सुंदर और जहीन लड़की के बाप है और ये कि आपकी लड़की आपकी लड़की ही नहीं आपकी दोस्त है सलमा कह रही थी तब सर पर खड़े नीम की पीली पतियां जहर रही थी उस अंधेरे में वो छपकते पलकों की तरह चमकती और खो जाती तब उसे लग कि जब भी किसी के मन में कोई तूफान आता है तब प्रकरती भी चौकन्नी हो जाती है क्यों आप कुछ उलजने लगे सलमा ने पूछा नहीं नहीं तो ये नीम की पतियां जहर रही है न हाँ पत जड़ का मौसम है नहीं ये अंधेरे का मौसम है लगता है अंधेरा पति प लग दें और उसे जी लें जो मन चाहता है उन मोतियों को बटोर लें गोता खोर की तरह जो समुद्र की सतह में जब उतरता है तो किसी बात का जवाब नहीं देता नहीं सलमा ने जब ये कहा तो कुछ ज्यादा ही पतियां चढ़ने लगी तब ही कई आवाजे आने लगी द तुम समाज को बहिश्कृत करो मैंने अभी अभी सुना तुम्हारी प्रेमिका ने चाहा है कि उसे जी लो जो मन चाहता है सुनो दमाग से नहीं जीओगे तो जी नहीं पाओगे और ये दुनिया भी तुम्हें जीने नहीं देगी अपनी वर्जना से उपर उठकर आसकती क अंतिम है फिर चाहे वो किसी शाश्वत मार्क से प्राप्त हो या नश्वर उपादान से तो क्या पॉल और वर्जनी जैसी शाश्वत प्रेम कथा कि उपादान नश्वर थे अदीब ने पूछा तो और क्या पियरे बोला अगर मिसिस पॉरवई नहीं होती तो मैं उसके प प्रक्रती को मैंने बनाया था खूसर बूढ़ा ए अदीब तुम किस असमंजस में फसे हो अपनी प्रेमिका को लेकर मौरिशस चले जाओ वर्जना रहित आसकती का वरण करो इसे जीओ क्योंकि मनुश्य के सबसे कोमल प्रतिबद्ध शन आसकती में ही नहित होते हैं और प पे जितनी पवित्र जगा तो दुनिया में नहीं सौंदर्य तो खुद हमारे पास मौजूद है पर सौंदर्य की पवित्रता कोई नहीं देखता वो तो वहां बिखरी पड़ी है त्रयोबिश में भी सभी जगा सोचना आसान है अदीब सोचे हुए को जीना मुश्किल हमा रात नजाने कैसे तब त्रयोबिश के चांदी के तट पर पहुँच गई रात चांदनी थी सागर की लहरें सफेद फूलों की चादर की तरह कांप रही थी भीगा हुआ तट मद्दिम स्वर में कुछ गा रहा था कोरल की रेथ चांदी की तरह बिखरी हुई थी काही लगता है पूरे चांद की रात है अदीब ने फैली चांदनी को देख कर कहा था नहीं आज चांद थोड़ा सा अधूरा है कल पूरे चांद की रात होगी सलमा ने चांद को देख कर कहा तो चांद उतर कर आया और उसके रेशमी बाल थप-थपा कर चला गया रेथ पर दोन कुछ ऐसा है जो तुम्हें रोकता है नहीं ऐसा तो कुछ नहीं कोई यादें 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 तो बहुत सी हो सकती है पर कोई भी याद मुझे बांधती नहीं कहीं ऐसा तो नहीं कि हम अपने लिए किन ही खूबसूरत यादों का विसरजन कर रहे हो शायद ये ठीक हो अदीब पर यादें तो वही हैं जो एक खलिश की तरह जिन्दगी का साथ देने के लिए टिकी रह जाएं और शायद इन्ही अधूरी यादों को हम बार बार पूरा करने की कोशिश करते हैं सलमा ने कहा और उसकी पलकें भीगे तट की तरह कुछ और भी कहने लगी सलमा यादें पवित्र होती हैं शायद इसलिए टिकी रह जाती हैं कोई याद न छोटी होती है न बड़ी लेकिन हर याद की आहटें अलग होती हैं क्यों न हम उन्हें गहरी और अगर हो सके तो पूरे यादों में तब्तील होने के लिए सफर पर चल पड़ें अधीब ने कहा और पहली बार उसके बदन की ओस से भीगी सलमा की गर्दन पर उसने अपने होट रख दिये सलमा लहर की तरह सिहर उठी उसके होट तितली के पंकों की तरह खुले और कापे पलकें त्रयोबिश की सीपियों की तरह मुंद गई कुछ बूंदे मोतियों की तरह अधीब की हथेलियों पर गिरी थी वो उन्हें देखता रहा वो मोती उसकी हथेलियों पर सूख गए थे उनके दाग फिर नहीं छूटे आसुओं के न मिचने वाले दाग उसने पहली बार देखे थे रात का पता नहीं चला कब आई और कब बीट गई लहरों के साथ आती हवा की नमी ने बताया कि रात बीट गई चांदनी सुभा के सुर्मिले अंधेरे में गुलने लगी थी वो दोनों रेती से उठकर कॉटेज में चले आए बिस्तर उनका इंतजार कर रहा था वो भी त्रयोबिश की रेती की तरह साफ था मेरे स्पर्ष से छूने से कुछ ऐसा तो नहीं जो तुम में जीवित होता हो और मेरा प्रतिकार करता हो नहीं ऐसा कुछ भी नहीं सल्मा ने बहुत गहरी नजरों से अदीब को देख कर कहा और फिर क्या यही की वो कुछ जचकी कि सच्चाई यही है कि कुदरत ने कुछ कानून बनाए है आदमी औरत के आपसी रिष्टों का यही कानून है औरत कुछ दे कर पाती है और आदमी कुछ पा कर देता है सल्मा बोली थी इस कानून से तो बराबरी खत्म होती है नहीं, बराबरी जिन्स नहीं, जिसे तराजू पर रखकर तौल लिया जाए बराबरी तो तमन्नाओं की होती है, सपनों की होती है अधीब ने उसे गहराई से देखा आज रात कौन सा सपना देखा? आज रात हुई ही कहां आज तो खुली आँखों वाला सपना देखा और इत्फाक की बात है कि ये सपना भी मैंने और आपने एक सा देखा हॉलिडे इन वाले सपने की तरह शायद यही हमारी जिन्दगी की सबसे बड़ी सच्चाई है कि जो दुनिया में कहीं सच नहीं होता कभी सच नहीं हुआ वो हमारे साथ सच की तरह मौजूद है अदीब बोला जी यही सच है सल्मा ने कहा और सल्मा के वो शब्द जी यही सच है मौरिशस के उस कौटेज से निकल कर ब्रहमान में गूंचते चले गए यही सच है यही सच है तब दोनों ही खुद को रोक नहीं पाए और तूफानी सासों के एक घर में समा गए पत्थर, इंटों और शरीर के घर तो इस दुनिया में बहुत बने थे सभी ने बनाए थे पर यह घर सासों का था सासें जो दूर कोरल रीफ से टकराती हिंद महासागर की लहरों की तरह फेनिल हुआई थी और दोनों की कस्ती बाहों और उलचते अंगों से चिंगारियों के फूल जहरने लगे लगता है हम कहीं ढाप के जंगल में लेटे हैं रुकती धर-थराती सासों से सल्मा ने कहा हाँ अधीब की सासे भी भारी थी सदियों सहस्त्राब्दियों पहले मौरिशस में एक ज्वाला मुखी फूटा था सागर के अतल से उसी ने इस देश को जन्म दिया था आज हमारे ज्वाला मुखी ने हमें जर्म दिया है कितना खुबसूरत है आग के जर्ने में नहाया हुआ ये पलाश वन और तब तब फिर एक और गहरी पहचान के लिए फिर से दोनों एक दूसरे में कुछ खोजने लगे थे आप और क्या खोजना चाहते हैं वही जो तुम भी खोजना चाहती हो मैं किसी भी अंग का सपर्ष नहीं करना चाहता और शायद हर अंग का सगन सपर्ष खोज रहा हूँ अदीब महसूस करो जब आदिम हवा ने आदिम धर्ती को पहली बार छुआ होगा अदीब उसे देखता रह गया सलमा हाँ तुमने कब नहाया तुमने कब मेकप किया मेकप आधा दिन चड़ाया है हमने आई होई सुबह कहां देखी जो मेकप लेकिन तुमारी पलकें जामुनी क्यों हो गई और माथे पर चान्दनी का ये कुमकुम तुमने कब लगाया और और तुमारे हर जोड, बगलों, जांगों और हर रंद्र से कस्तूरी की ये गंद क्यों फूट रही है आह, पर आपके बदन से आती भीगी धर्ती की ये महग मुझे बेहोश क्यों कर रही है पता नहीं ये सब क्या है, सलमा, शायद हम ही श्रश्टी है नश्वर होते हुए भी निरंतर जी सकने की श्रंखला की एक कड़ी अदीब उसमें समाहित होते हुए बोला था अब कुछ मत बोलो अदीब, कुछ भी बोलो मत, नहीं तो सांसों का ये महल ठह जाएगा सोचो मत, मन जो चाहता है वो उसे दे दो, वही होने दो जो होना है, जो होता है, जो हमेशा होगा कहते कहते सलमा उसके शरीर में सांस की तरह समा गई और उनके शरीरों पर हजारों नीले फूल खिल उठे एका एक तभी दर्वाजे पर दस्तक हुई, ठकान की मधोशी में दोनों ने दर्वाजे की तरफ देखा और आवाज दी Come in, चेंबर बॉय भीतर आया, तो दोनों ने खुद को संभाला Sir, आप लोगों ने न चाय मंगवाई न लंच पर आये, कहिए तो कमरा साफ कर दूँ, चेंबर बॉय बोला Thank you, लेकिन यहां गंदा कुछ है ही नहीं, सल्मा बोली Furniture साफ करने की जरूरत हो तो कल कर देना No problem, मैडम कहता हुआ चेंबर बॉय वापस चला गया और तब सल्मा ने अदीब को सहचता से देखते हुए कहा था सुनिये, अब हम इस बिस्तर पर नहीं लेटेंगे क्यों? इस बिस्तर पर मुहबबत सोई है इस पर लेटने से हमारी मुहबबत कहीं मैली न हो जाए चलो, अब ब्रश कर लो, नहा लो और चल कर कुछ खा लो वैसे भी यहां मौरिशस में रात आठ बजे के बाद खाना नहीं मिलता नहां तो हम लेंगे, पर ये नीले फूल तो तब भी नहीं कुम लाएंगे इनका क्या करेंगे? सल्मा ने पूछा था हमसे पूछने वाला है कौन? अधीब बोला था और उसने सल्मा को एक बार फिर बाहों में भर लिया जब अधीब और सल्मा कॉटेज से निकले, तब भी नीले फूल खेले हुए थे सल्मा ने साडी पहनी थी, बदन के बाकी फूल तो साडी और बलाउस के अंदर गुलदस्तों की तरह समा गए थे पर बाहों पर उन नीले फूलों की जो लतर उतर आई थी, वो काबू नहीं आ रही थी सल्मा बार-बार उस लतर को पल्लू से ढाकने की कोशिश कर रही थी, ताकि महक भीतर ही रहे, बाहर न फैलने पाए उस वक्त सामने पश्चिम में सूरज ढूब रहा था, बादलों का पल्लू उसे छुपाने की कोशिश कर रहा था, पर वो बार-बार अपनी किरनों की टॉर्च फैकते हुए त्रयोबिश को पलट-पलट कर देख रहा था हिंद महासादर की शांत लहरें तटको थपकियां दे रही थी, कुछ खाना बदोश नावें अब भी कोरल की तरफ जा रही थी, या उत्तर में ग्रांट बे की तरफ उड़ती चली जा रही थी, उनके पाल दूबते सूरज की रोशनी में मुकटों की तरह चमकते और खो ज जाते, कैसी लगती हैं इस खामोश समंदर की लहरें जैसे नुकड का रंग्रेज नीला दुपट्टा सुखा रहा हो, सलमा बोली थी, और रात में यही लहरें बाहों में बदल जाती हैं, अदीब ने उसकी पीच को लपेटते हुए कंधे पर हाथ रख दिया, और उसे वो गन्य की पतवारों वाली छत्री के नीचे ले आया, वहीं मेज पड़ी थी, खाना खाने के लिए होटल के डाइनिंग हॉल में जाना उन्हें पसंद नहीं था, सूरज अब डूग गया था, चांधनी वाली सेवन्ती की जाडियों की पत्तियां पलट गई थी, और है, उदर भारत में बोद बड़ा सूरज निकलता, वेटर ने दोनों हाथ पहला कर बताया, नहीं, उतना ही बड़ा निकलता है, जितना की बड़ा यहां होता है, सल्मा ने ही जवाब दिया, कैसन हो सकता है मैडम, वेटर ने उसकी बात पर विश्वास नहीं किया, लिकिन उसने आगे बहस नहीं की, आप और दस मिनिट बाद ले सकें, तो बड़ी महरबानी होगी, सल्मा ने वेटर से कहा, वो चला गया, देखा, बड़ी संस्कृती का सूरज भी बड़ा होता है, अधीब बोला, तो सल्मा ने उसके हाथ पर हाथ रख दिया, और धीरे धीरे उस उस लाश को भी जो रास्ते में अपना चोला बदल चुकी थी, अंग्रेज मालिक ने सैप्टिक टैंक से नहला कर हमें निकाल दिया हो, और गले में नंबर का पट्टा पहना दिया हो, और तब हम गन्ने के खेतों में काम करने के लिए चल पड़े हो, पता नहीं, सल्मा कहा खो गई थी, और सदियों को पकारते दोड़ी चली आ रही थी, तब ही एक साहब आये थे, जी मैं एक मिनिट दखल दे सकता हूँ, जरूर जी बताईए, जी मैं आप से नहीं, इन से बात करना चाहता हूँ, सल्मा से, कीजिए, हम उस छतरी के नीचे बैठ जाएं, उन्हों ने कहा, क्यों, ऐसी क्या जरूरत है, सल्मा ने एतराज किया, कोई जरूरी नहीं कि आप मेरी मौजूद की को महसूस करें, अधीब ने कहा, तो सल्मा के चेहरे पर उसे परिशानी दिखाई थी, उसी परिशानी में सल्मा ने पूछा, आप कहा चले जाएंगे, कहीं नहीं मैं यहीं कहीं चला जाओंगा, जो लोग बातें छुपा कर करते हैं, उन्हें नहीं मालूम की बातें छुपती नहीं, तो मेरी मौजूद की जब चाहोगी, मैं मौजूद हो जाओंगा, और इतना कहते ही अधीब गायब हो गया, खेर कोई बात नहीं, जी बताईए, सल्मा हुसेन की बेवा, सल्मा ने थोड़ा तमक कर कहा, जी हाँ, मुझे मालूम है, मैं सल्मान का कजिन हूँ, मुझे मालूम है, शिमला में उनकी मौत हो गई थी, और मुझे उनके घर वालों ने सल्मान की कमाई की दो तहाई जायदा की विरासत से बेतखल कर दिया था, एक वालों ने मुझे अदालत में घसीता था और सल्मान की मौत का इल्जाम मुझ पर लगाया था और ये दलील दी थी कि शादी से पहले मेरा रिश्टा किसी और आदमी से था सल्मा तुर्शी से कह रही थी हां और शायद अदालत ने आपको कटगरे में खड़ा देखकर कहा भी सुनी और जानी थी और फिर आप नौकर शाहों का कुनबा भी तो एक है फिर वो चाहे हिंदुस्तान के I.E.S. हो या पाकिस्तान के CSP सल्मा ने जहर बुझे लहजे में कहा तो नईम कुछ अचकचा के रह गया नहीं ऐसा तो नहीं है ऐसा ही है नईम साहब आपके कुनबे से छिटक कर अपनी मर्जी का मालिक कोई भी मर्द आजाद हो सकता है पर और औरत को आप अपने कुनबे की जायदात समझते हैं अगर किसी हादसे के बाद कोई औरत किसी और कुनबे के मर्द को मनजूर कर ले तो आप लोग बरदाश्त नहीं करते जी आप कुछ गलत सोच किसी ने हैं इसमें गलत कुछ भी नहीं पहले तो आप औरत को अपने कुन में में घेर कर रखना चाहते हैं फिर खान­ का वास्ता देते हैं और जब कुछ भी कारगर नहीं होता तो मजहब का वास्ता देते हैं haa, शायद आप ठीक कह रही है आप अब भी मुसल्मान तो हैं लेकिन एक हिंदू मर्द के साथ आप जो रास्ता तलाश रही है वो कुफर है नईम ने सक्ती के साथ कहा तो आप यहां भी वही घटिया बात ले आए क्या दिली रिष्टा कायम करने से पहले कभी किसी ने पूछा है कि तुम्हारा मजभ़ब क्या है कि मैं एक हिंदू के साथ अपनी दिली, जिस्मानी और रोहानी खुशी का रास्ता न तलाश हूँ देखिए आपके सामने एक बेटा भी है सोचिए उसका क्या होगा वो मेरा बेटा ही सही पर मर्द को जीने के लिए कहीं मुश्किल नहीं होती मैं एक दोस्त और रिष्टेदार की तरह आपको राय देता हूँ कि बेहतर होगा आप अपने बेटे के साथ अपने नाना के पास पाकिस्तान लोटाएं नईम ने कहा आप तो बिल्कुल यजीद की तरह पेश आ रहे हैं यजीद की तरह मैं समझा नहीं आप समझ रहे हैं ये आपको क्यों मनजूर होगा यजीद ने भी हजरत हुसैन को मदीने से एराक आने की दावत दी थी और कर्बला के मैदान में उन्हें भूखा प्यासा रख कर आखिर उनका कतल कर दिया था आपका बुलावा यजीद का बुलावा है और आपका पाकिस्तान मेरा कर्बला ही बन सकता है जहां आप मुझे हर तरह से बूखा रखकर अपनी हवस का शिकार बना सकते हैं और जिन्दा रहते हुए भी एक गैर कुद्रती मौत मुझे दे सकते हैं हजरत हुसैन तो सिर्फ कर्बला में शहीद हुए थे पर मुसल्मान औरत के लिए आप लोगों ने पूरी जिन्दगी ही एक कर्बला बना रखी है सल्मा के भीतर एक जलजला उट रहा था वो चीख पड़ी क्या है वो खास चीज जो एक मुसल्मान मर्द औरत को दे सकता है जो गैर मुसलिम नहीं दे सकता इसलाम ने औरत के लिए जो दर्जा तजवीज किया है वो किसी भी मजब के पास नहीं जिस्मानी सतह पर तो हर मर्द सिर्फ वही दे सकता है जो कोई भी मर्द औरत को दे सकता है लेकिन रूहानी और दुनियावी सतह पर एक मुसल्मान, मर्द, औरत को वो सब कुछ दे सकता है जो दुनिया का कोई मजभ नहीं दे सकता नईम बोला इसलाम मानने वालों के पास कुरान पाक है, हदीस है लेकिन वो तो अर्बों के पास है, उनकी ओरीजनल कौपियां जो नहोंने अब तक किसी को नहीं दी फिर तो फिखा नहीं इसलामी कानून की अलग-अलग पहचान दी और नईम ने जैसे चुनौती के स्वर में कहा और यही कि आप CSP में जरूर हैं पर आप पाकिस्तान नाम के मुल्क को नहीं आप इसलाम के नाम पर अपनी कमजोरियों को चलाना चाहते हैं मुल्क तो आपको अंग्रेजों ने जाकीर में दिया है और आप आवाम के लिए नहीं गलत मज़भी मनसूबों के लिए 10-20 पेडियों को इसलाम के नाम पर घारत कर देना चाहते हैं हलंकि इसलाम ने नफरत का पेगाम कभी नहीं दिया पर आप नफरत को मजभी मनसूबों की पोशाक पहना कर दूसरे मख़बों के साथ वही करना चाहते हैं जो इस्राइल के जुडाइज्म ने इसलाम के साथ किया था ये आप कैसे कह सकती है पाकिस्तान की बुनियाद एक उसूल पर रखी गई है किस बुनियाद ए उसूल पर मख़ब तो कौम की पहचान नहीं मख़बों के आने और नाजल होने से बहुत पहले भी लोग किसी और मख़ब, किसी और अकीदे, किसी उसूल के तहट ही अपने समाज को चला रहे थे आज अगर पूरा अमेरिका इसलाम को मनजूर कर ले तो क्या वो कौम की शकल में अमरीकी नहीं रह जाएंगे क्या वो अर्बी या इरानी हो जाएंगे आप तो बहस कर रही है और इस बहस में आप खामखा इसलाम को घसीट रही है वो इसलिए कि पाकिस्तानी होने के नाते आप खुद को इसलाम का अलंबरदार समझते हैं इसलिए बार बार आप मुझे इसलाम का वास्ता दे रहे हैं इसलाम के नाम पर एक मुलक पाकिस्तान बना था ये दुनिया में कभी नहीं हुआ था हमेशा मुलकों के नाम पर मजहबों ने अपनी पहचान हासल की है पाक नबी, हजरत मुहम्मद के आने और पाक कुरान के नाजल होने के बावजूद अरब अरब ही रहा, इराक इराक ही रहा, मिस्र मिस्र ही रहा, इरान इरान ही रहा, लेकिन पाकिस्तान भारत या हिंदुस्तान क्यों नहीं रहा? आप क्या कहना चाहती है? यही कि खुद आपके प्रेसिडंट जिया उलहक्त ने खत्म हो जाएगा, मजहब खत्म हो जाते हैं नईम साहब, पर कौमें तो खत्म नहीं होती, क्या इसाइत ने कौमें खत्म करवाई, कौम का तसवर ही अलग है, क्या बहुत धर्मानी के बाद, चीन, जापान, कमबोडिया, बर्मा, श्री लंका, इंडोनेशिया की कौमों को को बदल सका, उनमें भी बहुत से इसाई और मुसल्मान बन गए, पर क्या मजहब कौम को तोड़ पाया, आप बेहुदी बहस कर रही हैं, नईम ने कहा, आप इस वक्त मौरिशिस में अकेले हैं, आप मेरे फौत फरमाये खाविंद सल्मान हुसेन के कजिन है, अगर मैं इसला आपके साथ सो जाओं, तो शरियत, हदीस और पाक कुरान शरीफ सब मेरा साथ देने लगेंगे, क्योंकि आप इन पाक उसूलों को इनसानी पहचान से अलग करके, इसलामी पहचान देकर अपने लिए महदूत कर लेना चाहते हैं, इसलिए नईम साहब, आप मुझे मजहब के नेफे में कैद है, और कुलबलाता रहता है, और इसी की जरूरत के मताबिक आप जैसे लोग मजहब का वास्ता देते रहते हैं, सलमा चीख रही थी, आप नहायत बेहुदी औरत हैं, नईम घुसे से मेज पर मुका मार कर चीखा, आप नहायत बेहुदे आदमी हैं, जो नाम पर एक बड़े मजहब को नहायत छोटे दाएरे में कैद करना चाहते हैं, मेरा इसलाम इतना घटिया मजहब नहीं है, आपने पाकिस्तान के नाम पर एक पुखता कौम को बाटा, और अब आप मुझे एक फरीग को फिर मजहब के नाम पर किसी दूसरे से अलग करके मे पन्नी में बदल गई थी, रेत भुड़भुड की तरह चमक रही थी और सागर से आती हवा, चांदनी को दुपटे की तरह लपेटे इधर उधर टहल रही थी, सेवन्ती के पौधों की पत्तियां पलट चुकी थी, और हलके हलके ताली बजा रही थी, सी पाइन की जूमरे कुछ गुनगुना रही थी, और दूर गन्नों के खेतों के पत्ते, गोटे की किनारियों की तरह आपस में उलज रहे थे, आज पूरे चांद की रात थी, सल्मा का तमतमाया चहरा उस चांदनी में तीन की चादर की तरह चमक रहा था, नईम साहब नजाने कहां गायब हो ग सुस्ताते हिरनों की तरह बैठी थी, और पानी के भीतर, छोटी छोटी मचलियों के जुंड, मोतियों की चादरों की तरह आते और पलट कर चले जाते थे, आखिर अधीब को अनंत से निकल कर सल्मा का खयाल आया, कि वो बिलकुल अकेली है, अधीब पास पहुँचा, और जैसे ही उसने सल्मा को छुआ, वो रेत की मिनार की तरह बिखर कर उसके वजूद में समा गई, अधीब ने रेत के एक एक कंड को सहे जा, उसे फिर से जोड़ा, हर कंड को उसकी जगह रखा, तो सल्मा फिर जियों की त्यों बनकर खड़ी हो गई, फर कितना था, कि अब उ मुसल्मान और इसलाम के नाम पर इन पाकिस्तानियों को बोलने का कोई हक नहीं, आज हिंदुस्तान में पाकिस्तान से ज्यादा मुसल्मान है, और पाकिस्तान से ज्यादा इसलाम को समझने वाले लोग हैं, और इसलाम को दिल से मानने वाले मुसल्मान हिंदुस्तान में उ होधर गया तो पता चला कि होटल बंध हो जुका है होली की छुट्टी है और अब खाना नहीं मिल सकता लेकिन वेटर तो ओर्डर लेने आया था जी हां उसने बहुत देर आपका इंतजार किया आखर छुट्टी का दिन था इंतजार करते करते वो ठक गया और फिर किचिन बं बजे तक अपना डिनर खत्म कर लेते हैं हम हर दिन साड़े नौ बजे अपना किचिन बंद कर देते हैं अब तो साड़े ग्यारा बज रहे हैं वो जब कॉटेज में लोटा तो बिस्तर पर पड़ी सलमा बुरी तरह सुबक रही थी नईम की बातों और भूख ने उसे बेह सलमा कुछ नहीं मुझे बहुत भूख लग रही थी और आप रेसेप्शन पर बहस में उलचे हुए थे आपको मेरी भूख की फिक्र ही नहीं थी इसलिए मैं यहां चली आई मुझे पता है कि होटल में भी किचिन बंद हो चुका है होली की वजह से पर हर एक तो हिंदू न अंधेरा और गाउं त्रियोले से होती हुई पतली सडक त्रियोले से घुजरा तुपाई और एक मकान की लाइट्स ओन थी उस समझ गया कि बरनात पेरे का कोई वंशज है रुक कर पूछा तुपता चला कि यह एक लेखक का घर है इस लेखक का नाम अभिमन्यू अनत है औ और उस लेखक की कलम की वो रोशनी उसका पोर्ट लोई तक साथ देती रही जब वो उस बंदरगाह वाले शहर में पहुँचा तो गोदी से लहसन और प्याज उतरने की महक आ रही थी पता चला कि यह भारत से आता है क्रीम और चीज ऑस्ट्रेलिया से आती है मटन जिलेंड से, सीरियल्स यॉरप से, पेट्रोल गल्फ से और टोरिस्ट पूरी दुनिया से सामान की कोई कमी नहीं पर बाजार तो बंद था आखिर अधीब को एक जगा त्रियोले की तरह रोशनी टिम्टिमाती दिखाई दी वहां पहुँचा तो पता चला कि यह प्रधान अधीब को लगा था कि आखिर यह कैसा देश है जो हर तरफ और जिंदगी के हर पहलू से पवित्र है जो कुछ मिला उसे लेकर अधीब त्रयोबिश की ओर भागा रात आधी बीच चुकी थी त्रियोले से गुजरा तो उस रिशी लेखक अभिमन्यों अनत के कमरे की रोश अब भी चल रही थी कॉटेज में पहुचा तो सलमा इंतजार करती बैठी थी अधीब ने समोसे और पकोड़े प्लेट में रखे केले भी रख दिये लो खाओ मेरा पेट तो उसी वक्त भर गया जब आप इन्हें लेने के लिए निकल पड़े थे पेट की भूख बहुत सम कहीं और उड़ गई शरीर अपनी कुद्रती महकों के साथ नदियों की तरह उमड कर एक होते हुए बहने लगे शरीर वनस्पतियों के जंगल बन गए थे देवदार, चीड, बुरांस, चंदन, दाल चीनी और धर्ती के सौंधे महकते जंगलों से होते हुए सदियों की बा अधरों में तब्दील हो जाएंगे, अधीब, मेरे अधीब, नदियों की बाहों के पानी किनारों की तरफ बह चले थे, बीच धार का पानी अब उद्दाम सतह पर बह रहा था, एक बात कहूं, आपके पसीने की तरह ये भी खारा है, या खुदा, या मेरे परवर्दिगा मुझे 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 से मिली इस रूहानी खुशी से मरहूम मत करना, मेरी जिसमानी खुशियों पर चाहे जो पाबंदिया लगा दे मेरे खुदा, ये मुझे मेरा हासल मिला है परवर्दिगार, खैरात में इतनी बड़ी दौलत नहीं मिलती, शायद ये खैरात नह मेरा हासिल है, इसे मुझे जी लेने दे, आमीन, ये आमीन आपने बुला था, सलमा ने चौक कर कहा, नहीं तो, कोई तीसरा शायद लगातार हमारे साथ है, जो हमें अब एक सा नाश्ता देता है, एक से सपने देता है, अधीब बुला, अधीब, हम, अधीब, आपने इतने से दिनों में मुझे वो सब दे दिया, जो मेरे शोहर सलमान ने मुझे आठ बरसों में नहीं दिया, क्या कह रही हो तुम, वही, जो सच है, आपने मुझे हैबत से निकाल कर अबादत की दुनिया में पहुँचाया है, अधीब, काश आप शुरू से मेरे शरी के हयात होते, हम शादी शुदा होते, कहते हुए सलमा बुरी तरह रो पड़ी, अधीब ने उसकी आँखों पर होंट लगा कर एक भी बून किरने नहीं दी, तुम्हारे आंसू तो मेरे पसीने की तरह खारे नहीं, ये दजला फराद, नील और गंगा के पानी की तरह मीठे हैं, अधीब न की सूतलियां बांधी गई थी, अधीब ने पेड़ की तरह उदासी से हसते हुए कहा था, पर तब में लाचार था, और तब मैंने तुम्हें तुम्हारी खुशियों के लिए खुला छोड़ दिया था, हाँ, ऐसा नहीं कि सलमान ने मुझे खुशिया नहीं दी, लेकिन कोई एक चहरा कभी मेरे सामने नहीं आया, हर औरत की शायद यही कमजोरी है, कि वो एक चहरे वाले आदमी को खोचती है, सलमा, मेरे भी अगर ज्यादा चहरे नहीं, तो भी दो चहरे तो हैं, एक वो, जो मेरी बीवी के साथ जुड़ा है, और दूसरा वो, जो तुम्हारे साथ जुड़ गया है, अदीब ने कहा, उसकी असलियत में जानती हूँ अदीब, क्या, यही कि ना आप मुझे छोड़ सकते हैं ना अपनी बीवी को, यह तुम कैसे जानती हो, ऐसे कि मैं आपको जानती हूँ, आप अपनी हसरतों की सजा किसी दूसरे को नहीं दे सकते, य लेकिन उनका दुख किसी और को नहीं उठाने देंगे, सल्मा ने उसकी आँखों में जाकते हुए कहा, तुम कहना क्या चाती हो, यही कि आप अपनी बीवी शानता को मेरे लिए छोड़ सकते हैं, लेकिन आप उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकते, क्योंकि आप अपनी हसरत की सजा खुद को दे सकते हैं, शानता को नहीं, इसलिए मुझे भरोसा होता है कि आप मुझे भी नहीं छोड़ सकते, अगर आप शानता को छोड़ सकते होते, तो आप मुझे कभी भी छोड़ सकते हैं, सल्मा ने अदीब के पैरों पर हाथ रख लिये थे, सल्मा तुम क्या हो औरत या फरिष्टा अधीब सोचती हूँ तो थोड़ी घबराहट होती है कि मुझे मेरे मजहब के नईम की तरह के लोग मजहब के नाम पर आपके साथ जीने नहीं देंगे आप ऐसा करो क्या कि सिर्फ जीने के लिए मैं हिंदू बन जाओं और आप मुसल्मान हो जाओ क्योंकि मुसल्मानों की जहनियत ये तो मनजूर करती है कि कोई मुसल्मान मर्द हिंदू औरत को भिया ले पर कोई हिंदू मर्द मुसल्मान औरत को बिस्तर तक ले जा सके ये उन्हें मन्सूर नहीं तो क्यों न हम सिर्फ अपनी जिन्दगी जी सकने के लिए अपने मजहबों को बदलने ताकि इन्हें चैन पड़ जाए नहीं तो नईम जैसे लोग हमें जीने नहीं देंगे